हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।
हेलो, नमस्कार, जय हिंद। आज का टॉपिक computer से संबंधित computer का टॉपिक है, जो EMRS के hostel warden और jsa को टारगेट करके बनाया गया है। देखते हैं computer computer का परिचय, इंट्रोडक्शन ऑफ computer. सबसे पहले computer का परिचय देख लेते हैं। ये computer आपके सामने दिख रहा है, computer है। Computer एक को गणनाएं करने वाली स्वचालित मशीन है। Computer सबसे पहला की क्या है तो स्वचालित मशीन है जो अनेकों प्रकार की गणनाएं कर सकता है। Computer सिस्टम के घटक क्या है? हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर और डाटा। ये तीन घटक होते हैं। हार्डवेयर उसमें होता है, उसमें सॉफ्टवेयर होता है, सॉफ्टवेयर फिट होता है, हार्डवेयर लगा रहता है और डाटा देकर, इनपुट देकर आउटपुट लिया जाता है। हार्डवेयर, हार्डवेयर computer मशीन का वह भौतिक भाग जिसे हम छूकर महसूस कर सकते हैं, जिसे टच कर सकते हैं, वो हार्डवेयर होता है, और जिसे टच नहीं कर सकते वो सॉफ्टवेयर होता है। यानी कि अनुदेशों और प्रोग्रामों का समूह जो computer को यह बताता है कि उसे क्या और कैसे करना है, वो जिसे हम टच नहीं कर सकते वो सॉफ्टवेयर होता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपको कोई डंडे से मारे, <laughs> अगर आपको कोई डंडे से मारे तो आप उसका डंडा पकड़ सकते हैं, आपको डंडा टच कर सकते हैं, डंडा पकड़ सकते हैं। तो डंडा एक हार्डवेयर हो गया। लेकिन डंडे से न मार के आपको गाली दे दे, गाली दे के हर्ट करे तो गाली को आप टच नहीं कर सकते, तो गाली क्या हो गया, सॉफ्टवेयर हो गया। तो इस प्रकार से हार्डवेयर को हम टच कर सकते हैं, सॉफ्टवेयर को टच नहीं कर सकते हैं। डाटा क्या होता है? तथ्यों और सूचनाओं का अव्यवस्थित संकलन होता है। ध्यान देंगे, व्यवस्थित नहीं होता, अव्यवस्थित संकलन होता है। हम डाटा computer को देते हैं, यानी कि तथ्यों को और सूचनाओं को computer तक भेजते हैं अव्यवस्थित रूप में, वह प्रोसेसिंग करके उसे व्यवस्थित करता है। तो डाटा दो प्रकार से होता है, संख्यात्मक डाटा भी हो सकता है, न्यूमेरिक डाटा एक दो तीन चार इत्यादि, और चिन्हात्मक डाटा भी हो सकता है, अल्फा न्यूमेरिक। डाटा प्रोसेसिंग जो है, डाटा की उपयोगिता के आधार पर किया जाने वाला विश्लेषण डाटा प्रोसेसिंग कहलाता है। Computer ही डाटा प्रोसेसिंग करेगा। सूचना, इंफॉर्मेशन क्या है? डाटा की उपयोगिता के आधार पर किए गए विश्लेषण और संकलन के बाद प्राप्त तथ्य। हम computer को डाटा देंगे, डाटा उसे प्रोसेस करेगा, प्रोसेसिंग करेगा, और एक हम अव्यवस्थित क्रम में डाटा देंगे, उसे प्रोसेस करके व्यवस्थित क्रम में computer रखेगा और हमें इंफॉर्मेशन यानी कि सूचना प्राप्त करा देगा। निर्देश, इंस्ट्रक्शन, यूजर द्वारा computer लैंग्वेज में computer को दिए गए कमांड्स निर्देश कहलाते हैं। निर्देश, किसी को इंस्ट्रक्शन देंगे, किसी को निर्देश देंगे किसी काम के लिए, तो आप उसकी लैंग्वेज में ही देंगे ना, मुझे जो भी लैंग्वेज समझता हो। पता चला कि वो Hindi समझता है और आप फारसी बोल रहे हैं, उसे पता ही नहीं चला आप क्या बोल रहे हैं, तो नहीं समझ पाएगा। तो निर्देश क्या है? यूजर द्वारा computer लैंग्वेज में computer को दिए गए कमांड्स निर्देश कहलाते हैं। प्रोग्राम, प्रोग्राम जो है computer को दिए जाने वाले निर्देशों का समूह होता है। बहुत सारे ऐसे निर्देश जो हैं एक निश्चित रूप में व्यवस्थित कर दिया जाता है, तो उसी को हम प्रोग्राम बोलते हैं।
Computer की विशेषताएं, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ Computer. इसकी गति ज़्यादा होती है, स्पीड काफ़ी होती है Computer की, स्वचालित होता है, ऑटोमेटिक होता है, आपको पता है, त्रुटि रहित होता है। हम हम कुछ कैलकुलेशन करें, इतना में जीरो सेवन आठ नौ जो कुछ भी हो, में अगर जोड़ना हो तो हमसे मिस्टेक हो सकता है, हम गल, गलतियां कर सकते हैं, लेकिन Computer ऐसे गलती नहीं कर सकता क्योंकि Computer मैथमेटिक होता है, उसमें फिटेड होता है, तो ये त्रुटि रहित होता है, त्रुटि रहित कार्य होता है, एक्यूरेसी अच्छी आती है इसमें। अस्थायी भंडारण क्षमता होती है, आप उसे अस्थायी रूप से संरक्षित करके रख सकते हैं, परमानेंट स्टोरेज। विशाल भंडारण क्षमता होती है, विशाल भंडारण क्षमता जैसे स्पेस स्पेस में क्लाउड में भी रखा जाता है, तो बहुत सारे थोड़ी सी मेमोरी में बहुत ज़्यादा डाटा कलेक्ट करके रखा जा सकता है। तो इस प्रकार से विशाल भंडारण क्षमता, लार्ज स्टोरेज कैपेसिटी Computer में होती है। भंडारित सूचनाओं को तीव्र गति से प्राप्त करना, फास्ट उसे प्राप्त कर सकते हैं जाकर। आप किसी रजिस्टर में रखेंगे तो इतना बड़ा इतना बड़ा रजिस्टर हो जाएगा सूचनाओं का, उसमें ढूंढने लगेंगे, पेज ढूंढने लगेंगे, मिलेगा नहीं। और Computer में क्या करेंगे, एफ थ्री दबाएंगे, सर्च आ जाएगा, और सर्च या कंट्रोल एफ दबाएंगे, फाइंड के लिए सर्च आएगा, वहाँ पर लिखेंगे, जहाँ भी होगा निकाल कर दे देगा, तो ढूंढने में भी आसानी होती है। जल्द निर्णय लेने की क्षमता होती है इसमें, क्योंकि इसके पास माइंड तो होता नहीं है, तो जो सूचना इसके पास फीडेड होती है उसी के आधार पर निर्णय लेना होता है, तो इसलिए तुरंत निर्णय ले लेता है। विविधता वर्सिटालाइट होती है, पुनरावृत्ति रिपीटेशन होता है। किसी मनुष्य को एक काम करने के लिए एक बार कहें ठीक है, दो बार कहें चलो ठीक है, तीन बार कहें तो भी ठीक है, चौथे बार आप कहेंगे दस गाली देगा आपको, और पांचवें बार कहेंगे तो डंडा लेके पीछे भी पड़ सकता है, एक ही काम को अगर कई बार कहें तो। लेकिन Computer को आप पचास बार कहिए वो काम करता रहेगा वो तो। स्फूर्ति तुरंत करता है। गोपनीयता, सेक्रेसी, आप किसी किसी काम कोई कराएंगे तो वो पता नहीं गोपनीय हो या ना हो, इसके इसमें तो आप चाहे पासवर्ड वासवर्ड डाल के गोपनीय से रख सकते हैं। कार्य की एक रूपता, यूनिफॉर्मिटी ऑफ वर्क, विश्वसनीयता, क्योंकि गोपनीयता है तो विश्वसनीयता भी है। कागज का प्रयोग में कमी, जब Computer का प्रयोग करेंगे तो कागज के प्रयोग में ऑटोमेटिक कमी आएगी, ये चीज़ आप जानते हैं, ये ज़्यादा हम टाइम इस पर दे नहीं रहे हैं। Computer की सीमाएं जो है, लिमिटेशन ऑफ कंप्यूटर्स, बुद्धिहीन होता है, नो माइंड, Computer के पास माइंड नहीं होता है, जो भी उसमें डाटा प्रोग्राम फिट किया गया रहता है उसी के आधार पर वो कार्य करता है, इसीलिए वो तुरंत कार्य कर देता है, क्योंकि उसे दिमाग लगाने की जरूरत नहीं पड़ती है, वो फीडेड सूचनाओं के आधार पर, फीडेड प्रोग्राम्स के आधार पर ही कार्य करता है। खर्चीला लेकिन ज़्यादा है, एक्सपेंसिव है, एक Computer बनवाने में पचास हज़ार से ज़्यादा लग सकते हैं इस समय, अगर अच्छी क्वालिटी का, मतलब मीडियम क्वालिटी का बनवाएं तो लो क्वालिटी में बनते हैं, लेकिन कहने का मतलब खर्चीला होता है। वायरस का खतरा, इम्यून टू वायरस, तो वायरस का खतरा भी, जैसे रजिस्टर में दीमक का खतरा होता है, दीमक खा जाते हैं, ज़्यादा देर रजिस्टर रखा रहता है, इसमें वायरस का खतरा होता है। विद्युत पर निर्भरता होती है, बिना विद्युत के चलता नहीं है, तो विद्युत की जरूरत पड़ती है इसमें। Computer के अनुप्रयोग।
Applications of computers, data processing, data processing में computer computer में अनुप्रयोग है। कहाँ कहाँ अनुप्रयोग होता है आपको अच्छी तरह से पता है, बस एक बार रिवीजन करते हैं। सूचनाओं का आदान प्रदान करने में, ईमेल इत्यादि के द्वारा, व्हाट्सएप के द्वारा, शिक्षा एजुकेशन में, वैज्ञानिक अनुसंधान में, एजुकेशन शिक्षा में जो हम Video बना रहे हैं computer के द्वारा ही बना पा रहे हैं और आप वहाँ से देख पा रहे हैं तो computer के द्वारा ही देख पा रहे हैं, तो क्या है एजुकेशन में computer का प्रयोग है। वैज्ञानिक अनुसंधान में भी होता है, रेलवे और वायुयान आरक्षण में भी होता है, रिजर्वेशन कराएंगे या आजकल तो मोबाइल से अपने आप कर लेते हैं टिकट, तो अपने आप कर लेते हैं computer के द्वारा। मोबाइल भी एक प्रकार computer है। बैंकिंग में भी होता है, रोज हम लोग पेमेंट करते हैं फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम इत्यादि, तो बैंकिंग है जो computer है, computer पर ही चलता है, यानी कि मोबाइल एक computer है। चिकित्सा के क्षेत्र में computer का प्रयोग होता है, रक्षा में होता है, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी में होता है, स्पेस टेक्नोलॉजी में। संचार, मोबाइल संचार के लिए प्रयुक्त होता है और मोबाइल भी एक प्रकार का computer है, संचार में भी computer का प्रयोग होता है। उद्योग और व्यापार में, उद्योग और व्यापार में, इंडस्ट्री में, मनोरंजन में, आप मोटू पतलू देख रहे हैं मनोरंजन के लिए तो मोटू पतलू देखेंगे तो क्या computer पर ही देखेंगे या मोबाइल पर देखेंगे तो मोबाइल भी एक computer है। प्रकाशन, पब्लिशिंग में, किस चीज़ के प्रकाशन करने में, प्रशासन एडमिनिस्ट्रेशन में भी आजकल computer का प्रयोग होता है। डिजिटल पुस्तकालय, डिजिटल लाइब्रेरी नाम ही है डिजिटल, तो computer के प्रयोग से ही आधारित है। Computer अनुप्रयोग के प्रभाव, इम्पैक्ट ऑफ कंप्यूटराइजेशन, अनुप्रयोग के प्रभाव क्या है? समझ की बचत, समय की बचत होती है। जो कार्य हम अपने आप से करेंगे उस कार्य को computer से करेंगे, अपने आप से करने में अगर दो दिन लगता है, computer हो सकता है दो मिनट में कर दे उसी काम को, तो समय की बचत होती है। दूसरे, हम बुद्धिमान अपनी बुद्धि के आधार पर कार्य करते हैं, जबकि computer में डाटा पहले से फिट होता है, प्रोग्राम पहले से फिट किया जा रहा है, तो उसके पास माइंड नहीं होता है computer के पास, तो इसलिए फिटेड प्रोग्राम के आधार पर वो कार्य करता है, इसलिए उसमें त्रुटि की संभावना नहीं बनती है, वो त्रुटि रहित कार्य करता है। और क्योंकि त्रुटि रहित कार्य करता है इसलिए कार्य की गुणवत्ता अच्छी होगी और कागज की बचत होगी। Computer पर कार्य करेंगे तो कागज की बचत होगी, लेकिन एक समस्या है, ये तो अनुप्रयोग है, लेकिन यह एक समस्या है, यह समस्या है, यानी कि बेरोजगारी बढ़ती है इससे, लेकिन उसको बदला जा सकता है। बेरोजगारी को एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में बदला सकता है, यानी कि किसी का कार्य computer अगर ले रहा है तो computer से संबंधित अन्य कार्य से दिया जा सकता है, ऐसी बात नहीं है। तो बेरोजगारी का को ट्रांसफर किया जाता है, यानी कि एक जगह से दूसरी जगह किया जा सकता है। Computer शब्द की उत्पत्ति ग्रीक भाषा के कंप्यूट शब्द से हुई और कंप्यूट का अर्थ होता है गणना करना, टू कंप्यूट। इसका Hindi नाम संगणक कह सकते हैं, computer का Hindi नाम होगा संगणक। भारत में स्थापित पहला computer जो है भारतीय सांख्यिक संस्थान कलकत्ता, उन्नीस सौ बावन में ये एनालॉग प्रकार का computer था।
भारत में स्थापित पहला computer यानी कि भारतीय सांख्यिकी संस्थान कलकत्ता में स्थापित हुआ, जो उन्नीस सौ बावन में हुआ। यह एनालॉग प्रकार का computer था। और भारत में स्थापित पहला computer भारतीय संख्या संस्थान कलकत्ता में भी हुआ था, उन्नीस सौ छप्पन में डिजिटल प्रकार का हुआ। तो डिजिटल computer भारत में कब स्थापित हुआ? उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ छप्पन में, और एनालॉग computer उन्नीस सौ बावन में। ये दोनों भारतीय सांख्यिकी संस्थान कलकत्ता में स्थापित किए गए थे। एनालॉग computer क्या होता है, डिजिटल computer क्या होता है, अभी आगे आएगा। भारत में पहली बार डाकघर में स्थापित computer का प्रयोग 16 अगस्त उन्नीस सौ छियासी को हुआ था। मुख्य डाकघर बंगलुरु, बंगलुरु कर्नाटक के बंगलुरु के डाकघर में के मुख्य डाकघर में पहली बार computer का प्रयोग किया गया था 16 अगस्त उन्नीस सौ छियासी में। लेकिन ध्यान देंगे, लेकिन भारत का प्रथम computer के डाकघर की बात करें तो वो नई दिल्ली है। पूरी तरफ से computer के डाकघर वो नई दिल्ली होगा। प्रत्येक क्षेत्र में बृहद अनुप्रयोग के कारण आधुनिक युग को computer का युग, computer एज कहा जाता है, क्योंकि लगभग हर क्षेत्र में computer का प्रयोग हो रहा है आजकल, इसलिए computer एज कहा जाता है। विश्व computer साक्षरता दिवस 2 दिसंबर को मनाया जाता है, ध्यान देंगे। Computer का उद्भव और विकास, evolution and development of computer. ये computer आप देख सकते हैं, इस प्रकार से computer का उद्भव और विकास हुआ है। आगे देखते हैं अबैकस। अबैकस विश्व का प्रथम computer है जो 2600 बीसी के आसपास बेबीलोन में इसका प्रमाण मिलता है। ये मैनुअल कैलकुलेटर इसे कहते हैं, अबैकस को मैनुअल कैलकुलेटर। ये आप अबैकस देख सकते हैं, अबैकस। ऐसा तो अबैकस, ऐसा तो computer हम लोग रोज बना सकते हैं, रोज बिगाड़ सकते हैं ऐसा computer तो। पास्कलाइन, पास्कलाइन जो है प्रथम यांत्रिक गणना मशीन है। ये प्रथम यांत्रिक गणना उन्नीस सौ, सॉरी, सोलह सौ बयालीस में इसकी स्थापना की गई थी। इसे एडिंग मशीन भी कहते हैं, पास्कलाइन को एडिंग मशीन कहते हैं। डिफरेंस इंजन 1822 में चार्ल्स बेबेज ने डिफरेंस इंजन की स्थापना की थी, डिफरेंस इंजन का आविष्कार किया था। यह भाप से चलता था तथा गणनाएं कर सकता था। ये डिफरेंस इंजन है, ये पास्कलाइन है ये वाला, और ये डिफरेंस इंजन है, ये डिफरेंस इंजन है। इसकी स्थापना, इसकी खोज चार्ल्स बेबेज ने की थी 1822 में। और इसीलिए क्योंकि ये भाप से चलता था, यह प्रथम स्वचालित गणना है, एनालिटिक इंजन है एक। इसी प्रकार जिस प्रकार से डिफरेंस इंजन है उसी प्रकार से एक है एनालिटिक इंजन। 1842 में चार्ल्स बेबेज ने इस, इसकी खोज की थी, 1822 में डिफरेंस इंजन की और 1842 में एनालिटिकल इंजन की। यह स्वचालित मशीन है, ये एनालिटिक इंजन जो है स्वचालित मशीन है, पंच कार्ड पर आधारित था और अंकगणितीय कर, गणनाएं करने में सक्षम था। इसीलिए चार्ल्स बेबेज को फादर ऑफ computer कहा जाता है। आगे पढ़ेंगे इसके बारे में। ये है एनालिटिकल computer इंजन। ये एबेकस, ये पास्कलाइन है, ये डिफरेंस इंजन और ये एनालिटिकल इंजन।
चार्ल्स बेबेज, चार्ल्स बेबेज जो हैं, इन्होंने डिफरेंस इंजन तथा एनालिटिकल इंजन का आविष्कार किया था। अभी हमने देखा 1822 में डिफरेंस इंजन का और 1842 में एनालिटिकल इंजन का। आधुनिक computer विज्ञान का जनक, इसीलिए इन्हें आधुनिक computer विज्ञान का जनक कहते हैं चार्ल्स बेबेज को। एक है लेडी अगस्ता, एडा अगस्ता या लेडी अगस्ता, इन्होंने एनालिटिकल इंजन में पहला प्रोग्राम डाला था। ये चार्ल्स बेबेज ने डिफरेंस इंजन और एनालिटिकल इंजन नामक computer का जो आविष्कार किया, उसमें प्रोग्राम डालने का कार्य एडे, एडा अगस्टा ने किया था। इसीलिए इन्हें दुनिया का प्रथम प्रोग्रामर कहा जाता है, वर्ल्ड का प्रथम प्रोग्रामर एडा अगस्टा को। बाइनरी आविष्कार के और प्रोग्राम जो किसमें डालेंगे, बाइनरी नंबर में ही डालेंगे कि computer तो सिर्फ बाइनरी सिस्टम को ही समझता है, तो बाइनरी प्रणाली का आविष्कार भी इन्हीं को कहा जाता है एडा अगस्टा को। तो इसे मदर ऑफ computer पूछा जाए तो एडा अगस्ता आता है, मदर ऑफ एडा अगस्ता, क्योंकि इन्होंने ही, ये दुनिया के प्रथम प्रोग्रामर है, इन्होंने ही एनालिटिकल इंजन में प्रोग्राम डाला था। पंच कार्ड, इसके आविष्कारक हरमन होलेरिथ है। पंच मारे हैं, जब पंच, पंच मतलब स्टेपलर को पंच बोलते हैं, स्टेपल पिन को पंच बोलते हैं, तो पंच मारेंगे उसमें कॉपी किताब में तो उसमें क्या हो जाता है, छिद्र होता है यानी होल हो जाता है। तो पंच कार्ड के आविष्कार क्या है, होलोरिथ है, हरमन होलोरिथ। यह कागज का बना एक कार्ड होता है जिसमें पंच द्वारा छेद बनाकर computer डाटा था प्रोग्राम स्टोर किया जाता है। आप ये देख सकते हैं पंच कार्ड यहाँ पे, ये कागज का ही बना होता है, अलग अलग जगह पर अलग अलग प्रकार के छिद्र होते हैं। डाटा स्टोर करने के लिए इस से पहले इसका प्रयोग टेक्सटाइल उद्योग में किया गया था, सबसे पहले टेक्सटाइल उद्योग में किया गया था, ध्यान देंगे। मार्क वन, ये है मार्क वन। मार्क वन का विश्व का प्रथम पूर्ण स्वचालित विद्युत यांत्रिक कवि गणना यंत्र है, यानी कि विश्व का प्रथम पूर्ण स्वचालित की बात करें विद्युत यांत्रिक गणना यंत्र तो होगा मार्क वन। इसका आविष्कार हावर्ड आइकन ने किया था, आईबन कंपनी के साथ मिलकर। A B C, A B C इसे बोलते हैं Atanasoff Berry computer. Atanasoff Berry computer ये विश्व का प्रथम इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल computer है। विश्व का प्रथम पूर्ण स्वचालित computer अगर पूछे तो मार्क वन है। विश्व का प्रथम पूर्ण स्वचालित computer मार्क वन है, लेकिन विश्व का प्रथम इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल computer ABC होगा। इसे याद कर सकते हैं A B C D E, A B C D E, यानी कि इसका आविष्कार जॉन एटानसाफ और क्ली बेरी ने किया था।
यानी कि A B C D E D E से का मतलब कि digital electronic A B C के बाद सी ए बी सी के बाद डी ई आता है तो डी ई का मतलब होता है डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक। तो विश्व का प्रथम डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक computer कौन सा है? ए बी सी है। और विश्व का प्रथम पूर्ण स्वचालित computer कौन सा है? मार्क वन है। इसकी खोज एटनासाफ एंड बैरी ने की थी। ए बी से याद कर देंगे Atanasoff and Berry. ENIAC ENIAC का फुल फॉर्म है electronic numerical integrator and calculator. ये एनियाक का फुल फॉर्म। विश्व का प्रथम पूर्ण इलेक्ट्रॉनिक computer है ये। ये पूर्ण रूप से इलेक्ट्रॉनिक computer विश्व का प्रथम पूर्ण इलेक्ट्रॉनिक computer है। इसका आविष्कार जेपी एकर्ट एवं जॉन मोजली ने किया था। एक है इडवैक, इसका फुल फॉर्म है electronic discrete variable automatic computer, electronic discrete variable automatic computer. ENIAC का नया वर्जन ये है। एडवैक क्या है? एनियाक जो है, एनियाक का नया वर्जन एडवैक है। एनियाक क्या है? विश्व का प्रथम पूर्ण इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल computer है एनियाक, पूर्ण इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल computer. और इसी का नया वर्जन है एडवैक। इसका आविष्कार वान न्यूमैन ने किया था, न्यूमैन। नेक्स्ट है यूनिवैक, मतलब यूनिवर्सल ऑटोमेटिक computer. यूनिवैक मतलब यूनिवर्सल ऑटोमेटिक computer. यूनिवैक ये विश्व का प्रथम व्यावसायिक तथा सामान्य कार्य के लिए प्रयोग होने वाला computer है यूनिवैक। नाम ही में है यूनिवर्सल, यूनि का मतलब यूनिवर्सल, तो यूनिवर्सल ऑटोमेटिक computer, तो नाम में है यूनिवर्सल, तो ये यूनिवर्सल रूप से यानी कि सामान्य कार्यों के लिए और व्यापारिक कार्यों के लिए उपयोग होने वाला पहला computer यूनिवैक है। इसका निर्माण जीसी ने किया था, जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉरपोरेशन द्वारा किया गया था। ये मार्क वन है, ये एबीसी है, ये इनियाक है, एडवैक, यूनिवैक, ये सब देख सकते हैं आप। प्रोसेसर, प्रोसेसर जो है जिसे सीपीयू बोलते हैं, माइक्रो प्रोसेसर। 1970 में इंटेल द्वारा प्रथम प्रोसेसर इंटेल 4004 के निर्माण के एक computer के क्षेत्र में क्रांति ले दी। यानी कि सबसे पहला प्रोसेसर जो है इंटेल 4004 था। किसने निर्माण किया? इंटेल कंपनी ने निर्माण किया 1970 में। और इसमें क्या लिखा है? इंटेल 4004, चार चार, दो बार चार आया है, यानी कि चतुर्थ पीढ़ी में इसका आविष्कार हुआ है। computer के आगे हम लोग पढ़ेंगे computer की पीढ़ियां, तो वहां देखेंगे कि चतुर्थ पीढ़ी में इसका आविष्कार हुआ है इंटेल 4004 का। इससे माइक्रो माइक्रो computer, जब माइक्रो प्रोसेसर का आविष्कार हो गया तो माइक्रो computer का आविष्कार होने लगा, क्योंकि प्रोसेसर जब आ गया तो computer बनने लगा माइक्रो प्रकार का। इसमें भी लिखा है नाम माइक्रो मतलब छोटा, तो छोटा computer यानी कि माइक्रो computer बनना इसका भी स्टार्ट हो गया। तो माइक्रो computer यानी कि छोटे आकार के computer का निर्माण संभव हो पाया माइक्रो प्रोसेसर के द्वारा। माइक्रो प्रोसेसर उत्पादक ब्रांड।
कुछ माइक्रो प्रोसेसर उत्पादक ब्रांड है इंटेल, सबसे ज़्यादा इंटेल ही बनाता है माइक्रो प्रोसेसर। उसके बाद पेंटियम, सेलेरॉन, एएमडी, सबसे ज़्यादा इंटेल का चलता है, उसके बाद एएमडी का चलता है, आपको पता ही है। उन्नीस सौ सतहत्तर में प्रथम व्यावसायिक माइक्रो computer का निर्माण एप्पल सेकेंड के नाम से किया गया। प्रथम माइक्रो प्रोसेसर क्या है? इंटेल 4004। और प्रथम माइक्रो computer कौन सा होगा? तो एप्पल सेकेंड। ये माइक्रो प्रोसेसर है, सीपीयू है। ये दो प्रकार का होता है, आगे देखेंगे इसके बारे में भी। ये दो प्रकार का होता है, एक ऐसा जिसमें पिने होती है और एक ऐसा जिसमें पिने नहीं होती हैं। तो इस प्रकार से दो प्रकार का होता है, आगे देखेंगे। Computer का वर्गीकरण, नेक्स्ट देखते हैं computer का हार्डवेयर के आधार पर, कार्य पद्धति के आधार पर और आकार के आधार पर, आकार व कार्य के आधार पर। हार्डवेयर के आधार पर प्रथम पीढ़ी, द्वितीय पीढ़ी, तीसरी पीढ़ी, चतुर्थ पीढ़ी और पांचवी पीढ़ी की computer. कार्य पद्धति के आधार पर एनालॉग computer, डिजिटल computer और हाइब्रिड computer होगा। और आकार और कार्य के आधार पर main frame computer, main frame, mini computer, micro computer और सुपर computer, ये होते हैं हार्डवेयर computer. हार्डवेयर computer कौन कौन से हैं? ये पीढ़ी हार्डवेयर computer में प्रथम पीढ़ी, द्वितीय पीढ़ी, तृतीय पीढ़ी, चतुर्थ पीढ़ी और पंचम पीढ़ी आएगा। इसमें प्रथम पीढ़ी है 1942 से लेकर 1955 तक। आप उसके बाद द्वितीय पीढ़ी उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ चौंसठ तक। आप 10 वर्ष का गैप ले लें, एक एवरेज के तौर पर 10 वर्ष का गैप ले लिया करें, पहला को याद कर लें, उसके बाद सब में 10 वर्ष का गैप कर लें और अंतिम को याद कर लें। उसके बाद सामान्यतः यही होगा, आपसे ये कंफर्म नहीं पूछा जाएगा, ये उन्नीस सौ चौंसठ, पैंसठ, चौंसठ, पैंसठ कहीं आपको अलग-अलग भी मिल सकता है, इसलिए कंफर्म नहीं पूछेगा, एक अंदाज पूछा जा सकता है, तो आप ले सकते हैं। प्रथम पीढ़ी उन्नीस सौ बयालीस से उन्नीस सौ पचपन तक, द्वितीय पीढ़ी उन्नीस सौ छप्पन से चौंसठ तक, तृतीय पीढ़ी उन्नीस सौ पैंसठ से पचहत्तर तक और चतुर्थ पीढ़ी उन्नीस सौ छिहत्तर से नवासी तक। पंचम पीढ़ी उन्नीस सौ नब्बे से आज तक चल रहा है। हार्डवेयर प्रथम पीढ़ी में निर्वात ट्यूब का प्रयोग हुआ था। निर्वात ट्यूब जो हो, अभी देखा है कि निर्वात ट्यूब आप देखे होंगे, पहले जो गाड़ियाँ आती थी या अभी भी जो गाड़ियाँ हैं, स्प्लेंडर स्प्लेंडर इत्यादि गाड़ियाँ, उनमें जो हेडलाइट होता है, हेडलाइट में एक बल्ब लगा रहता हो और उस बल्ब लगा रहता है उसमें जो होता है निर्वात रहता है, या रेड जलने वाला जो बल्ब होता है दस रुपये का, उसमें भी निर्वात होता है, अथवा गैसें भी होती है, कभी कभी निर्वात भी होता है। ट्रांजिस्टर, दूसरे में ट्रांजिस्टर, तो पहले वाले में निर्वात ट्यूब अभी दिखाएंगे। तो पहले वाले में हार्डवेयर क्या लगा था? निर्वात ट्यूब लगा था। दूसरे वाले में ट्रांजिस्टर लगा था। ट्रांजिस्टर लिखेंगे, पहला तो याद ही कर लेंगे निर्वात ट्यूब, दूसरे में लिखेंगे, जब ट्रांजिस्टर लिखेंगे तो ट्रांजिस्टर टी से आएगा और टी का मतलब ट्वेंटी होता है, एबीसीडी में टी का मतलब दस, ट्वेंटी बीस होता है, बीस, ट्वेंटी। तो ट्वेंटी में टू याद कर लेंगे, टू से ट्वेंटी में टू और जीरो को जोड़ेंगे टू ही होगा, तो टू मतलब द्वितीय पीढ़ी, तो द्वितीय पीढ़ी में ट्रांजिस्टर। तृतीय पीढ़ी में आईसी, इंटीग्रेटेड चिप, मतलब आईसी, आईसी, आई का मतलब होता है नौ, नौवीं पीढ़ी तो होती नहीं है, तो सी का मतलब तब ले लेंगे, सी का मतलब तीन, तो तीसरी पीढ़ी में आईसी का आविष्कार हुआ था। इसमें एसएसआई और एमएसआई का भी आविष्कार हुआ। एसएसआई मतलब स्मॉल इंटीग्रेशन, सिंपल स्मॉल इंटीग्रेशन और मीडियम स्मॉल इंटीग्रेशन। चतुर्थ पीढ़ी में माइक्रो प्रोसेसर, अभी हमने देखा था प्रथम माइक्रो प्रोसेसर चार हजार, इंटेल चार हजार था, चार था, जो चतुर्थ पीढ़ी में इसका आविष्कार हुआ था। तो चतुर्थ पीढ़ी में माइक्रो प्रोसेसर का आविष्कार हुआ। और V L S I, very large scale integration, V L S I का मतलब वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन। तृतीय पीढ़ी में आईसी का आविष्कार हुआ है और S S I, small scale integration, S S I का मतलब स्मॉल स्केल स्केल इंटीग्रेशन और एम एस आई मतलब मीडियम स्केल इंटीग्रेशन। तो स्मॉल और मीडियम ये तृतीय पीढ़ी के हैं। उसके बाद लार्ज जब आ जाएगा, वेरी लार्ज, तो चतुर्थ पीढ़ी में आ जाएगा। उसके बाद अल्ट्रा लार्ज, मतलब लार्ज से भी, वेरी लार्ज से भी बड़ा, तो अल्ट्रा लार्ज का, अल्ट्रा लार्ज जो है ये पंचम पीढ़ी में आया। और ए आई, ए आई जो चल रहा है आप देख रहे हैं इस समय ए आई का काफ़ी धूम मचा है, तो ए आई भी पंचम पीढ़ी में आया है। इंटरनेट का विकास भी पंचम पीढ़ी में ही हुआ है। सॉफ्टवेयर के बारे में देख सकते हैं कौन कौन सॉफ्टवेयर लगा। प्रथम पीढ़ी में मशीनी भाषा लगी, बाइनरी जीरो या वन के रूप में प्रोग्राम सेट किया गया और स्टोर प्रोग्राम स्टोर किया गया। जो लेडी अगस्ता ने प्रोग्राम पहला, प्रथम प्रोग्राम, विश्व का प्रथम प्रोग्राम लेडी अगस्ता थे ना, तो उन्होंने जीरो एक के रूप में किया था। तो मशीनी भाषा का प्रयोग हुआ है फर्स्ट पीढ़ी में और बाइनरी यानी कि जीरो अथवा वन का प्रयोग हुआ है। दूसरी पीढ़ी में असेंबली भाषा या बैच ऑपरेटिंग सिस्टम का प्रयोग हुआ है। असेंबली भाषा, असेंबली में देखेंगे असेंबली तो बी आया है, ब आया है, ब का मतलब बी और बी का मतलब टू होता है एबीसीडी में। आप batch operating system B I S में भी बी का मतलब टू होता है। तो ये द्वितीय पीढ़ी में क्या प्रयोग हुए हैं, असेंबली भाषा और batch operating system B B O S. B I O S अलग होता है, बेसिक इनपुट आउटपुट सॉफ्टवेयर होता है उसका मतलब, यहाँ बी ओ एस है बैच ऑपरेटिंग सिस्टम। तृतीय पीढ़ी में असेंबली भाषा का प्रयोग हुआ है। असेंबली भाषा आ गई द्वितीय पीढ़ी में तो असेंबली भाषा ही जाएगी, तो तृतीय पीढ़ी में भी असेंबली भाषा का प्रयोग हुआ है। और मानकीकरण, असेंबली भाषा का मानकीकरण हो गया है, प्रयोग यहाँ पर हुआ है, मानकीकरण तृतीय में हो गया है। और time sharing operating system, time sharing operating system तृतीय पीढ़ी में आया है। उसके बाद ग्राफिकल, चतुर्थ पीढ़ी में graphical user interface G U I, graphical inter user interface, Unix, सी भाषा और पीसी के लिए ओएस, इसका प्रयोग चतुर्थ पीढ़ी में हुआ था। पीसी के लिए ओएस, पीसी का मतलब होता है पर्सनल Computer, और पर्सनल Computer एक प्रकार का माइक्रो माइक्रो Computer होता है, और माइक्रो Computer का विकास तो तभी होगा जब माइक्रो प्रोसेसर का विकास हो गया होगा। तो माइक्रो प्रोसेसर का विकास इंटेल 4004 चतुर्थ पीढ़ी में हुआ है, तो पीसी के लिए ओएस भी चतुर्थ पीढ़ी में आएगा, सीधी सी बात है। यूनिक्स और सी भाषा ये भी चतुर्थ पीढ़ी में आएंगे, क्योंकि माइक्रो प्रोसेसर के विकास के बाद ही आएंगे, उसी में तो डाले जाएंगे। तो <clears throat> इंटरनेट तथा मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर, इंटरनेट का विकास भी पंचम पीढ़ी में हुआ है, और इंटरनेट का विकास पंचम पीढ़ी में, मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर का विकास पर प्रथम पंचम पीढ़ी में हुआ है, और पैरेलल प्रोसेसिंग का विकास भी पंचम पीढ़ी हुआ है। इंटरनेट का जब विकास हो गया तो इंटरनेट द्वारा काम करने लगे, और जब काम करने लगे तो काम करते करते उब गए, तो ऐसा लगा कि बैकग्राउंड म्यूजिक चला लिया जाए। अब बैकग्राउंड में म्यूजिक चला लिया गया तो मल्टीमीडिया प्लेयर की जरूरत पड़ी, तो मल्टीमीडिया प्लेयर की जो उनका आविष्कार हुआ। और जब बैकग्राउंड में म्यूजिक चलने लगा तो बैकग्राउंड में म्यूजिक चलेगा और अन्य कोई कार्य, सोचें कि बैकग्राउंड म्यूजिक चलता रहे और हम कोई अन्य कार्य करते रहें, तो क्या होगा फिर पैरेलल प्रोसेसिंग की बात आएगी, यानी कि कई प्रोसेसिंग एक साथ, तो पैरेलल प्रोसेसिंग का आविष्कार हुआ पंचम पीढ़ी में। मेमोरी, प्रथम पीढ़ी में पंच कार्ड और पेपर टेप का आविष्कार हुआ है, पंच कार्ड अभी दिखाए थे। द्वितीय पीढ़ी में चुंबकीय मेमोरी का आविष्कार हुआ, जैसे मैग्नेटिक टेप इत्यादि, मैग्नेटिक टेप, मैग्नेटिक डिस्क इत्यादि। तृतीय पीढ़ी में चुंबकीय भंडारण क्षमता में वृद्धि की गई, यानी कि द्वितीय पीढ़ी वाले मैग्नेटिक मैग्नेटिक डिस्क जो हैं उन्हीं में ही, उन्हीं की क्षमता में थोड़ी वृद्धि कर दी गई। चतुर्थ पीढ़ी में सेमीकंडक्टर मेमोरी का आविष्कार हुआ, सेमीकंडक्टर। और पंचम पीढ़ी में, में ऑप्टिकल डिस्क, वर्चुअल मेमोरी, विशाल भंडारण क्षमता का आविष्कार हो गया है। वर्चुअल मेमोरी में जैसे क्लाउड मेमोरी होता है, जैसे ईमेल में पंद्रह जीबी में फ्री में मिलता है मेमोरी, इस प्रकार से। प्रथम पीढ़ी की गति जो है मिली सेकंड में थी। मिली सेकंड का मतलब ten to the power three second. द्वितीय पीढ़ी में माइक्रो सेकंड में थी। माइक्रो सेकंड की गति, गति हमेशा पीढ़ी के पीढ़ी के अनुसार बढ़ती जाएगी, तो मिली सेकंड, माइक्रो सेकंड, फिर नैनो सेकंड दस घात नौ, इसका मतलब होता है दस घात छः, इसका मतलब दस घात नौ, पिको सेकंड दस घात बारह, फिर दस घात पंद्रह तक का भी आ गया है। तो इस प्रकार सुपर Computer भी आए पंचम पीढ़ी में। उदाहरण की अगर बात करें तो प्रथम पीढ़ी के Computer में एनियाक, उदाहरण की बात करें तो प्रथम पीढ़ी Computer में एनियाक, एडवैक, यूनिवैक, फर्स्ट इत्यादि का आविष्कार हुआ है इन इन कंप्यूटरों का। हम लोग पीछे देखें अभी इनके इन सब का, यानी कि Computer का शुरुआत ही इन्हीं से हुई है, तो ये प्रथम पीढ़ी में ही आएंगे, सीधी सी बात है। आई बी एम चौदह जीरो वन, यूनिवैक और D P P D P eight, ये सब द्वितीय पीढ़ी में आए हैं। आई बी एम बी है और बी का मतलब दो होता है, या यहाँ से एक एक दो लेंगे और चार में भाग देंगे तो दो आ जाएगा, तो यहाँ से भी दो आ गया, तो दो का मतलब है ये इनका निर्माण द्वितीय पीढ़ी में हुआ है। ये यूनिवैक फ़र्स्ट का ही नया वर्जन है, तो नया वर्जन अगली पीढ़ी में आएगा, तो यूनिवैक फ़र्स्ट का नया वर्जन यूनिवैक है या यूनिवैक टू भी बोल सकते हैं इसको, तो ये द्वितीय पीढ़ी में आया है। पी डी एट, एट जो है पी डी पी एट, डी का मतलब चार होता है और चार आठ में चार से भाग देंगे दो आएगा, पी का मतलब सोलह होता है, आठ में सोलह से भाग देंगे दो आएगा, यानी कि हर तरह से दो ही आ रहा है, तो ये द्वितीय पीढ़ी में इसका आविष्कार हुआ है, ऐसे याद कर सकते। तृतीय पीढ़ी में आई बी एम तीन सौ साठ, एम का मतलब भी तीन होता है, तेरह होता है, तेरह का मतलब तीन, तेरह में लास्ट तीन आएगा, तो ये थ्री सिक्स जीरो, यहाँ भी थ्री आया है, तो बार बार थ्री आ रहा है, तो इसका मतलब इसका आविष्कार तृतीय पीढ़ी में हुआ है। पी डी पी ग्यारह, आठ का आठ वाला अभी हम लोग देखें कि द्वितीय पीढ़ी में आविष्कार हुआ है, और आठ में तीन जोड़ दें तो ग्यारह, तीन जोड़ने पर यानी कि तृतीय पीढ़ी में इसका आविष्कार हुआ है। आई बी एम पी सी और एप्पल पी सी, पीसी का मतलब होता है पर्सनल computer, और पर्सनल computer एक प्रकार का माइक्रो computer होता है, और माइक्रो computer का आविष्कार तो माइक्रो प्रोसेसर आने के बाद ही होगा, ऐसे कैसे होगा? तो माइक्रो प्रोसेसर, पहला माइक्रो प्रोसेसर इंटेल चार हज़ार था, चार था भी पढ़े हम लोग, और उसका विकास चतुर्थ पीढ़ी में हुआ है, तो ये आई बी एम पी सी और एप्पल पीसी का विकास भी चतुर्थ पीढ़ी में होगा, सीधी सी बात है। आई बी एम नोटबुक, उसके बाद पंचम पीढ़ी में नोटबुक, यानी कि computer के ही अलग अलग प्रकार, छोटे प्रकार जैसे लैपटॉप, नोटबुक, पेंट, उसके बाद मोबाइल, मोबाइल, सुपर computer इत्यादि सब आए। तो यानी कि जो भी नई पीढ़ी के हैं सब super computer, Pentium PC, IBM notebook इत्यादि सब पंचम पीढ़ी में आएंगे, इतना आप समझ गए होंगे। ये है वैक्यूम ट्यूब, ये आपको वैक्यूम ट्यूब दिख रहा है, वैक्यूम ट्यूब। ये होता है ट्रांजिस्टर, ट्रांजिस्टर ये आईसी है, इंटीग्रेटेड सर्किट आईसी है, ये तृतीय पीढ़ी में हुआ, इसका द्वितीय पीढ़ी में, इसका प्रथम पीढ़ी में। ये VLSI very large scale integration, इस पर लिखा भी है VLSI वेरी लार्ज, ये चतुर्थ पीढ़ी में इसका आविष्कार हुआ है। ये ultra large scale integration ULSI, ये पंचम पीढ़ी में। एसएसआई का मतलब होता है small scale integration, integrated circuit भी होता है, वैसे स्मॉल स्केल इंटीग्रेशन ही ज़्यादा बेटर होगा। एमएसआई का मतलब होता है एम मतलब मीडियम, तो मीडियम स्केल इंटीग्रेशन या इंटीग्रेटेड सर्किट। एलएसआई मतलब लार्ज स्केल इंटीग्रेशन या इंटीग्रेटेड सर्किट। वीएलएसआई मतलब वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, और यूएलएसआई मतलब अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन।
अगली पीढ़ी के computer, नेक्स्ट जनरेशन computer, अभी पांचवी पीढ़ी चल रही है और नेक्स्ट जनरेशन में computer कौन कौन से आएंगे, आने की संभावना क्या क्या है। नैनो computer, नैनो computer यानी कि नैनो ट्यूब्स के प्रयोग से, नैनो ट्यूब्स के प्रयोग से अत्यंत छोटे व विशाल क्षमता वाले computer के विकास की परिकल्पना की गई है, जो होगा बहुत छोटा सा लेकिन बहुत विशाल उसकी क्षमता होगी, सुपर computer जैसे। इस प्रकार computer की परिकल्पना की गई है। ये नैनो टेक्नोलॉजी के पदार्थ की आणविक संरचना का उपयोग किया जाता है, यानी कि इसमें नैनो टेक्नोलॉजी का उपयोग होगा। नैनो टेक्नोलॉजी का एक नैनो टेक्नोलॉजी एक प्रकार की टेक्नोलॉजी है, यहाँ उसके बारे में डिटेल्स में नहीं देखेंगे। इसमें पदार्थ के पदार्थ को उसके आणविक मणु से भी छोटा तोड़ जा तोड़ दिया जाता है। जब उससे भी छोटा किया जाता है तो उसकी रासायनिक संगठन, फिजिकल संगठन सब बदल जाता है, उल्टा हो जाता है। नेक्स्ट computer है क्वांटम computer. यह विद्युतीय किरणों में ऊर्जा इलेक्ट्रॉन की उपस्थिति के कारण होती है। ये इलेक्ट्रॉन अपने कक्ष में तेजी से भ्रमण करते हैं, इस कारण इन्हें एक साथ जीरो और वन की स्थिति में गिना जा सकता है। इस क्षमता का इस्तेमाल करके मानव मस्तिष्क से भी तेज computer का विकास चल रहा है, जिसे क्वांटम computer, आप पढ़े होंगे फिजिक्स में, प्रकाश क्वांटम के आधार पर चलता है इस प्रकार से, यानी कि पैकेट में ही चलता है और उन पैकेटों को ही क्वांटम पैकेटों के रूप में चलता है प्रकाश, और इन पैकेटों को ही क्वांटम कहते हैं। पैकेट फिजिक्स में आप लोग पढ़े होंगे। तो ये क्वांटम, ये पैकेट जो यहाँ आएगा वहाँ पर वन से डिनोट करेंगे, वन जहाँ यहाँ नहीं है जीरो, फिर वन, फिर जीरो, इस प्रकार से वन जीरो वन जीरो क्या है, यानी कि क्वांटम के आधार पर क्वांटम computer का विकास की परिकल्पना है। क्वांटम टेक्नोलॉजी में पदार्थ के क्वांटम सिद्धांत का उपयोग किया जाता है। डीएनए computer है, नेक्स्ट है डीएनए computer, जिसे बायो computer भी कह सकते हैं। डीएनए computer मतलब बायो computer यानी कि जीवों से संबंधित है। इसमें जैविक पदार्थ जैसे डीएनए व प्रोटीन, डीएनए और प्रोटीन का उपयोग करके डाटा को संरक्षित और प्रोसेस किया जाता है, इसलिए इसे बायो computer या डीएनए computer कहेंगे। केमिकल computer, इसमें गणना के लिए पदार्थ का रासायनिक गुण व सांद्रता का उपयोग किया जाता है, इसलिए इसे केमिकल computer कहते हैं। Computer का वर्गीकरण हमने बताया था, अभी पीछे देखे थे, वहीं पीछे वाला स्लाइड है। हार्डवेयर के आधार पर प्रथम पीढ़ी, द्वितीय पीढ़ी, तृतीय पीढ़ी, चतुर्थ पीढ़ी और पांचवीं पीढ़ी था, हमने पढ़ लिया। उसके बाद कार्य पद्धति के आधार पर एनालॉग computer, डिजिटल computer और हाइब्रिड computer है, देखते हैं। कार्य पद्धति के आधार पर एनालॉग computer, डिजिटल computer और हाइब्रिड computer. एनालॉग computer इसमें डाटा का निरूपण लगातार परिवर्तित होने वाली राशि के रूप में होता है। एनालॉग computer जैसे यहाँ पर है, आप देखिए इसमें सुई जैसा होता है, इस प्रकार से सुई, और सुई लगातार आगे पीछे घूमती रहती है, तो इसलिए लगातार परिवर्तित होने वाली राशि के रूप में इसमें होता है। इसकी गति अत्यंत धीमी होती है। डिजिटल computer में क्या होता है, इसमें डाटा का निरूपण बाइनरी सिस्टम में होता है, यानी कि जीरो अथवा वन के रूप में होता है। इसकी गति तीव्र होती है। ये डिजिटल computer है, ये एनालॉग computer है, ये वाला एनालॉग है जिसमें सुई जैसे सुई का प्रयोग होता है। ये सुई यहाँ पे को आपको दिख रहा होगा यहाँ पे।
जैसे गाड़ियों के मीटर में एक डिजिटल मीटर आता है गाड़ियों में और एक पहले वाली गाड़ियों में सुई वाला मीटर आता है जो ऐसे ऐसे घूमता है, स्पीड दिखाता है। तो वो जो सुई वाला ऐसे स्पीड भी दिखाता है वो एनालॉग computer है, जो डिजिटल वाला है डिजिटल computer है। एक होता है हाइब्रिड computer. हाइब्रिड का मतलब दोनों का मिला जुला रूप, एनालॉग का भी और डिजिटल का दोनों का मिला जुला रूप हाइब्रिड कहलाता है। इसमें गणना व प्रोसेसिंग के लिए डिजिटल रूप तथा इनपुट आउटपुट में एनालॉग संकेतों का प्रयोग किया जाता है। इसमें डिजिटल रूप और इनपुट आउट में एनालॉग संकेत का प्रयोग किया जाएगा। जैसे ये आप देख रहे हैं, ये घड़ी सुई वाली है, ये वाला ऐसे ऐसे जाएगी, तो ये एनालॉग computer का उदाहरण हुआ। यहाँ पर डिजिटल रूप में दिखा रहा है तो डिजिटल computer का उदाहरण हुआ। तो ये दोनों यानी कि एनालॉग एनालॉग और डिजिटल से मिलकर बना है, तो ये computer जो है हाइब्रिड computer कहलाएगा। नेक्स्ट है computer का वर्गीकरण। पीछे हम लोग देख चुके हैं computer का वर्गीकरण हार्डवेयर के आधार पर प्रथम पीढ़ी, दूसरी पीढ़ी, तीसरी पीढ़ी, चौथी पीढ़ी और पांचवी पीढ़ी, इसको पढ़ चुके पीछे हम लोग। कार्य पद्धति के आधार पर analogue computer, digital computer, hybrid computer, इसको भी पढ़ चुके। अब है आकार व कार्य के आधार पर main frame computer, mini computer, micro computer और सुपर computer. आकार व कार्य के आधार पर main frame computer, mini computer, micro computer और super computer. Main frame computer जो है इसे मल्टी यूजर computer बोलते हैं। Main frame computer, multi user computer, क्योंकि ये ऐसा computer होता है जो बहुत सारे computer को एक साथ चलाता है। इसमें मुख्य computer एक केंद्रीय स्थान पर रहता है। ये आकार में काफ़ी बड़े होते हैं। इसमें डेटा प्रोसेसिंग की क्षमता काफ़ी तीव्र होती है। आप किसी कंपनी में, किसी संस्था में कहीं भी देखे होंगे तो बहुत सारे डिपार्टमेंट होते हैं और सभी बहुत सारे ऑफिस होते हैं। सभी ऑफिसों में एक एक दो दो computer होता है, computer की जरूरत होती है तो सभी ऑफिसों में computer होता है और उन सभी ऑफिसों के computer को चलाने के लिए उनको नेट सेट इत्यादि कुछ भी डाटा साटा ट्रांसफ़र करने के लिए एक अलग बड़ा सा computer, इतना बड़ा सा बहुत सारा बड़ा सा computer लगा रहता है। उसके लिए अलग रूम भी बना रहता है जिसे सामान्यतः computer सेक्शन अथवा कंट्रोल रूम बोलते हैं। तो वहाँ से जो है वो वहाँ से computer सभी computer ओं को वो कंट्रोल करता है। उस computer को, उस बड़े computer को ही मेन फ्रेम computer बोला जाता है। इसे मल्टी यूजर computer भी बोल सकते हैं। इसमें डाटा प्रोसेसिंग की काफ़ी तीव्र होती है। इसमें टाइम शेयरिंग तथा मल्टी प्रोग्रामिंग ऑपरेटिंग सिस्टम का प्रयोग होता है। Company multi programming operating system का प्रयोग होता है, इसीलिए तो बहुत सारे computer एक साथ जुड़ के चलते हैं उसके साथ। कंपनी, बैंक, रेलवे, आरक्षण, रक्षा अनुसंधान, अंतरिक्ष विज्ञान इत्यादि क्षेत्रों में इसका प्रयोग होता है। मिनी computer, ये मेन फ्रेम computer से छोटा होता है परंतु माइक्रो computer से बड़ा होता है, यानी कि इससे बड़ा होता है और इससे छोटा होता है।
इसमें एक से अधिक माइक्रो प्रोसेसर का प्रयोग होता है। माइक्रो प्रोसेसर computer में माइक्रो प्रोसेसर computer यानी कि माइक्रो computer से बोल सकते हैं, माइक्रो computer को, माइक्रो computer माइक्रो computer में माइक्रो प्रोसेसर का प्रयोग होता है। और चतुर्थ पीढ़ी में माइक्रो प्रोसेसर का अधिक आविष्कार हुआ था, अभी हम लोग पढ़े। मिनी computer में इसमें भी माइक्रो प्रोसेसर का प्रयोग होता है, लेकिन इसमें एक माइक्रो प्रोसेसर का होता है, इसमें कई माइक्रो प्रोसेसर एक साथ प्रयोग होते हैं, इसीलिए इसमें कई लोग एक साथ बैठकर काम कर सकते हैं। इसमें एक ही लोग काम कर सकते हैं बैठकर, लेकिन इसमें कई लोग एक साथ एक ही computer बैठकर, मतलब अलग अलग जगह बैठकर अलग अलग काम कर सकते हैं, क्योंकि इसमें प्रोसेसर अलग अलग होता है, कई आप प्रोसेसर लगे होते हैं। इसका आविष्कार उन्नीस सौ पैंसठ में डीसी कंपनी द्वारा किया गया, लेकिन उस समय चलता नहीं था। माइक्रो प्रोसेसर का प्रयोग होने के बाद ही इसकी ज़्यादा चलन हुई। इस पर कई व्यक्ति एक साथ कार्य कर सकते हैं। उपयोग यात्री आरक्षण, बड़े ऑफिस में, कंपनी अनुसंधान इत्यादि में। जैसे किसी रेलवे स्टेशन पर आरक्षण है तो आरक्षण की बहुत सारी खिड़कियां होती हैं, बहुत सारी खिड़की खिड़कियां होती हैं, चार पाँच दस आठ दस खिड़कियां होती हैं। उसमें हर खिड़की पे एक व्यक्ति बैठा और आठ दस लोग बैठे होते हैं। तो उसमें क्या होता है, एक मिनी computer लगा दिया जाता है, उसमें कई प्रोसेसर लगे रहते हैं और कई प्रोसेसर में सबको अलग अलग सिस्टम दे, अलग अलग माउस, अलग अलग कीबोर्ड जो है जोड़ कर दे दिया जाता है, अलग अलग प्रिंटर दे दिया जाता है। सभी लोग एक ही computer पर कार्य करते हैं, बस अलग अलग डेस्कटॉप पर कार्य करते हैं, बस इतना फर्क होता है। अगर चाहें तो डेस्कटॉप चेंज भी कर सकते हैं एक दूसरे के साथ। माइक्रो computer, इसका विकास उन्नीस सौ सत्तर के बाद जब सीपीयू में माइक्रो प्रोसेसर का उपयोग होने लगा तब हुआ। आईबीएम कंपनी द्वारा इसका विकास किया गया। इसमें आठ दस, इसमें आठ सोलह बत्तीस चौंसठ बीट का माइक्रो प्रोसेसर का उपयोग किया जाता था। अब चौंसठ बीट का भी माइक्रो प्रोसेसर आने लगा है और छियासठ बीट का computer भी चलता है। अब चौंसठ बीट, आठ आठ बीट, बत्तीस बीट, ये सब क्या होता है हम लोग आगे देखेंगे इसी Video में। इस पर एक बार में केवल एक ही व्यक्ति कार्य कर सकते हैं, जैसे desktop PC, laptop, netbook, notebook, tablet, smartphone इत्यादि। इसमें क्या ऐसे ऐसे computer हैं तो एक बार में एक ही लोग इसमें कार्य कर सकते हैं। सुपर computer होता है, यह अत्यधिक तीव्र प्रोसेसिंग शक्ति और विशाल भंडारण क्षमता वाला computer है। इसमें हजारों computer को एक साथ जोड़ दिया जाता है और एक बहुत बड़ा computer बनाया जाता है, अत्यंत भंडारण क्षमता, अत्यंत तीव्र कार्य करने की क्षमता वाला। इसका निर्माण उच्च क्षमता वाले हजारों कंप्यूटरों को एक साथ समांतर क्रम में जोड़कर किया जाता है। जब समांतर क्रम में जोड़ेंगे तो आप जानते हैं कोई चीज़ समांतर में जोड़ता है तो पैरेलल प्रोसेसिंग करता है, यानी कि एक साथ प्रोसेसिंग करता है। इसके प्रोसेसिंग स्पीड की गणना फ्लॉप्स में की जाती है। विश्व के प्रथम computer का निर्माण क्रे रिसर्च कंपनी द्वारा किया गया था, जिसका नाम था क्रेवन। क्रेवन इसका नाम था।
देखिए, ये मिनी computer के लिए हमने समझाने के लिए स्क्रीनशॉट लिया है। स्क्रीनशॉट नहीं, फोटो खिंचा के इसलिए अच्छा नहीं दिख रहा होगा आपको, इससे कोई मतलब नहीं है। यहाँ पर आप टच करेंगे विंडोज जो आपको दिख रहा है, इस विंडोज पर जब टच करेंगे, क्लिक करेंगे तो आपको ऐसा दिखेगा। एक डेस्कटॉप, जिस डेस्कटॉप पर आप काम कर रहे हैं, एक यहाँ दिखेगा न्यू डेस्कटॉप, इसे प्लस करेंगे तो एक नया डेस्कटॉप बन जाएगा, फिर ऐसा आ जाएगा, फिर प्लस करेंगे नया डेस्कटॉप बन जाएगा, यानी कि तीन चार डेस्कटॉप बन जाएंगे, जितना चाहे उतना डेस्कटॉप बन जाएगा। तो इसमें क्या होगा, एक आदमी इस पर काम करेगा इस डेस्कटॉप पर, एक आदमी इस पर काम करेगा, एक आदमी इस पर काम करेगा। और माइक्रो computer में क्या होता है, एक डेस्कटॉप सिर्फ एक ही बार खुलता है, जो computer हम लोगों के पास होता है सामान्य रूप में जो computer है वो उसमें एक डेस्कटॉप में एक ही बार खुलता है, एक ही एक ही बैठ, इसलिए एक ही व्यक्ति काम कर सकता है। लेकिन मिनी computer जो था, ये वाला computer, ये वाला मिनी computer, इस मिनी computer में सभी डेस्कटॉप जो है, जितने डेस्कटॉप ऐड करेंगे सभी डेस्कटॉप खुल जाते हैं एक ही साथ, और वो अलग अलग लोग बैठकर, कोई इस पर बैठा हुआ है, कोई इस पर बैठा हुआ है, एक और जुड़ा हुआ इस पर इस पर बैठा हुआ है, इस प्रकार डेस्कटॉप जोड़ जोड़ के सब एक साथ बैठ के काम करते हैं। ये टाइप्स ऑफ computer देख सकते हैं, ये micro computer, mini computer, personal computer, super computer, laptop, tablet इत्यादि। एक होता है एम्बेडेड computer. एम्बेडेड computer ये किसी उपकरण जैसे वॉशिंग मशीन, माइक्रोवेव इत्यादि से जुड़ा छोटा computer होता है जिसे किसी विशेष कार्य के लिए तैयार किया जाता है। वो सिर्फ उतना ही कार्य किया करता है जितने के लिए तैयार किया गया है, उसको बनाया गया है, उसे एम्बेडेड computer कहते हैं। जैसे ये आप देख सकते हैं, ये वॉशिंग मशीन है, वॉशिंग मशीन कपड़े धोने वाली है। यहाँ पर एक computer लगा हुआ है, यहाँ पर जो इस इसकी इसको कार्य इसके कार्य को सुचारू रूप से करने के लिए यहाँ पर एक छोटा सा computer लगा हुआ है। ये computer क्या करेगा, सिर्फ वॉशिंग मशीन को कंट्रोल करेगा, इतना ही कार्य है, क्योंकि इसमें इतना ही चीज़ इसमें फीडेड किया गया है, तो इतना ही कार्य के लिए किया गया, इसलिए इसे एम्बेडेड computer कहते हैं। तो किसी विशेष कार्य के लिए छोटे मोटे computer जो होते हैं एम्बेडेड computer कहलाते हैं। जैसे घड़ी भी एक, एक प्रकार के एम्बेडेड computer हो गई, केवल टाइम दिखाती है और कुछ नहीं करती है। माइक्रो computer, माइक्रो computer के प्रकार ये देख सकते हैं, computer ये पीसी है, पर्सनल computer, ये लैपटॉप है, ये नोटबुक है, ये मोबाइल है, ये तो आप जानते हैं खूब अच्छी तरह से। ये टैबलेट है, ये पेन टैब है, तो ये है, ये नेटबुक है, एक नेटबुक होता है, एक नोटबुक होता है, अलग अलग दोनों होते हैं। सुपर computer, सुपर computer होता है, इसकी गति फ्लॉप्स तथा मेटाफ्लॉप्स में की जा पेटाफ्लॉप्स में की जाती है। एक पेटाफ्लॉप्स दस से पंद्रह यानी कि एक हज़ार पंद्रह फ्लॉप्स के बराबर होता है। सुपर computer के जनक जो है सेम्योर क्रे, सेम्योर क्रे। और पहला computer क्या था? क्रे वन, क्रे वन, इन्हीं के नाम पर, सेम्योर क्रे के नाम पर ही है क्रे वन। और इसे क्रे रिसर्च कंपनी ने ही बनाया था। तो तीनों नाम एक ही जैसा है, एक ही जैसा का एक ही है, ध्यान देंगे। विश्व का प्रथम सुपर computer है Cray one, Cray research company ने बनाया था। भारत में बनाया गया प्रथम computer है सिद्धार्थ। भारत का प्रथम सुपर computer परम आठ हजार है। भारत का प्रथम computer सिद्धार्थ है, लेकिन सुपर computer की बात करें तो प्रथम सुपर computer है परम आठ हजार। सीडेक कंपनी या पुणे ने बनाया था, पुणे की कंपनी है सीडेक, तो पुणे कम, सीडेक कंपनी ने बनाया था। सीडेक मतलब centre for development of advice computing, advance computing, centre for development of advance computing, ये सीडेक का मतलब होता है। तो सीडेक कंपनी या पुणे की कंपनी सीडेक कंपनी ने इसे बनाया था। ये एक प्रकार का सुपर computer आप यहाँ देख सकते हैं। Computer की कार्य पद्धति, प्रिंसिपल ऑफ कंप्यूटर्स। Computer क्या करता है? इनपुट लेता है, हम लोग computer को इनपुट देते हैं, उसे प्रोसेसिंग करता है और प्रोसेसिंग करके उस पर उस पर कंट्रोल करके उसे प्रोसेसिंग करता है और उसे स्टोरेज करता है और स्टोरेज करके हमें आउटपुट दे देता है। यही computer कार्य है। जैसे फॉर एग्जांपल के लिए हम बहुत सारे अनाज ले लें, अनाज बहुत सारे ले लें और सभी अनाज को एक ही में मिला दें, एक ही में मिला के और इनको दे दें। ये एक, एक ऐसा ऑपरेटस लाएगी, ये ऑपरेटस यानी कि ये कड़वा चौथ नहीं है, ये ऑपरेटस छानने वाला है। ये सब ऐसे बहुत सारे होते हैं। तो अनाज को छान कर अलग अलग करने के लिए ऑपरेटस है। तो अनाज को छान कर अलग अलग करेगी ये और अलग अलग करके हमें अलग अलग इस प्रकार से प्रोवाइड करा देंगे, अलग अलग दे देंगे हमें। जो अनाज मिक्स्ड है उसको अलग अलग कर देंगे छान कर। तो ये क्या, हम जो अनाज मिक्स्ड दिए वो क्या है, इनपुट है। दिए किनको, इन मैडम को। और ये क्या करी, उसको छान कर अलग अलग करी तो प्रोसेसिंग कर रही है। छान कर अलग अलग करने मतलब अलग अलग करने से प्रोसेसिंग कर रही है और जहाँ रख रही है उसे स्टोरेज बोल रहे हैं और इस पर कंट्रोल के प्रोसेसिंग कर रही है और ये हमें वापस दे दी, इसे आउटपुट बोलेंगे। तो computer का ऐसा ही काम है, इनपुट देंगे, प्रोसेसिंग करके हमें आउटपुट दे देगा। इनपुट, computer में डाटा तथा अनुदेशों को डालने का कार्य इनपुट कहलाता है। क्योंकि हमने अभी पीछे देखा था computer के पास दिमाग नहीं होता है, वो जो भी डाटा अनुदेश जो प्रोग्राम डाला गया होता है उसी के आधार पर काम करता है वो computer. तो इसलिए computer में डाटा तथा अनुदेश डालने पड़ते हैं और वो डालने का कार्य इनपुट कहलाता है। वो प्रोग्राम डालना अलग चीज़ है। ये अभी क्या है, डाटा डालते हैं और ये डाटा कैसे आता है, अव्यवस्थित प्रकार का होता है। तो अव्यवस्थित डाटा को अंदर डालना ही इनपुट कहलाता है। प्रोसेसिंग, इनपुट इनपुट द्वारा प्राप्त डाटा पर अनुदेशों के अनुसार अंकगणितीय व तार्किक गणनाएं कर उसे सूचना में बदलकर वांछित कार्य संपन्न कराना प्रोसेसिंग कहलाता है। आउटपुट, प्रोसेसिंग हो जाने के बाद computer द्वारा प्रोसेसिंग के पश्चात सूचना या परिणामों को उपयोगकर्ता के समक्ष प्रस्तुत कर देना आउटपुट कहलाता है। भंडारण, स्टोरेज, डाटा तथा अनुदेशों को मेमोरी यूनिट में स्टोर किया जाता है ताकि आवश्यकता अनुसार इनका उपयोग किया जा सके और इसे मेमोरी यूनिट को ही भंडारण बोलते हैं। कंट्रोल, विभिन्न प्रक्रियाओं में प्रयुक्त उपकरणों, अनुदेशों तथा सूचनाओं को नियंत्रित व समन्वित करना होता है। जब प्रोसेसिंग करता है तो उसमें प्रोसेसिंग तो प्रोसेसिंग बहुत सारे ऑपरेटर्स होते हैं, तो उन सभी ऑपरेटर्स को कंट्रोल रूप से समन्वित करके प्रोसेसिंग कराना ये कंट्रोल का कार्य है, इसे कंट्रोल बोलते हैं। Computer अगर पढ़ें तो उसमें हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर हमें मिलेगा, हार्डवेयर मिलेगा और सॉफ्टवेयर। जिन चीज़ों को छू सकते हैं हम हार्डवेयर कहलाता है, जिन चीज़ों को नहीं छू सकते उन्हें सॉफ्टवेयर कहलाता है। मैं जैसे जैसे एग्जाम्पल दिया था, अगर डंडे से कोई आपका मारता है तो डंडा को टच कर सकते हैं, पकड़ सकते हैं, तो वह डंडा हार्डवेयर है। और आपको गाली देता है तो गाली को छू नहीं, पकड़ नहीं सकते, तो गाली सॉफ्टवेयर है। तो हार्डवेयर जो होता है दो प्रकार का होता है, एक परिधि हार्डवेयर पेरीफेरल हार्डवेयर, एक केंद्रीय हार्डवेयर कैबिनेट हार्डवेयर। परि पेरीफेरल मतलब पेरी मतलब चारों ओर, तो परिधि मतलब परिधि चारों ओर होती है ना, तो Computer के जो चारों ओर आसपास जो ऑपरेटर्स Computer से जुड़े रहते हैं Computer के चारों ओर, तो वो परिधि हार्डवेयर कहलाते हैं। जैसे Computer के चारों कीबोर्ड जुड़ा रहता है, माउस जुड़ा रहता है, स्क्रीन एलसीडी जुड़ा रहता है, जैसे मॉनिटर बोलते हैं, मॉनिटर जुड़ा रहता है, तो ये सब परिधि हार्डवेयर में आते हैं। और केंद्रीय हार्डवेयर कैबिनेट हार्डवेयर यानी कि Computer जिन हार्डवेयरों से मिलकर बना होता है उन्हें केंद्रीय हार्डवेयर बोलते हैं। जैसे माइक्रो प्रोसेसर मिलकर बना है computer, computer micro processor, S M P S, RAM, ROM इत्यादि से मिलकर बना होता है, तो इन सबको केंद्रीय हार्डवेयर बोलेंगे। तो हार्डवेयर दो प्रकार के हो सकते हैं, परिधि हार्डवेयर और केंद्रीय हार्डवेयर। सॉफ्टवेयर भी दो प्रकार के हो सकते हैं, एक सिस्टम सॉफ्टवेयर जो पूरे सिस्टम को कंट्रोल करता है, वो सॉफ्टवेयर जो पूरे सिस्टम Computer के पूरे सिस्टम को कंट्रोल करता है उसे सिस्टम सॉफ्टवेयर कहते हैं। और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जो किसी विशेष कार्य के लिए बनाया जाता है उसे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कहते हैं। जैसे रिजर्वेशन कराने के लिए आईआरसीटीसी का एप्लीकेशन बनाया गया है। तो इस प्रकार को कोई विशेष कार्य करने के लिए एप्लीकेशन को एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर बोलेंगे, और ऐसा सॉफ्टवेयर जो पूरे सिस्टम को कंट्रोल करता है वो सिस्टम सॉफ्टवेयर कहलाता है। अब देखते हैं हार्डवेयर। हार्डवेयर को दो भागों में बांट सकते हैं, एक परिधि हार्डवेयर, एक केंद्रीय हार्डवेयर। अभी हम लोगों ने देखा। अब परिधि हार्डवेयर को उठाकर पढ़ते हैं। परिधि hardware, peripheral hardware, peripheral hardware, इसे दो भागों में बांट सकते हैं, इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस। इन, इन मतलब अंदर, पुट मतलब डालना, यानी कि संदेशों को, अनुदेशों को अंदर भेजना, Computer के अंदर डालना। और आउटपुट, मतलब कि बाहर भेजना, computer के बाहर। तो जो जो अनुदेश computer के अंदर भेजे जाते हैं उन्हें इनपुट कहते हैं, और जो computer के बाहर भेजे जाते हैं उसे आउटपुट कहते हैं। तो अंदर भेजने वाला इनपुट डिवाइस, बाहर भेजने वाला आउटपुट डिवाइस। इनपुट डिवाइस जो अंदर भेजने वाला होता है, जैसे कीबोर्ड, माउस, लाइट पेन, इस joystick, track ball, sound card, speech recognition, video camera, digital camera, ये सब क्या है, computer के अंदर किसी चीज़ को भेजते हैं, तो इसलिए इनपुट डिवाइस कहलाते हैं। और प्रिंटर, प्लाटर, स्पीकर, ये सब क्या करते हैं, computer के बाहर भेजते हैं। जैसे स्पीकर है तो आवाज़ को computer के बाहर भेजेगा, प्रिंटर है तो प्रिंट computer के बाहर करेगा, बाहर भेजेगा। तो इस ये सब डिवाइस क्या कहलाएंगे, आउटपुट डिवाइस। इनपुट डिवाइस पुनः दो प्रकार का होता है, जो computer के अंदर भेजता है दो प्रकार का होता है, human data entry input device, human data entry input device और source data entry input device. Human data का मतलब, ह्यूमन का मतलब मानव, जिसे करने के लिए हमेशा मानव की जरूरत पड़ेगी। और सोर्स डाटा एंट्री डिवाइस मतलब जो, जो सोर्स से ही, किसी सोर्स से अपना कैच करता रहेगा, इसे मानव की जरूरत नहीं पड़ेगी, एक बार ऑन करके छोड़ दीजिए। जैसे कीबोर्ड, कीबोर्ड की हर की को हमें दबाना पड़ेगा तभी टाइपिंग होगा। माउस, माउस को हमेशा चलाना पड़ेगा इधर उधर करके। ट्रैक बॉल को भी चलाना पड़ेगा, सबके बारे में दिखाएंगे। जॉयस्टिक, लाइट पेन, ये भी लाइट पेन है एक, इसको बार बार हमें चलाना पड़ेगा ना, कहीं लिखना है तो ऐसे अपने से चलेगा नहीं। टच स्क्रीन को भी बार बार टच करना पड़ेगा। तो ये सब ह्यूमन डाटा एंट्री है, बार बार ह्यूमन का उपयोग कर रहा है। सोर्स डाटा एंट्री यानी कि एक बार ऑन करके छोड़ दीजिए, वो सोर्स से अपना काम करता रहेगा। जैसे कैमरा लगा है और ये कैमरा को मैं चला तो नहीं रहा हूँ ना, एक बार ऑन करके छोड़ दिया हूँ मैं, और एक बार ऑन करके छोड़ दिया हूँ, मुझे कैच कर रहा है, और तब तक कैच करता रहेगा जब तक बंद नहीं कर देंगे, तो कैच करता रहेगा। तो ये, ये सोर्स डेटा एंट्री है, कैच करके computer के अंदर भेज रहा है तो इनपुट होगा और सोर्स डाटा होगा। तो इस प्रकार से दो भागों में बांट सकते हैं इनपुट। आउटपुट डिवाइस को भी दो भागों में बांट सकते हैं, हार्ड कॉपी आउटपुट डिवाइस, एक soft copy output device. Hard का मतलब कि अभी हम पढ़े जिसको छू सकते हैं, तो प्रिंटर अगर हम हमें प्रिंट करके टच वो पेपर पर दे देगा तो पेपर को हम छू सकते हैं, तो पेपर क्या हुआ, हार्ड कॉपी आउटपुट हो गया। सॉफ्ट कॉपी आउटपुट मॉनिटर पर, अगर computer मॉनिटर पर हमें कुछ दिखाएगा तो उसे हम टच नहीं कर सकते, मॉनिटर को टच कर सकते हैं जरूर, लेकिन मॉनिटर के अंदर जो दिखा रहा है उसको टच नहीं कर सकते हैं, तो वो सॉफ्ट कॉपी आउटपुट हो जाएगा। Human data input device, human data entry input device यानी कि ऐसा इनपुट डिवाइस जिसमें मनुष्य की बार बार जरूरत पड़ती है उसे, जैसे keyboard, mouse, track ball, joystick, light pen, touch screen, biometric sensor इत्यादि। Source data entry input device में microphone, sound card, speech recognition, video camera, digital camera, scanner, Q R code, O C R, O M R, B C R, P C R, M I C R, E C R इत्यादि।
आउटपुट डिवाइस में आपका आ जाएगा हार्ड कॉपी आउटपुट और soft copy output. Hard copy output में प्रिंटर आ जाएगा, ये दो प्रकार का होता है, इम्पैक्ट और नॉन इम्पैक्ट, आगे पढ़ेंगे। और प्लाटर आ जाएगा, प्रिंटर ही, बड़ा सा प्रिंटर ही प्लाटर कहलाता है, उसका थोड़ा सा बड़ा काम होता है, ये प्लाटर कहलाता है। सॉफ्ट कॉपी आउटपुट में हेडफोन, स्पीकर, हेडफोन का पापा स्पीकर है, मॉनिटर, प्रोजेक्टर, ये सब सॉफ्ट कॉपी आउटपुट डिवाइस में आ जाएंगे। कीबोर्ड, अब देखते हैं कीबोर्ड के बारे में। कीबोर्ड ये पी एस टू और यू एस बी पोर्ट से चलता है। कीबोर्ड अगर लगा है computer में तो दो प्रकार से, या तो पी एस टू में लगा होगा या तो यू एस बी में लगा होगा। अब पी एस टू क्या होता है, वो कैसा होता है, पी यू एस बी क्या होता है, कैसा होता है, सभी प्रकार के पोर्ट के लिए इसी स्लाइड में आगे, इसी Video में आगे देखेंगे अलग स्लाइड में। क्वर्टी कीबोर्ड, सामान्य रूप से चलने वाला कीबोर्ड जो है क्वर्टी कीबोर्ड होता है। इसमें बटनों की संख्या एक सौ चार होती है। क्वर्टी के क्या मतलब होता है, इनके प्रथम रो में ये, ये मिडिल रो है और ये अपर रो है, तो अपर रो में Q W E R T Y यहीं आते हैं, इन्हों को मिलाकर क्वर्टी बोला जाता है। तो इस प्रकार का कीबोर्ड, क्वर्टी कीबोर्ड जो है सामान्य मानक कीबोर्ड है। स्पेशल पर्पज की, इसमें कुछ स्पेशल पर्पज की होती हैं, जैसे नंबर लॉक, कैप्स लॉक, ये नंबर लॉक्स है, ये नंबर लॉक, ये कैप्स लॉक, ये नंबर लॉक को ऑन करेंगे तभी ये काम करेगा पैड वाला, नहीं तो नहीं करेगा। कैप्स लॉक, कैप्स लॉक ऑन करेंगे तो जो कुछ लिखेंगे बड़ा अक्षरों में लिखेगा, आप कर देंगे छोटा अक्षरों में लिखेगा। शिफ्ट, टैब, इंटर, ये शिफ्ट है। एक <clears throat> आगे सबका बताएंगे क्या काम है। टैब है ये, ये इंटर है, ई एस सी ये है, डेल मतलब डिलीट, ये है, बैक स्पेस, ये बैक स्पेस है, प्रिंट स्क्रीन, स्क्रीनशॉट लेने के प्रयुक्त होता है, स्क्रॉल लॉक, स्क्रॉल लॉक ये है, लॉक कर देंगे तो स्क्रॉल नहीं हो पाएगा माउस से करेंगे तो। पास ब्रेक, ये पास ब्रेक वाला ये है, इंसर्ट, इंसर्ट यहाँ पर है। तो ये कुछ स्पेशल की जो होती हैं इन्हें स्पेशल पर्पज कीज कहते हैं, क्योंकि ये एक विशेष कार्य को करने के लिए होती हैं। टाइपराइटर्स कीज, बाकी सब ये जितने भी की है जहाँ से हम टाइपिंग करते हैं, सामान्यतः टाइपिंग करने में जो सामान्य रूप से प्रयोग होती हैं उन्हें टाइपराइटर्स की कहते हैं। फंक्शन की एफ वन से लेकर एफ बारह तक ये की जो है फंक्शन कीज कहलाती है। न्यूमेरिक पैड, न्यूमेरिक कीपैड, ये पूरा कीपैड जो है न्यूमेरिक कीपैड कहलाएगा। Cursor movement, cursor home end, cursor movement पे कीज, कर्सर मोमेंट कीज होती है home end page up page down.
Home, end, page up, page down, ये कर्सर मोमेंट कीज कहलाती हैं। क्यों कहलाती हैं? क्योंकि होम दबाएँगे तो शुरू में आ जाता है, किसी की लाइन के शुरू में कर्सर चला जाता है। एंड बाद दबाते हैं तो कर्सर लाइन के अंत में चला जाता है। होम दबा, पेज अप दबाते हैं तो पेज ही पूरा चला जाता है, पेज डाउन दबाते हैं तो पूरा पेज ही अंदर नीचे चला जाता है। तो इस प्रकार से कर्सर मोमेंट कीज कहलाती हैं। मॉडिफायर कीज ऐसी कीज, मॉडिफायर कीज ऐसी कीज जिनका उपयोग अकेले नहीं किया सकता, किसी चीज़ को मॉडिफाई करने के लिए किया जाता है उसे मॉडिफायर कीज कहते हैं। जैसे शिफ्ट, कंट्रोल, अल्ट, ये सब मॉडिफायर कीज कहलाती है। और मॉडिफायर कीज सामान्यतः दो दोनों साइड होती हैं, दो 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 बार होती हैं। जैसे शिफ्ट यहाँ भी होगा, यहाँ भी होगा, कंट्रोल यहाँ भी होगा, यहाँ भी होगा, अल्ट यहाँ भी होगा, यहाँ भी होगा, विंडोज यहाँ भी होगा, यहाँ भी होगा। ये सब मॉडिफायर कीज कहलाती हैं। Reset keys, reset keys, reset keys इसमें नहीं होगा, उसे बनाना पड़ता है। स्टिकी की, इस ये भी इसमें स्टिकी के भी इसमें नहीं होता है, बनाना पड़ता है। जैसे अगर कोई शिफ्ट की का कंट्रोल ए दबाना चाहता है, कंट्रोल ए, और नहीं दबा पा रहा है तो कंट्रोल को लॉक कर सकता है, उसी के स्टिकी कर सकते, तो कंट्रोल दबा हुआ माना जाएगा। computer computer तो कंट्रोल को दबा हुआ समझेगा, नहीं दबाने के बाद भी। आगे बताएँगे क्या होता है स्टिकी की। स्पेस बार की, ये सबसे बड़ी की होती है, स्पेस बार की, जो इस बेच देने काम आती है। वर्चुअल कीबोर्ड या ऑन स्क्रीन कीबोर्ड, मोबाइल में या टैबलेट में इस प्रकार का कीबोर्ड की जरूरत तो होती नहीं है, उसमें ऑटोमेटिक स्क्रीन पर कीबोर्ड खुल जाती है, तो उसे वर्चुअल या ऑनलाइन कीबोर्ड बोलते हैं। माउस, ये माउस है। पॉइंट एंड सेलेक्ट, ये वाली बटन पॉइंट करने के लिए बात है, ये वाली अंगुली इस पर रहती है तो ये पॉइंट करने के लिए होती है या सेलेक्ट करने के लिए होती है, ये पॉइंट करने के लिए या सेलेक्ट। क्लिक, इसी से क्लिक होता है, डबल क्लिक भी इसी से होता है, दो बार क्लिक करेंगे डबल क्लिक होगा। राइट क्लिक इससे होता है, ये वाली अंगुली इस पर रहती है तो राइट क्लिक इस पर होता है, मतलब ये दाहिने साइड में है इसलिए राइट बोलते हैं। ड्रैग एंड ड्रॉप, इसको पकड़ के किसी चीज़ पर ले जाएँगे माउस को और वहाँ से इसको दबा देंगे और पकड़ के हटाएँगे तो ड्रैग एंड ड्रॉप हो जाएगा, यानी कि एक जगह से दूसरी जगह चला जाएगा। ऑप्टिकल माउस या वायरलेस माउस, वायरलेस माउस जिसमें ब्लूटूथ के आधार पर चलता है, वाईफाई के आधार पर, उसमें वायर नहीं होता है। एक होता है ऑप्टिकल माउस जो प्रकाश के परावर्तन के सिद्धांत पर कार्य करता है। ये ट्रैक बॉल, इसका कार्य कैड और कैम में है। कैड का मतलब computer एडेड डिजाइन और कैम का मतलब computer एडेड मैन्युफैक्चरिंग। इसका कार्य ये भी माउस के जैसा होता है। माउस में क्या हो, माउस में ऐसे ऐसे माउस को हम लोग हिलाते हैं, इसमें हिलाना नहीं पड़ता, एक जगह स्थिर होता है। इसमें इस बाल को ही हिलाना, हाथ हिलाते हैं चारों तरफ बाल को। जॉयस्टिक, गेम खेलने तथा विमान पायलटों को प्रशिक्षण देने के लिए इसका कार्य होता है। ये गाड़ी के गियर की तरह होता है, इस तरह इधर इधर हम हम हिलाते रहते हैं। इसमें कई कीज भी होती है जो अलग अलग कार्य के लिए होती है।
लाइट पेन, ये पेन है जो वायरफुल है, ये भी एक लाइट पेन ही है जो वायरलेस है, पावरलेस है ये, लेकिन ये पावरफुल है, ये पावर वाली है, इसलिए इसमें वायर दिया है, वायर के से जोड़ कर ये काम करेगा, ये बिना पावर का भी काम करता है। टच स्क्रीन, इसमें इंफ्रारेड बीम होती है। टच स्क्रीन आप देखे होंगे, आपके मोबाइल भी टच स्क्रीन टच स्क्रीन ही होता है। तो टच स्क्रीन में क्या होता है, इंफ्रारेड किरणें निकलती है उसमें से, और इंफ्रारेड के आप जानते होंगे हमारा आँख जो है केवल दृश्य प्रकाश को देख सकता है, विजिबल लाइट को देख सकता है, इंफ्रारेड को नहीं देख सकता है हमारा आँख, और इन, इसलिए इंफ्रारेड हमें दिखाई नहीं देती, वो किरणें निकलती जरूर है लेकिन हमें दिखाई नहीं देती है। उसमें क्या होता है, जब हम अंगुली वहाँ पर ले जाते हैं, उसके करीब ले जाते हैं, बिल्कुल अंगुली अथवा कोई भी चीज़ ले जाते हैं, तो वो रेज जो होता है उस चीज़ से टकरा कर परावर्तित हो जाती है, फिर वहाँ चली जाती है। और रिफ्लेक्ट जब परावर्तित होकर वहाँ जाती है तो सेंसर समझ जाता है कि यहीं पे टच करना है, तो वहाँ टच कर देता है। इस आधार पर कार्य करता है टच स्क्रीन। बायोमेट्रिक सेंसर, इसे तो आप जानते हैं, अंगूठा लगाने के लिए जरूरत पड़ती है इसकी, बायोमेट्रिक सेंसर। ये माइक्रोफोन को भी जानते हैं, ये सब इनपुट डिवाइस के उदाहरण हैं, सब इनपुट डिवाइस हैं। ये माइक्रोफोन आप जानते हैं, ये भी एक माइक्रोफोन ही है जो यही काम कर रहा है, बस सब देखने में अलग है लेकिन काम वही एक ही है। साउंड कार्ड, किसी आवाज़ को डिजिटल सिग्नल में बदलने हेतु, अब हम बोलेंगे तो computer इस चीज़ को समझ तो नहीं पाएगा, तो जब हम बोलेंगे तो उसे डिजिटल सिग्नल में पहले बदला जाएगा। ये माइक क्या करेगा, डिजिटल सिग्नल में से माइक जो है, ये माइक लगा है, आगे एडेप्टर लगा है, माइक एडेप्टर को भेजेगा, एडेप्टर डिजिटल सिग्नल बदल देगा और डिजिटल सिग्नल बदल के computer को भेज देगा, तब computer समझ जाएगा। तो इसीलिए साउंड कार्ड का प्रयोग होता है, एडाप्टर में साउंड कार्ड ही लगा होगा। स्पीच रिकग्निशन, ये स्पीच रिकग्निशन आपके गूगल में मिल जाएगा, गूगल को टच करेंगे, बोलने वाला आएगा उसको टच कर देंगे, उसके बाद बोलते रहिए वो लिखता रहेगा। हेलो हेलो एलेक्सा क्या हाल है, आप कुछ भी बोलें तो समझेगा, लिखेगा। Video कैमरा और डिजिटल कैमरा इनपुट डिवाइस है, जैसे सामने Video लगा है जो Video कैप्चर कर रहा है और computer का भेज रहा है और आप देखेंगे तो इस प्रकार से Video कैमरा और डिजिटल कैमरा होता है। Video कैमरा का मुख्य उद्देश्य Video रिकॉर्डिंग करना है और डिजिटल कैमरा का मुख्य उद्देश्य फोटो कैप्चर करना है। हालांकि फोटो कैप्चर इससे भी हो जाता है, Video इसका मुख्य उद्देश्य Video रिकॉर्डिंग करना है, फिर भी इससे फोटो कैप्चर होता है। इसका मुख्य उद्देश्य फोटो कैप्चर करना है, फिर भी इससे Video रिकॉर्डिंग होती है। दोनों कार्य दोनों से होते हैं, लेकिन ये किस पर्पज से होता है, Video रिकॉर्डिंग के पर्पज से, यानी कि Video रिकॉर्डिंग के पर्पज से ये होता है, और ये डिजिटल कैमरा जो होता है फोटो के पर्पज से होता है। स्कैनर, कोई पेपर पर कोई डॉक्यूमेंट्स है और उस डॉक्यूमेंट्स को computer में डालना है तो कैसे डालेंगे, यहाँ पर रखेंगे पेपर को, इसको ऑन, इसको दबाएंगे, उसके बाद ऑन करेंगे इसको और ये स्कैन कर लेगा, स्कैन करके computer में भेज देगा। यानी कि स्कैनर है, जानते होंगे आप, अधिकांश प्रिंटर में लगा होता है, कभी कभी अलग भी होता है, कभी कभी प्रिंटर और ये दोनों एक साथ भी होते हैं।
इसको तो खूब अच्छी तरह जानते होंगे Q R code, quick response. Q R का मतलब होता है क्विक रिस्पांस। रिस्पांस या किसी वेबसाइट से किसी व्यक्ति के खाते तक डायरेक्ट पहुंचता है। आजकल हर दुकानों में लगा होगा। इसके लिए रीडर की नहीं बल्कि एप्लीकेशन की जरूरत होती है। अगर रीडर की जरूरत होती तो कहाँ कहाँ रीडर लेके घूमते, पता चला कि मोबाइल भी लिए हैं दूसरे पैकेट में रीडर भी लिए हैं ताकि कोई आए तो वहाँ पर एप्लीकेशन वहाँ पर खींच कर उसको पेमेंट कर पाएँ, या दुकान पर रीडर के रखा हो। तो इसके लिए ज़रूरत नहीं पड़ती, इसीलिए ये सबसे आसान है, हर जगह होता है, क्योंकि इसके लिए कुछ ज़रूरत नहीं पड़ती है, एप्लीकेशन की केवल ज़रूरत पड़ती है। एप्लीकेशन आपके मोबाइल में होता है और वहाँ से ये स्कैन करके खाते तक पहुँचता है, पैसा ट्रांसफ़र कर देता है। ओ सी आर, ओ सी आर का मतलब होता है optical character reader, optical character reader, ये ओ सी आर है, ओ सी आर रीडर है। O C R optical character recognition बोले या ओ सी ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर बोले, दोनों चलेगा। ये एक प्रकार से लिखा रहता है, एक प्रकार से लिखा रहता है और लिखा हुआ जब ये जाता है वहाँ पर तो वहाँ पर बीम छोड़ता है, अल्ट्रावायलेट रेज भेजता है, और रेज जहाँ पर काला से लिखा रहता है वहाँ पर रेज ऑब्जर्व हो जाती है। आप जानते हैं काला चीज़, काला सरफेस रेज को ऑब्जर्व कर लेता है और व्हाइट सरफेस नहीं ऑब्जर्व करता है, तो व्हाइट सरफेस से तो वापस चली जाती है, जबकि काला सरफेस से ऑब्जर्व कर लेती है। तो यहाँ पर इसमें जो सेंसर लगाता होता है पकड़ लेता है कि किस प्रकार से ऑब्जर्व हो रहा है, तो वहाँ क्या लिखा है। इसी प्रकार से ओ एम आर होता है optical mark reader. Optical mark वो भी यही होता है, जब रेज भेजेगा तो जहाँ पर ब्लैक होगा वहाँ पर ऑब्जर्व कर लिया जाएगा रेज, और जहाँ पर ब्लैक नहीं होगा तो वह व्हाइट होगा, और वह वहाँ पर व्हाइट होगा तो रिफ्लेक्ट हो जाएगी रेज, तो सेंसर समझ जाएगा कि यहाँ पर ऑब्जर्व हो रही है, तो ये वाला ऑप्शन सही लगाया है इसने, तो आप उसको पढ़कर जांच देगा। इसीलिए जब एग्जाम में जाएंगे तो वहाँ कहा जाता है कि आप ब्लैक अथवा ब्लू बॉल पॉइंट पेन का ही प्रयोग करें, अन्य किसी कलर का प्रयोग ना करें, क्योंकि अन्य कोई कलर उतना ऑब्जर्व नहीं कर पाएगा। ऑब्जर्व कौन करेगा? जो ब्लैक होगा सबसे ज़्यादा ऑब्जर्व वही करेगा, और उसे थोड़ा सा कम ब्लू कर लेगा। P C R bar code reader, bar code reader, P C R, bar code इसे देखते होंगे, कोई भी सामान लेंगे तो उसमें बार कोड ये लगा रहता है। और सुपर मार्केट में जाएंगे, दुकानें पर, सुपर मार्केट के दुकान में जाएंगे तो ये रखे रहते हैं, बार कोड रीडर है, इस पर कैच करें, इसे इस पर कैच करेंगे, रीड करेंगे इसको तो ये रीड कर लेगा, और रीड कर लेगा तो उसका प्राइस क्या है, उसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट क्या है, उसकी एक्सपायरिंग डेट क्या है, सब कुछ इसमें दिखा देगा, उसका प्राइस कितना, सब कुछ। पीसीआर होता है punch card reader. Punch card हमने दिखाया, उस पंच कार्ड को रीड करने के लिए एक पीसीआर होता है।
एक होता है M I C R, magnetic ink character reader, M I C R. ये बैंकों के चेकबुक के नीचे विशेष प्रकार के अक्षर होते हैं। आप ये बैंक का चेकबुक देखे होंगे तो इस प्रकार का लिखा हुआ भी देखे होंगे, नीचे लिखा रहता है चेकबुक के नीचे। अब ये क्या होता है, एक विशेष प्रकार की स्याही से लिखा, सामान्य स्याही से ही नहीं लिखा रहता है, एक विशेष प्रकार की स्याही से लिखा रहता है जिसमें मैग्नेट का लक्षण, मैग्नेट का गुण होता है, यानी कि वो स्याही कैसी होती है, मैग्नेटिक इंक होती है। तो मैग्नेटिक इंक से लिखा रहता है और मैग्नेटिक इंक के करेक्टर को जो रीड करता है उसे मैग्नेटिक इंक करेक्टर रीडर कहते हैं, एम आई सी आर बोलते हैं। ये एम आई सी आर है, इसे रीड कर लेता है। E C R, electronic card reader, जो क्रेडिट कार्ड अथवा डेबिट कार्ड को स्कैन करके उसमें उसमें से पैसे काटने के लिए जो रीडर होता है, यानी कि पैसे भेजने के लिए, पैसे कटाने के लिए दुकानों पर जो भर रखा रहता है, वो इसे ई सी आर कहते हैं, इलेक्ट्रॉनिक कार्ड रीडर बोलते हैं, E C R. Printer, printer हमने बताया दो प्रकार का होता है, एक इम्पैक्ट प्रिंटर, एक non impact printer. Impact printer क्या करता है, कागज के संपर्क में जाकर तब प्रिंट करता है, और नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर क्या करता है, कागज के संपर्क में जाने की जरूरत नहीं है, दूर से ही प्रिंट कर देता है कागज को। इम्पैक्ट प्रिंटर दो प्रकार का होता है, करेक्टर प्रिंटर और लाइन प्रिंटर। करेक्टर प्रिंटर एक बार में एक करेक्टर को प्रिंट करेगा और लाइन प्रिंटर एक बार में एक लाइन को प्रिंट कर देगा। करेक्टर प्रिंटर के उदाहरण है डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर और डेजी व्हील प्रिंटर्स। और लाइन प्रिंटर्स एक बार में एक लाइन को प्रिंट करेगा, जैसे चेन प्रिंटर्स, ड्रम प्रिंटर्स इसके उदाहरण है। नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर, इसको कागज को टच करने की जरूरत नहीं पड़ती है, दूर से ही प्रिंट कर देता है। ये दो प्रकार का होता है, एक इंक जेट प्रिंटर, एक laser jet printer. Ink jet printer में इंक की टैंक भरी लगी रहती है, प्रिंटर के अंदर अथवा बाहर इंक की टैंक लगी रहती है, उसमें इंक भरी रहती है। जैसे thermal printer ink jet printer का उदाहरण है। लेजर जेट में लेजर जेट में उसमें इंक नहीं भरी रहती है, उसमें टोनर का प्रयोग होता है। टोनर का मतलब कि पाउडर के रूप में इंक का प्रयोग होता है, उसमें स्याही की पाउडर, उसमें इंक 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 का टैंक नहीं रहता। जैसे इंक जेट में होता है इंक का टैंक, उस प्रकार से लेजर जेट में इंक का टैंक नहीं होता है। इसमें इंक रहती है लेकिन वो पाउडर के रूप में रहती है, उसको टोनर बोलते हैं। तो इसमें टोनर का प्रयोग होता है लेजर जेट में। इसके उदाहरण है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक प्रिंटर्स और इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रिंटर्स, इसके उदाहरण है लेजर जेट के। आप ये देख सकते हैं, ये सब प्रिंटर है, प्रिंटर के अलग अलग रूप हैं। ये आप देख सकते हैं इंक जेट है और ये लेजर जेट है।
करेक्टर करेक्टर प्रिंटर की गति होती है सीपीएस, सी मतलब करेक्टर, पी मतलब पर सेकेंड, करेक्टर पर सेकेंड यानी कि सीपीएस। करेक्टर प्रिंटर की गति सीपीएस में नापी जाती है। लाइन प्रिंटर जो एक बार में एक लाइन प्रिंट करता है उसकी गति सीपी एलपीएम में नापा जाता है, मतलब लाइन पर मिनट। एलपीएम का मतलब है लाइन पर मिनट। अब पेज प्रिंटर की गति पीपीएम में आ जाती है, यानी कि पेज पर मिनट, एक मिनट में कितना पेज। प्लाटर, प्रिंटर का ही एक पापा है प्लाटर, प्रिंटर का पापा प्लाटर है, यानी कि जो बहुत बड़े नक्शे, बहुत बड़े फ्लैक्स बैनर इत्यादि प्रचार के लिए जो बड़े बड़े फ्लैक्स बैनर छप छपते हैं, उनको छापने के लिए, उनको प्रिंट करने के लिए एक बड़ा सा प्रिंट, बहुत बड़ा प्रिंटर होता है जो एक बहुत बड़े हॉल में रूम में रहता है, उस प्रिंटर को बोलते हैं प्लाटर। बड़े प्रिंटर को प्लाटर बोलते हैं। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं एक बड़ा सा बैनर छप रहा है ये, तो इसमें प्लाटर है। ये अधिकांशतः इंकजेट प्रकार का होता है प्लाटर। ये बड़े नक्शे, बैनर, फ्लैक्स इत्यादि बनाने में प्रयुक्त होती है। इसकी गुणवत्ता सबसे अच्छी होती है, प्लाटर गुणवत्ता सबसे अच्छी होती है। हेडफोन, स्पीकर, हेडफोन आप देखते हैं, स्पीकर भी आप देखते हैं, आपको पता ही है ये क्या है। दोनों आप computer से आवाज़ लेकर बाहर फेंकते हैं हमको सुनाने के लिए, तो आउटपुट डिवाइस कहलाएंगे। इसका पापा ये है। मॉनिटर या वीडीयू, वीडीयू मतलब विजुअल डिस्प्ले यूनिट, वीडीयू कहते मॉनिटर को वीडीयू बोलते हैं, वीडीयू का मतलब है वीडियो डिस्प्ले यूनिट। मॉनिटर पर कुल पिक्सलों की संख्या रेजुलेशन कहलाती है। रेजुलेशन का मतलब होता है आप मॉनिटर को बहुत ध्यान से देखेंगे तो इसमें इस प्रकार से बहुत सारी लाइनें और इस प्रकार से बहुत सारी लाइनें ये सब होती हैं और एक कई खानों में बटा रहता है। करोड़ों अरबों की संख्या में ये खाने होते हैं, बहुत छोटे छोटे, ध्यान से देखेंगे तो पता चलता है। तो इन्हीं को पिक्सल कहते हैं और ये खाने जितने अधिक होंगे मॉनिटर उतना ही अच्छा कहलाएगा, अच्छा अधिक पिक्सल वाला कहलाएगा। Monitor, monochrome monitor, grey scale monitor और कलर मॉनिटर, तीन मार तीन मॉनिटर में बांटेंगे मॉनिटर को पहले, मोनोक्रोम, ग्रे स्केल और कलर मॉनिटर। मोनोक्रोम का मतलब इसमें ब्लैक और व्हाइट, ये सिर्फ ब्लैक और व्हाइट में प्रयोग होता है, या तो ब्लैक दिखाएगा या तो व्हाइट दिखाएगा, जैसे यहाँ पर दिखाया गया आपको ब्लैक एंड व्हाइट में। ग्रे स्केल में ये पुराना मॉनिटर है, अब नहीं चलते। ग्रे स्केल मॉनिटर में क्या होगा, ये भी ब्लैक एंड व्हाइट ही दिखाता है, लेकिन ये ब्लैक को कहीं अधिक कर देता है, कहीं कम कर देता है, कहीं काला को अधिक कर देता है, कहीं कम कर देता है, तो इस प्रकार से कुछ प्रतिबिंब बनाने का प्रयास करता है, जैसे ये आप देख सकते हैं।
ग्रे स्केल कहलाएगा, क्योंकि ब्लैक को कम करेगा अथवा व्हाइट को थोड़ा सा कम करेगा तो ग्रे में बदल जाएगा, तो इसे ग्रे स्केल इसलिए बोलते हैं। यहाँ पर कम अधिक नहीं करता है। इसके बाद कलर मॉनिटर का तो मतलब अलग ही है, इसमें कलरफुल दिखाएगा। इसमें होते हैं C R T, cathode ray tube, L C D, liquid crystal display, L E D, light emitting diode, T F T L E D मतलब थिन फिल्म ट्रांजिस्टर, टी एफ टी का मतलब है थिन फिल्म ट्रांजिस्टर, और एल ई डी का मतलब यहाँ से जानते ही हैं लाइट एमिटेड डायोड। ओ एल ई डी मतलब ऑर्गेनिक L E D, three D monitor यानी कि थ्री डायमेंशनल मॉनिटर। तो इस प्रकार के होते हैं कलर मॉनिटर। ये सी आर टी है जो पहले कम पहले computer में अथवा टीवी जो होता थी, बड़ा डब्बे वाली टीवी, वो क्या होता था, उसका स्क्रीन देखेंगे तो इस प्रकार से, इस प्रकार से कर्व प्रकार का होता था, इस प्रकार से कर्व प्रकार का उसकी स्क्रीन होती थी, तो इसीलिए इसे सी आर टी बोलते हैं, कैथोड रे ट्यूब्स। इसमें कैथोड रे का प्रयोग होता था। यह एल सी डी जो पहले टीवी आती थी या मोबाइल आता था या अभी भी आता है, तो इसमें आप ऐसे नाखून से ऐसे दबाएंगे, कहीं थोड़ी थोड़ा ज़्यादा दबाएंगे, इतना ज़्यादा दबाएंगे टूट जाए, लेकिन थोड़ा सा दबाएंगे तो वहाँ आपको लिक्विड दिखेगा, पानी जैसा दिखेगा, तो वो लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले कहलाता है। लिक्विड के आधार पर उसको चलाया जाता है, तो लिक्विड क्रिस्टल। उसके बाद एलईडी है, ये ये सब एलईडी के फॉर्म है। ये ओ एलईडी है, ऑर्गेनिक एलईडी। ओ एलईडी में क्या है, उसको कर्व के रूप में बदला जा सकता है, उसको एक तरह से एक जगह से दूसरी जगह मतलब मोड़ा जा सकता है, कागज़ के जैसे, इसके जैसे कागज़ को मोड़ते हैं ना, तो उसी प्रकार से इसको मोड़ देते हैं फिर भी दिखाएगा वो, तो ओ एल ई डी होता है। ये थ्री डी मॉनिटर है, थ्री डी का मतलब थ्री डायम थ्री डायमेंशनल, तो थ्री डायमेंशन में दे दिखाएगा। सबसे अच्छा यही दिखाता है, थ्री डायमेंशन मतलब लगता है कि बिल्कुल रियल है। प्रोजेक्टर, एक किसी छवि को, किसी चीज़ को प्रोजेक्ट करता है दीवार पर अथवा किसी पर्दे पर, ये प्रोजेक्टर है, इसको आप देखे होंगे। पहले इसी के द्वारा बारात में फिल्म चलती थी और फिल्म देखने सभी बाराती जाते थे। Computer, computer हमने बताया था computer में हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर पढ़ना है। हार्डवेयर में बताया था हमने परिधि हार्डवेयर और केंद्रीय हार्डवेयर पढ़ना है। सॉफ्टवेयर में सिस्टम सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर पढ़ना है। तो अभी तो हार्डवेयर पढ़ रहे हैं, हार्डवेयर पढ़ रहे हैं, हार्डवेयर में परिधि हार्डवेयर का हम पढ़ चुके हैं, इनपुट डिवाइस आउटपुट डिवाइस में बांटकर, और केंद्रीय हार्डवेयर को पढ़ते हैं। तो केंद्रीय हार्डवेयर, कैबिनेट हार्डवेयर, केंद्रीय हार्डवेयर का मतलब कि जिस चीज़ से computer बना होता है, जिन हार्डवेयर से मिलकर computer बना होता है उसे केंद्रीय हार्डवेयर बोलते हैं। जैसे cabinet, S M P S, S M P S का मतलब होता है स्विच्ड मोड पावर सप्लाई, ये इसे पी एस यू भी बोलते हैं। पी एस यू का मतलब पावर सप्लाई यूनिट। जैसे वी डी यू बोले थे, वीडियो डिस्प्ले यूनिट मॉनिटर को, उसी प्रकार से इसे पी सी यू बोलेंगे, पावर सप्लाई यूनिट।
मदरबोर्ड होता है, प्रोसेसर होता है जिसे सीपीयू बोलते हैं, सीपीयू का मतलब कंट्रोल प्रोसेसिंग यूनिट। रोम होता है रीड ओनली मेमोरी, रैम होता है random access memory, graphics card होता है जिसे वीडीसी बोलते हैं, वीडीसी का मतलब video display card. एसएसडी होता है सॉलिड स्टेट ड्राइव, एचडीडी होता है hard disk drive, CD DVD drive होता है, सीमोस बैटरी होती है और साउंड कार्ड होता है, इत्यादि सब होते हैं। सबको देखते हैं बारी बारी से। ये कैबिनेट है। जिस चीज़ को आप सामान्य रूप में सीपीयू बोलते हैं वो सीपीयू नहीं होता है। इसको आप सामान्य भाषा में सीपीयू बोलते हैं लेकिन सीपीयू नहीं है। सीपीयू इसके अंदर छोटा सा होता है, इतना छोटा सा होता है, मदरबोर्ड पर जो लगा रहा था, इसे हम कैबिनेट बोलते हैं। आगे से देखने पर ऐसा दिखेगा कुछ, पीछे से देखने पर कुछ ऐसा दिखेगा, इस प्रकार से कुछ दिखेगा। जरूरी नहीं है कि ऐसा ही हो, बदला जा सकता, बदला कर बदल कर रूप आ सकता है, लेकिन लगभग ऐसा दिखता है। कैबिनेट है ये। इसी के अंदर, इस कैबिनेट के अंदर ही सब कुछ फिट रहता है। इसी के अंदर पीएसयू भी होता है, एसएमपीएस होता है। एसएमपीएस का मतलब कि स्विच्ड मोड पावर सप्लाई, या पीएसयू का मतलब पावर सप्लाई यूनिट। तो ये क्या करेगा, पावर सप्लाई देगा। यहाँ से हम इसको अपने घर की बिजली देंगे 220 वाट वोल्ट की, और यहाँ से ऑन करेंगे तो ये इसमें जाकर पावर सप्लाई देगा। ये इसमें 24 वोल्ट कहीं देगा, कहीं 12 वोल्ट, कहीं 5 वोल्ट, अलग अलग जगह पर अलग अलग वोल्ट देगा। ये इसके लिए कूलिंग के लिए फैन है। या 220 वोल्ट एसी को 5 वोल्ट डीसी अथवा 12 वोल्ट डीसी में बदलता है, यानी कि एसी को डीसी में बदलता है और वोल्ट में भी अंतर करता है। यह computer को उच्च तथा निम्न वोल्टेज की गड़बड़ियों से बचाता भी है। Types of S M P S. S M P S दो प्रकार का होता है मुख्य रूप से, नॉन आइसोलेटेड एसएमपीएस और isolated S M P S. Non isolated S M P S में होता है बक बूस्ट और बक बूस्ट, बक बूस्ट और बक बूस्ट। आइसोलेटेड में होता है फ्लाई बैक और फॉरवर्ड। आपसे सिर्फ यही क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये किस प्रकार का एसएमपीएस है, तो नॉन आइसोलेटेड प्रकार का होता है। बक बूस्ट नॉन आइसोलेटेड प्रकार का होता है, फ्लाई बैक आइसोलेटेड प्रकार का होता है और फॉरवर्ड भी आइसोलेटेड प्रकार का होता है। इसके बारे में आगे नहीं पढ़ेंगे हम लोग क्योंकि उतनी जरूरत है नहीं। मदरबोर्ड, मदरबोर्ड ये आपको मदरबोर्ड दिख रहा है। सिस्टम यूनिट के सभी उपकरण मदरबोर्ड से ही जुड़ते हैं, जो कुछ भी जुड़ता है मदरबोर्ड से ही जुड़ता है। और इसी पर ये प्रोसेसर यहाँ पर लगा रहता है। प्रोसेसर लगाने का स्थान ये है। सीमोस बैटरी, ये एक प्रकार की बैटरी होती है। दरअसल computer लैपटॉप तो है तो उसमें बैटरी लगी है, लेकिन computer जो होता है पीसी होता है उसमें बैटरी तो लगी नहीं रहती है, तो वो लाइट से चलता है, बिजली से चलता है। और बिजली अगर चली जाए तो computer में फिर बिजली चली जाएगी तो फिर टाइम और डेट को कैसे स्टोर करके रखेगा, तो टाइम और डेट को स्टोर करने के लिए सीमोस बैटरी लगाई जाती है। यहाँ पर ये सीमोस बैटरी लगी हुई है। बस इसका काम टाइम और डेट को स्टोर करना है और कुछ नहीं है। अगर ये नहीं रहेगा तो computer जब बंद होगा तो टाइम डेट कुछ और दिखाने लगेगा। फिर।
प्रोसेसर, जिसे सीपीयू बोलते हैं, कंट्रोल प्रोसेसिंग यूनिट, ये प्रोसेसर है। ये आगे से देखने पर ऐसा दिखेगा और पीछे से देखने पर ऐसा दिखेगा। ये इंटेल का प्रोसेसर है। प्रोसेसर दो प्रकार का होता है, एक होता है एलजीए सॉकेट, एक होता है पीजीए सॉकेट। एलजीए सॉकेट का मतलब कि जिसमें पिनें जो होती है इसमें नहीं होती है, पिनों का अभाव होता है, तो इसमें नहीं होगी तो कहाँ होगी, मदरबोर्ड पर होगी। ये मदरबोर्ड पर ही लगा रहता है प्रोसेसर ना, तो पिनें इसमें नहीं है तो फिर मदरबोर्ड पर होगी। और पीजीए सॉकेट में क्या होता है, पिनें होती है, पी लिखा है मतलब पिनें होती हैं इसमें, तो इसमें प्रोसेसर में पिनें होती हैं, इसका मतलब कि मदरबोर्ड में पिनें तब नहीं होगी। तो इसलिए हर मदरबोर्ड पर हर प्रोसेसर नहीं लग सकता है, उसका सॉकेट भी अलग अलग प्रकार का होता है। और अधिकांश चलने वाला प्रोसेसर होता है एलजीए सॉकेट होता है, क्योंकि इसमें पिनें नहीं होती हैं और पिनें मदरबोर्ड पर लगी रहती हैं, तो एलजीए सॉकेट अधिकांशतः चलता है, लेकिन ये भी होता है। बाइनरी बिट स्ट्रिंग क्या होता है, हमने अभी पढ़ा था कि बत्तीस बिट चौंसठ बिट का computer, तो बिट का क्या अर्थ है अभी देखते हैं। बत्तीस बिट पर देखिए ये बिट है, वन बिट लेना है तो क्या लेंगे, computer जीरो और वन को बाइनरी सिस्टम को समझता है और कुछ तो समझता नहीं है, तो जीरो अथवा वन को समझता है, तो वन ले सकते हैं अथवा जीरो ले सकते हैं अथवा वन ले सकते हैं, यानी कि दो विकल्प हमें मिले तो दो बाइट कहलाया। दो बिट्स लेने हैं तो जीरो जीरो ले लीजिए, ले सकते हैं, जीरो वन ले सकते हैं, वन जीरो ले सकते हैं, वन वन ले सकते हैं, यानी कि चार विकल्प हमें मिले तो ये चार बाइट कहलाया। तीन बिट्स लेनी है अगर तो ट्रिपल जीरो ले लें, जीरो जीरो वन ले लें, जीरो वन जीरो ले लें, वन जीरो जीरो ले लें, वन जीरो वन ले लें, वन वन जीरो ले लें या वन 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 ले लें, ट्रिपल वन। तो इस प्रकार से हमें आठ विकल्प मिले तो आठ बाइट कहलाया। उसी प्रकार से चार बिट्स लेंगे तो इस प्रकार से बनेगा तो सोलह बाइट कहलाएगा। पाँच बिट लेंगे तो इस प्रकार से बनेगा, बत्तीस मिलेगा इसमें तो बत्तीस बाइट कहलाएगा। उसी प्रकार से आगे बढ़ते जाएंगे, six bit, seven bit, eight bit, इसी प्रकार से बत्तीस बिट जब आएगा तो बत्तीस बिट को बाइट में बदलेंगे। इसी प्रकार से जब बाइट में हम बदलेंगे तो इतना बाइट हो जाएगा, बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो बाइट बहुत ज़्यादा होगा तो किलो बाइट में तब बदलते हैं तो इतना किलो बाइट हो जाएगा। तो फिर ये भी ज़्यादा है तो मेगा बाइट में बदलते हैं एमबी में, तो दस चार चार हज़ार छियानवे एम बी हो जाएगा। ये भी ज़्यादा है तो जीबी में बदल लेते हैं इसको, तो चार जी बी हो जाएगा। तो चार जी बी, यहाँ से क्या मिला हमें, चार जी बी मिला। यानी कि बत्तीस बिट के प्रोसेसर में चार जी बी तक का वो रोम लग सकता है, रैम लग सकता है। यानी बत्तीस बिट के प्रोसेसर में मैक्सिमम अधिक से अधिक चार जी बी तक का रैम लग सकता है।
इसी प्रकार बत्तीस बिट के बाद तैंतीस बिट, चौंतीस बिट, पैंतीस, छत्तीस, इसी प्रकार से इसी प्रकार से निकालेंगे तो चौंसठ बिट आएगा। जब चौंसठ बिट आएगा तो चौंसठ बिट पर वो बाइट में जब बदलेंगे तो बाइट में बहुत ज़्यादा संख्या हो जाएगी, फिर किलो बाइट में बदलेंगे, फिर मेगा बाइट में, फिर जीबी में बदलेंगे, तो इस प्रकार से इतना जीबी होगा। जीबी को फिर टीबी में बदलेंगे, इतना टीबी होगा, फिर से पीबी में बदलेंगे, इतना पीबी हो जाएगा, फिर ये भी ज़्यादा ईबी में बदलेंगे तो इसे सोलह ईबी हो जाएगा। यानी कि बहुत ज़्यादा संख्या है, बहुत बड़ी संख्या है ना। तो इसलिए चौंसठ बिट के प्रोसेसर में आप जितना चाहें उतना रैम लगा लीजिए। देख रहे हैं इतना बहुत ज़्यादा है ये भी, तो आप जितना चाहिए उतना रैम लगा लीजिए, सब सपोर्ट करेगा चौंसठ बिट के प्रोसेसर में। तो यही होता है बत्तीस बिट और चौंसठ बिट का मतलब। पिछले जो कम, पहले जो computer आते थे बत्तीस बिट के आते थे, जिसमें चार जी बी से अधिक रैम लगा नहीं सकते थे, चार जी बी काफ़ी होता था। अब चार जी बी काफ़ी नहीं रहा, इसलिए आजकल जो computer आते हैं चौंसठ बिट के computer आते हैं, उसमें चाहे आप जितना रैम लगा लगाना चाहें लगा सकते हैं। सीपीयू की श्रेणियाँ, फर्स्ट श्रेणी में अस्सी दो सौ छियासी, अस्सी तीन सौ छियासी, अस्सी चार सौ छियासी इस प्रकार के फर्स्ट श्रेणियाँ चली। सेकेंड श्रेणी में P one, P two, P three, P four. Third श्रेणी में dual core, quad core, octa core, hexa core इस प्रकार से। चतुर्थ श्रेणी में I three, I five, I five, I seven, I nine इस प्रकार से। तो ये सीपीयू की श्रेणियाँ है, computer की श्रेणियाँ नहीं है। computer की श्रेणी जो पढ़े थे पीछे वो अलग चीज़ है। Intel I three, I five, I seven, I nine इस प्रकार का श्रेणी देता है। ए एम डी जो है A four, A six, A eight, A A ten इस प्रकार का श्रेणी देता है, क्योंकि प्रोसेसर बनाने वाली सबसे प्रमुख कंपनी इंटेल है, दूसरे नंबर पे ए एम डी है। सीपीयू मतलब सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, इसके तीन भाग होते हैं, एक होता है सी यू, एक ए एल यू और एक रजिस्टर। सी यू का मतलब होता है कंट्रोल यूनिट, एल यू का मतलब होता है अरिथमेटिक एंड लॉजिक यूनिट, और रजिस्टर का मतलब रजिस्टर। रजिस्टर एक प्रकार की मेमोरी होती है। सी यू मतलब कंट्रोल यूनिट, ये क्या करेगा, ये प्रोसेसर का ऐसा भाग है जो computer को कंट्रोल करता है। एल यू का मतलब अरिथमेटिक एंड लॉजिक यूनिट, ये प्रोसेसर का ऐसा भाग है जो computer में अरिथमेटिक यानी कि अंकगणितीय और लॉजिक यूनिट तार्किक शक्तियाँ प्रदान करता है प्रोसेसर को। रजिस्टर क्या है, छोटी सी मेमोरी है जो इसके इसके लिए यानी केवल सीपीयू के लिए और किसी के लिए नहीं, केवल सीपीयू के लिए कार्य करते समय थोड़ी सी मेमोरी की आवश्यकता उपलब्ध कराता है, क्योंकि उस समय बहुत ज़्यादा बहुत तेज़ से गणनाएं होती है, तो बहुत तेज़ से होती है तो बहुत तेज़ मेमोरी भी चाहिए, तो रजिस्टर बहुत तेज़ मेमोरी होती है जो इंटरनल होती है, सीपीयू के अंदर ही होती है, बाहर नहीं होती है। विश्व में सर्वाधिक सीपीयू निर्माण करने वाली कंपनी इंटेल है। इंटेल के कोई सीपीयू देखेंगे तो सब उस पर इसी प्रकार इस प्रकार से लिखा रहता है, Intel core I seven six double zero K इस प्रकार से लिखा रहता है उस पर। इसका मतलब इंटेल का मतलब है किस कंपनी ने उस प्रोसेसर को का निर्माण किया है, यानी कि इंटेल कंपनी ने निर्माण किया है तो इंटेल लिखा होगा।
ये कोर होता है, यानी कि किस कोर का है वो, यानी कोर आई सेवन लिखा है मतलब आई सेवन का ये कोर है, आई से आई सेवन जनरेशन है, कोर है सॉरी। ये उसके बाद सिक्स सेवन डबल जीरो लिखा है, मतलब ये सिक्स का मतलब है सिक्स जनरेशन का ये है। कोर क्या है, आई सेवन है, जनरेशन क्या है, सिक्स है। और ये दोनों जो है वो उसके लिए प्रोसेसर के लिए होते हैं, प्रोसेसर का अंक बताते हैं। जनरेशन पहला अंक जनरेशन बताता है। उसके बाद के है, सीरीज बताती है कि किस सीरीज का है, अलग अलग सीरीज के भी होते हैं प्रोसेसर, अलग अलग सीरीज के, के सीरीज के, एफ सीरीज के इत्यादि। तो के सीरीज का ज़्यादा अधिकांश चलता है, के सीरीज का प्रोसेसर अधिकांश चलता है सामान्य काम के लिए। और अगर ग्राफिक्स लगाना होता है तो एफ सीरीज का computer चल, एफ सीरीज का प्रोसेसर चलता है। एफ मतलब समझ लीजिए फालतू, फालतू का मतलब इसमें इनबिल्ट ग्राफिक्स नहीं होता है, ये बिना ग्राफिक्स का Video नहीं देख सकता है, Video और पिक्चर दिखाएगा ही नहीं बिना ग्राफिक्स के, इसलिए इसे फालतू होता है, एफ सीरीज का होता है ये। सी यू मतलब कंट्रोल यूनिट। हमने प्रोसेसर के तीन भाग देखे, C U, L U, register. तो सी यू मतलब कंट्रोल यूनिट, या computer के इनपुट आउट डिवाइस के साथ समन्वय करता है, या एल यू तथा रजिस्टर के साथ संचार करके संग्रहित प्रोग्राम या निर्देशों को पूरा करने हेतु computer के निर्देश देता है। कंट्रोल यानी कुल मिला जुला के यही computer को कंट्रोल करता है। एल यू मतलब अरिथमेटिक एंड लॉजिक यूनिट, ये सभी अंकगणितीय एवं तार्किक संचालन निष्पादित करता है, जैसे logic operation, arithmetic operation, comparison operation, ये सब ऑपरेशन जो है कि लॉजिक ढूंढेगा कौन बड़ा है, कौन छोटा है, कौन बराबर है, इस प्रकार का लॉजिक ऑपरेशन कहलाएगा। अरिथमेटिक अंक ऑपरेशन यानी कि अंकगणितीय गणनाएं करना अरिथमेटिक ऑपरेशन कहलाएगा। कंप्रे कंपेरिजन या ये, ये इससे बड़ा है कि इससे छोटा है कि ये बराबर है, इस प्रकार का कंपेरिजन ऑपरेशन कहलाता है। रजिस्टर, तीसरा रजिस्टर है, यानी कि इसमें प्रोसेसिंग के डेटा, निर्देश, पता और मध्यवर्ती परिणाम संग्रहित होते हैं। यानी कि जब डेटा भेजते हैं तो डेटा, निर्देश, पता इत्यादि जो मध्यवर्ती, यानी कि प्रोसेसिंग, मध्यवर्ती का मतलब प्रोसेसिंग करते समय, जब प्रोसेसर प्रोसेसिंग कर रहा है तो प्रोसेसिंग करते समय वो रजिस्टर में ही संग्रहित होते हैं। रोम, आप ये सामने देख सकते हैं रोम है, का मतलब होता है रीड ओनली मेमोरी। जो भी एप्लीकेशन हम इंस्टॉल करते हैं computer में अथवा मोबाइल में, वो रोम में ही इंस्टॉल होता है। इसका कार्य बूटिंग करना है। बूटिंग मतलब सिस्टम को ऑन करना या ऑफ करना, ये बूटिंग कहलाता है। इसमें BIOS, basic input output system लगा रहता है, सॉफ्टवेयर लगा रहता है जो अस्थायी रूप से स्टोर रहती है। अस्थायी रूप से स्टोर का मतलब कि ये computer को बंद करेंगे तो भी रहेगा, तो बायोस अस्थायी रूप से स्टोर रहती है। बायोस का मतलब बेसिक इनपुट आउटपुट सॉफ्टवेयर। जब computer को खोलेंगे तो computer जितने भी चीज जुड़े होते हैं सब में लाइट जलती है, यानी कि सबको चेक करता है। और चेक करता कौन करता है, बायोस ही करता है। इसे केवल पढ़ा जा सकता है। हमने बताया ये अस्थायी होता है रोम, तो इसे केवल पढ़ा जा सकता है, इसमें चेंज नहीं किया जा सकता है।
यह अस्थायी नॉन नॉन वोलेटाइल, वोलेटाइल मतलब क्षणभंगुर और नॉन वोलेटाइल मतलब क्षणभंगुर जो नहीं है, यानी कि अस्थायी जो है, तो यह अस्थायी होती है। रोम मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं। पी रोम, पी रोम मतलब प्रोग्रामेबल रोम, इसमें प्रोग्राम किया जा सकता है, लेकिन प्रोग्राम करने के लिए उसको निकालना पड़ेगा, निकाल को कंपनी को भेजना पड़ेगा, कंपनी प्रोग्राम करेगी। ईपी रोम, ईपी मतलब इरेजिबल प्रोग्रामेबल रोम, इसे प्रोग्राम किया जा सकता, इसे भी निकालना पड़ता है और निकाल कर इरेजिबल किया जा सकता है, यानी कि जो इसमें फिक्स किया गया है जो भी बायोस अथवा कुछ भी, तो उसको मिटाया जा सकता है, इरेज किया जा सकता है। लेकिन इरेज कैसे करेगा? अल्ट्रावायलेट पराबैंगनी किरणों की सहायता से इरेज किया जाता है। E E P ROM, E E P ROM मतलब electrically erasable programmable ROM. Electrically मतलब इलेक्ट्रिक से ही इसको प्रोग्राम किया जा सकता है, इलेक्ट्रिक के द्वारा ही उस, जो उसमें डाटा संग्रहित है उसको रेज किया जा सकता है, यानी कि उस हटाया जा सकता है, मिटाया जा सकता है इलेक्ट्रिक के द्वारा ही। सभी प्रकार के एप्लीकेशंस को डाउनलोड या इंस्टॉल करने पर वो रोम में ही सेव होता है। अभी मैंने बताया इस बात को। रोम का उपयोग PC, washing machine, digital watch, TV, video games, robots इत्यादि में हर जगह लगभग रोम का उपयोग होता है, क्योंकि इसमें कुछ ना कुछ सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होते ही हैं, तो रोम का उपयोग भले ही थोड़ा सा रोम का उपयोग होता है लेकिन होता है। इसमें सिस्टम सॉफ्टवेयर एवं फर्मवेयर को इंस्टॉल किया जाता है। फर्मवेयर मतलब जो सिस्टम को सुरक्षित रखने का कार्य करता है। रैम, रैंडम एक्सेस मेमोरी, ये रैम है आपके सामने, रैंडम एक्सेस मेमोरी। Computer की बूटिंग हो जाने के बाद सभी कार्य रैम में होते हैं। एक बार computer स्टार्ट हो गया तो जो कुछ भी कार्य करना है सीपीयू को, तो सीपीयू जो कुछ भी कार्य करेगा रैम के साथ कम्युनिकेट करके ही करेगा, वो रैम में ला ला कर करेगा। इसीलिए बोलते हैं कि जितनी रैम ज़्यादा होती है और खाली जितनी रैम होती है इस उतनी ही फास्ट computer तेज काम करता है। Computer को बंद करके खोलने पर रैम क्लियर हो जाती है, और computer को जब बंद करके खोलेंगे तो रैम क्लियर हो जाएगी। इसीलिए इसे वोलेटाइल क्षणभंगुर बोलते हैं, अस्थायी बोलते हैं। यह अस्थायी या वोलेटाइल मेमोरी है। बूटिंग हो जाने के बाद सीपीयू द्वारा किए जाने वाले प्रत्येक कार्य को रैम में आना अनिवार्य है। हमने बताया सीपीयू रैम के साथ कम्युनिकेट करके इसको ही कार्य करता है। रैम मुख्यतः दो प्रकार का होता है, एक होता है डी रैम और एक होता है एस रैम। डी रैम का मतलब डायनेमिक रैम इसको, और एस रैम का मतलब static RAM. Dynamic RAM, dynamic मतलब कि वो एक जगह स्थिर नहीं है, वो संचालित है। तो जब एक जगह स्थिर नहीं है तो इसे रिफ्रेश करने की आवश्यकता ही नहीं है। और ये स्टेटिक क्या है? स्टेटिक मतलब स्थिर, एक जगह पर स्थिर है। और जब एक जगह पर स्थिर है तो इसे रिफ्रेश की आवश्यकता होती है, यानी कि पिन चुभाने की आवश्यकता है। चल भाई क्यों बैठा है, आगे चल। और ये तो खुद ही चल रहा है तो इसे पिन चुभाने की जरूरत नहीं है।
कोई भी फ़ाइल खोलने पर एचडीडी या एसएसडी जो भी आप लगाएँ अपने computer में, हार्ड डिस्क ड्राइव लगाए हैं या सॉलिड स्टेट ड्राइव लगाए हैं, जो भी लगाए हैं या अथवा दोनों लगाए हैं, तो आकर रैम में खुलकर सीपीयू के साथ कम्युनिकेट करती है। हमने बताया अभी कि सीपीयू रैम के साथ ही कम्युनिकेट करता है कोई भी काम। Generation D D R one, D D R two, D D R three, D D R four, D D R five, इस प्रकार के जनरेशन है, रैम के जनरेशन है ये सब। सभी जनरेशन के स्लॉट अलग अलग होते हैं, यानी कि जो मदरबोर्ड में स्लॉट लगे रहते हैं रैम को लगाने के लिए, उसमें वो अलग अलग स्लॉट होते हैं, यानी कि जनरेशन के आधार पर होते हैं। जैसे डी डी आर वन में इस प्रकार के हैं जनरेशन, ये उसकी स्पीड यहाँ पर है। डी डी आर में वन में भी कई स्पीड के होंगे ना, डी डी आर टू में भी कई स्पीड के होंगे, ये स्पीड बताता है। इस प्रकार से सब में डी डी आर थ्री में, डी डी आर फोर में, सब में कई स्पीड के होते हैं। रैम स्टैंडर्ड, वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी, ये आपको याद नहीं करना है, लेकिन बस इतना जान लीजिए जैसे डी डी आर वन का रैम है दो दशमलव पाँच अथवा दो दशमलव छः वोल्ट अगर उस पर लिखा है तो मतलब D D R D D R one का रैम है फर्स्ट जनरेशन का। अगर वन पॉइंट टू वोल्टेज उसमें लिखा है तो मतलब D D R four, fourth generation का रैम है। वन पॉइंट वन लिखा है तो डी डी आर फाइव, इस प्रकार से इसकी फ्रिक्वेंसी इतनी होगी, इसकी फ्रिक्वेंसी इतनी, इस प्रकार से आपको याद नहीं करना, बस समझ लीजिए। रैम एक बार और प्रकार से बांटा जा सकता है रैम को, एक होता है सिंगल चैनल, एक ड्यूअल चैनल और एक क्वाड चैनल। सिंगल चैनल का मतलब कि आ, जाने और आने के लिए एक ही रास्ता है, यानी कि इनपुट देने के लिए computer का सीपीयू भेजने के लिए, यानी कि यहाँ पर अगर रैम लगा है, रैम और यहाँ पर सीपीयू लगा है, तो सीपीयू रैम के साथ ही कम्युनिकेट करेगा। तो जाने के लिए और आने के लिए अलग अलग रास्ते होंगे तो थोड़ा तेज काम होगा, और एक ही रास्ते पर सीपीयू से रैम में जाना भी है और रैम से सीपीयू में आना भी एक ही रास्ते पर, थोड़ा धीरे काम होगा। तो सिंगल चैनल का मतलब कि एक ही रास्ता है, जैसे यहाँ देख सकते हैं एक ही रास्ता है, ये रोड है, सिंगल वे है। एक बार अगर कोई कोई गाड़ी यहाँ से जा रही है इधर से तो आधा से अधिक जगह कब्जा हो जाएगा क्योंकि सिंगल रोड है। अब उधर से कोई गाड़ी आ रही है तो इस ये एक साइड में खड़ी होगी, फिर उधर से आएगी, चल भाई चल आगे बढ़ा, चल जा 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 जाए दे जाए दे जाए दे। <laughs> तो यहाँ पर क्या होता है, सिंगल है उसी प्रकार से, इसलिए ट्रैफिक बाधित होगा, सिंगल है तो इसीलिए यहाँ पर सिंगल चैनल अगर होगा तो धीरे काम करेगा। ड्यूअल चैनल होगा तो आने के जाने के लिए अलग अलग रास्ते दो मिल जाएंगे। जैसे ये है, जाने के लिए अलग रास्ता है, आने के लिए अलग रास्ता है, तो थोड़ा ट्रैफिक थोड़ा कम है होगा यहाँ पर, यानी कि ज़्यादा जा, जाम नहीं लगेगा, तेज काम होगा यहाँ पर, गाड़ियाँ तेज चलेगी। तो ड्यूअल चैनल में इसी प्रकार से होता है, सीपीयू और रैम के रैम में कम्युनिकेट कर, करने का चैनल है। और क्वाड चैनल में क्या होता है, क्वाड मतलब चार, तो इसमें चार चार होते हैं, जाने के लिए भी दो रास्ते हैं, आने के लिए भी दो रास्ते हैं, तो स्पीड में चलता है काफ़ी। इसी प्रकार से अक्टा चैनल भी होता है, आठ चैनल जिसमें हो गए, जाने के लिए चार, आने के लिए चार, तो इस प्रकार से और तेज चलेगा वो। ग्राफिक्स कार्ड या वीडीसी, वीडीसी का मतलब वीडियो डिस्प्ले कार्ड।
Video तथा चित्र मॉनिटर पर दिखाने के लिए कार्ड मदरबोर्ड पर लगाया जाता है। हमने बताया ये बीडीसी है, वीडियो डिस्प्ले कार्ड है, ग्राफिक्स कार्ड है। और <clears throat> अभी पीछे बताया था जब प्रोसेसर को बता रहे थे कि प्रोसेसर में एक एफ सीरीज का प्रोसेसर होता है और एफ मतलब फालतू होता है, वो वो बिना ग्राफिक्स कार्ड के वीडियो दिखाता ही नहीं है। बाकी सभी सीरीज में थोड़ा थोड़ा ये ग्राफिक्स इनबिल्ट रहता है तो इसलिए वो दिखा सकते हैं, लेकिन एफ सीरीज बिल्कुल नहीं दिखाता है। तो ये ग्राफिक्स कार्ड है, इसका कार्य क्या है? Video दिखाना, चित्र दिखाना इत्यादि, यानी कि डिस्प्ले का कार्य है। इसमें V G A, S V G A का प्रयोग होता है। ये V G A, S V G A यहाँ पर है, मतलब वो video graphics array, S V G A का मतलब सुपर वीडियो ग्राफिक्स एर्रे। इन दोनों को याद कर देंगे लेंगे। एफ सीरीज को छोड़कर सभी प्रोसेसर में आई जी पी यू मतलब इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स रहता है, थोड़ा बहुत लगा रहता है। इसलिए मैंने बताया कि एफ सीरीज को छोड़कर बाकी सब बिना ग्राफिक्स का भी वीडियो दिखा देंगे, फोटो दिखा देंगे, लेकिन एफ सीरीज का प्रोसेसर है तो बिना ग्राफिक्स का नहीं दिखाएगा वो। इसके पास स्वयं का रैम तथा प्रोसेसर होता है। इसके पास ग्राफिक्स कार्ड के पास स्वयं का रैम होता है, स्वयं का प्रोसेसर भी होता है। यानी कि प्रकार से ये भी एक छोटा सा computer ही होता है, computer के अंदर होता है लेकिन छोटा सा एक computer ही होता है, सब काम नहीं करता है, केवल वीडियो दिखाने यानी कि केवल डिस्प्ले का काम करता है, ये दिखाने का काम करता है। ग्राफिक्स कार्ड के प्रमुख घटक निम्न हैं: GPU, V RAM, V R M, cooler. Cooler का मतलब ये जो पंखा लगा है, इसके बारे में हमने बता चुका हूँ पीछे, ये प्रोसेसर का बात है। सीपीयू तथा जीपीयू में अंतर। सीपीयू कहाँ लगा होता है? Computer के मदरबोर्ड पर लगा होगा सीपीयू, कंट्रोल प्रोसेसिंग यूनिट, और जीपीयू अभी ग्राफिक्स कार्ड पढ़े उसके अंदर लगा होगा जीपीयू, उसका यूनिट। तो सीपीयू का मतलब कंट्रोल प्रोसेसिंग यूनिट, जीपीयू मतलब ग्राफिकल प्रोसेसिंग यूनिट, ग्राफिकल मतलब दिखाने वाला कार्य। सीपीयू यह एक जनरल पर्पज सॉफ्टवेयर है जो सभी तरह का कार्य कर सकता है। सीपीयू क्या करता है? सभी तरह का कार्य करता है, यानी computer का सब कार्य सीपीयू के द्वारा ही किया जाता है। जीपीयू यह एक स्पेशल पर्पज सॉफ्टवेयर है जो सिर्फ ग्राफिक्स विजुअल का ही को ही दिखाता है, विजुअल को ही देखता है, यानी कि ये सिर्फ दिखाने का कार्य करता है, वीडियो और फोटो इत्यादि को दिखाने का कार्य करता है जीपीयू, क्योंकि ग्राफिक्स कार्ड में होता है ना। सीपीयू में सीपीयू में कम कोर मिलते हैं जिससे पीसी की गति थोड़ी धीमी होती है, जबकि इसमें जीपीयू में कोर अधिक कई गुना कोर मिलते हैं, इसलिए पीसी की गति थोड़ी बढ़ जाती है। जिस computer में जीपीयू लगा होता है यानी कि ग्राफिक्स कार्ड लगा होता है, उसकी गति थोड़ी बढ़ जाती है। ये सीरीज प्रोसेसिंग तकनीक पर आधारित है। सीपीयू जो है सीरीज प्रोसेसिंग तकनीक पर आधारित है, यानी एक के बाद दूसरा काम करते फिर तीसरा काम, इस प्रकार से पैरेलल प्रोसेसिंग भी होती है, ऐसी बात नहीं है। और यहाँ जीपीयू में अधिकांशतः पैरेलल प्रोसेसिंग तकनीक पर कार्य करता है, यानी कि सभी कार्य एक ही साथ कर लेगा। कार्य क्या है इसके पास? सिर्फ दिखाने का ही तो कार्य है। इसे प्रोसेसिंग के लिए अधिक मेमोरी की आवश्यकता होती है सीपीयू को, जबकि जीपीयू को अधिक मेमोरी की आवश्यकता नहीं होती है।
क्योंकि पैरेलल प्रोसेसिंग करता है इसलिए। सीपीयू जो है ये जीपीयू के कार्य को कर सकता है। हमने बताया अभी कि के सीरीज को, सॉरी एफ सीरीज है, मतलब फालतू एफ सीरीज को छोड़कर बाकी सभी सीरीज के प्रोसेसर में इनबिल्ट ग्राफिक्स होता है, इसलिए स्वयं कार्य कर लेते हैं, वो स्वयं Video दिखा देते हैं, लेकिन धीमे गति से कार्य करेंगे। और जीपीयू का होता है, सीपीयू का कार्य पूरे computer को चलाना है, ये जीपीयू तो कर नहीं सकता है, तो सीपीयू का काम जीपीयू नहीं कर सकता है, नहीं कर सकता है, जबकि जीपीयू काम सीपीयू कर सकता है। एसएसडी सॉलिड स्टेट ड्राइव, ये क्या है? एक प्रकार के मेमोरी कार्ड है, स्टोरेज क्षमता है ये। इस प्रकार का दिखता है आपको देखने में लगेगा ऐसा ही। एसएसडी, एचडीडी मतलब हार्ड डिस्क ड्राइव, ये देखने में ऐसा लगेगा, खोलकर उसे देखेंगे तो ऐसा लगेगा। ये भी मेमोरी है, स्टोरेज डिवाइस है, ये भी स्टोरेज डिवाइस को अलग से हम लोग पढ़ेंगे। C D D V D, C D D V D, ये सी डी डी है, ये डी है और सी डी है, आप देख सकते हैं ये। और इस, ये इसमें लगते हैं प्लेयर है, यानी कि सी डी डी का ये प्लेयर है, ये प्ले करने के लिए होता है। पहले computer में अंदर ही लगा रहता था, लेकिन आजकल सी डी डी चलता नहीं ज़्यादा, तो इसलिए ये नहीं रहता है। कभी कभी जरूरत पड़ने के लिए तो ये बाहर से कनेक्ट कर लिया जाता है यूएसबी के through. Sound card, sound card के बारे में बताया हमने, माइक जो जिसमें बोल रहे हैं हम, आवाज़ को computer समझता नहीं है, तो इसलिए उसको साउंड कार्ड की जरूरत पड़ती है, पहले बता चुके। Computer हार्डवेयर सॉफ्टवेयर में बदले थे हम लोग। हार्डवेयर परिधि हार्डवेयर, केंद्रीय हार्डवेयर, परिधि हार्डवेयर को पढ़ चुके, केंद्रीय हार्डवेयर को पढ़ चुके। उसके बाद सॉफ्टवेयर पढ़ेंगे अब, सिस्टम सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर दो प्रकार का होता है, सिस्टम सॉफ्टवेयर जो पूरे सिस्टम को कंट्रोल करता है, और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जो किसी पार्टिकुलर एप्लीकेशन का सॉफ्टवेयर होता है, किसी काम के लिए होता है, उसे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कहते हैं। सिस्टम सॉफ्टवेयर दो प्रकार का होता है, सिस्टम मैनेजमेंट प्रोग्राम और system utilities. System management program को यानी कि पूरे सिस्टम को जो मैनेज मैनेज करता है, उसमें होता है ऑपरेटिंग सिस्टम, जैसे M S DOS, Windows X P, Linux, Linux, ये सब ऑपरेटिंग सिस्टम है। डिवाइस ड्राइवर होते हैं, यानी कि अलग अलग डिवाइस को ड्राइव करने के लिए अलग छोटा छोटा प्रोग्राम होता है, उसे डिवाइस ड्राइवर कहते हैं। तो डिवाइस ड्राइवर होते हैं, डिवाइस ड्राइवर के कहते हैं ड्राइवर होते हैं। ट्रांसलेटर, ट्रांसलेटर में होता है इंटरप्रेटर, कंपाइलर और असेंबलर। इंटरप्रेटर, कंपाइलर और असेंबलर, ये ट्रांसलेटर के तीन भाग होते हैं, तीनों कार्य अभी बताएंगे। उसके बाद होता है सिस्टम यूटिलिटी, इसमें होता है disk fragment, disk fragmentation, disk fragmenter, backup utilities, Disk cleaner, antivirus, text editor, नाम से ही सबको पता है, टेक्स्ट एडिटर करेगा, ये एंटीवायरस का काम करेगा, वायरस को खत्म करेगा। डिस्क क्लीनर डिस्क को क्लीन करने का कार्य करेगा, ये बैकअप बैकअप देने का कार्य करेगा। डिस्क फ्रेगमेंटर फिर कई फ्रेगमेंट में तोड़ के काम करेगा। डिस्क कंप्रेशन कंप्रेस कर देगा। तो इस प्रकार से नाम से क्लियर है आपको। ये सब सिस्टम सॉफ्टवेयर के उदाहरण है। और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, इसके भी दो रूप होंगे, एक जनरल पर्पज एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर मतलब किसी भी का कार्य के लिए, और एक स्पेसिफिक पर्पज, एक स्पेशल कार्य करने के लिए स्पेसिफिक पर्पज सॉफ्टवेयर होते हैं। जनरल पर्पज सॉफ्टवेयर में होता है जैसे वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर, इसमें आता है Microsoft Word, Windows Perfect, Apple Work इत्यादि। इलेक्ट्रॉनिक सॉफ्ट स्प्रेड जैसे माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, कोर काल्क इत्यादि। प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर जैसे माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट, कोरल प्रेजेंटेशन इत्यादि। डाटाबेस मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर इसे डीबीएमएस बोलते हैं, डीबीएमएस जैसे Microsoft Access, Corel Paradox, MySQL इत्यादि, ये डीबीएमएस के उदाहरण हैं। डेस्कटॉप पब्लिशिंग सॉफ्टवेयर यानी कि डीटीपीएस, इसके उदाहरण है Quark Express, Adobe Page Maker, three B two इत्यादि। ग्राफिक्स सॉफ्टवेयर जैसे एडोब फोटोशॉप, यानी कि हमने बताया था ग्राफिक्स का मतलब होता है किसी चीज़ को दिखाना, तो एडोब फोटोशॉप, पीजैप, पिकासा, माइक्रोसॉफ्ट पब्लिशर इत्यादि। मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर जैसे वीएलसी मीडिया प्लेयर, निम्बोज इत्यादि सब मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर। ये क्या होते हैं, एक जनरल पर्पज, एक जनरल कार्य करने के लिए बनाए जाते हैं, इसे जनरल पर्पज सॉफ्टवेयर कहलाते हैं। और किसी स्पेशल कार्य करने के लिए जो बनाए हैं उसे स्पेशल पर्पज सॉफ्टवेयर बोलते हैं। जैसे इन्वेंट्री मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर कहला कुछ होते हैं, जैसे फिशबॉल, एडवांस प्रो इत्यादि। अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर कुछ होते हैं जो अकाउंट करने का कार्य करते हैं, जैसे Tally, E R P nine, Mark G, profit book इत्यादि। बिलिंग सॉफ्टवेयर होते हैं जैसे billing tracker, K billing. Reservation software होते हैं जैसे Yatra dot com, make my trip dot com, I R C T C, ये अपने कार्य के लिए ही बनाए जाते हैं। होटल मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर होते हैं जैसे डुजबो, होटलोजिक्स। पेरोल मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर होते हैं जैसे नेमली, अल्टीप्रो इत्यादि। आपको याद नहीं करना, बस इतना समझ लेना है कि कुछ जनरल कार्यों के लिए जो सॉफ्टवेयर होते हैं जनरल पर्पज सॉफ्टवेयर कहलाते हैं, उसमें कौन कौन से आ सकते हैं। स्पेसिफिक पर स्पेशल कार्यों के लिए जो इस पर होते हैं, जो किसी विशेष कार्य के लिए स्पेसिफाई कर दिए जाते हैं, स्पेसिफिक पर्पज सॉफ्टवेयर कहलाते हैं। जैसे यात्रा डॉट कॉम, आप यात्रा संबंधित ही कार्य कर सकते हो इस पर, और कुछ कार्य नहीं कर सकते हैं ना, इसलिए।
अब देखते हैं मेमोरी यूनिट। मेमोरी यूनिट के बारे में, ये सब मेमोरी है और मेमोरी यूनिट के बारे में हम देखते हैं। मेमोरी यूनिट दो प्रकार से मेमोरी को बांट सकते हैं, एक प्राइमरी मेमोरी जिसे इंटरनल मेमोरी कहते हैं और जिसे मेन मेमोरी भी कहते हैं। सेकेंडरी मेमोरी दूसरी, सेकेंडरी मेमोरी जिसे सेकेंडरी मेमोरी अथवा एक्सटर्नल मेमोरी कहते हैं, क्योंकि बाहर से उसको जोड़ते हैं, मतलब अंदर ही रहता है लेकिन बाहर से लगाते हैं। स्टोरेज डिवाइस मेमोरी इसी को बोलते हैं क्योंकि ये स्टोरेज के लिए इसकी ज़रूरत पड़ती है। इसे मेन मेमोरी को बोलते हैं क्योंकि कोई सिस्टम जो कार्य करता है, computer जो कार्य करता है, उसमें इसकी ज़रूरत पड़ती है इस मेमोरी की, इसलिए इस मेमोरी होते हैं। इंटरनल मेमोरी इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये इसके बिना computer काम नहीं करता है, तो इसलिए इसे इंटरनल मेमोरी कहते हैं। प्राइमरी इसीलिए कहते हैं। सेकेंडरी मेमोरी क्या होती है, जो एक्सटर्नल मेमोरी कहते हैं क्योंकि इसे हटा दें तो भी कोई दिक्कत नहीं है, दूसरी लगा सकते हैं, या बिना मेमोरी के नहीं भी लगाएं इसमें कोई दिक्कत नहीं, बस स्टोरेज नहीं कर पाएंगे, नहीं लगाएंगे तो। ऑक्सिलरी मेमोरी इसे बोलते हैं और इसे स्टोरेज डिवाइस मेमोरी बोलते हैं। प्राइमरी मेमोरी में आता है रैम, रोम, कैश मेमोरी और register. RAM, ROM, cache memory और रजिस्टर। रैम का मतलब रैंडम एक्सेस मेमोरी, रोम का मतलब रीड ओनली मेमोरी, एक होता है कैश मेमोरी, एक रजिस्टर। रजिस्टर सीपीयू में ही इनबिल्ट होता है, कैश मेमोरी भी computer में इनबिल्ट होता है, सीपीयू के बाहर होता है, computer में इनबिल्ट होता है। उसके बाद होता है रैम और रोम। रैम जहाँ होता है तो रैम और सीपीयू के बीच में ही कैश मेमोरी होती है। सेकेंडरी मेमोरी में आता है magnetic tape, floppy disk, optical disk, इसमें सीडी, डीवीडी, ब्लू रे आएगा ऑप्टिकल डिस्क में। HDD hard disk drive, SSD solid state drive, USB universal serial bus जिसमें pen drive, flash drive, memory card इत्यादि आएगा। ये मैग्नेटिक टेप है, जो कैसेट पहले चलते थे ना, कैसेट, वही मैग्नेटिक टेप है, कैसेट, ये मैग्नेटिक टेप। उसके बाद फ्लॉपी डिस्क, ये फ्लॉपी डिस्क है, ये फ्लॉपी डिस्क, इसको आप देख सकते हैं फ्लॉपी डिस्क को। उसके बाद है ऑप्टिकल डिस्क जिसमें सीडी, डीवीडी, ब्लू रे आएगा, तो यहाँ पर ऑप्टिकल डिस्क आप देख सकते हैं, सीडी, डीवीडी और ब्लू रे ऑप्टिकल डिस्क के उदाहरण है। उसके बाद आपको मिला था HDD hard disk drive, SSD, तो ये है एसएसडी है, यहाँ पर लिखा है ना एसएसडी, तो एसएसडी का है, ये एसएसडी है टू जी बी का, टू टी बी का, सॉरी टू टी बी का एसएसडी है। एचडीडी है, ये हार्ड डिस्क ड्राइव है एचडीडी, ये ऊपर से खोल कर दिखा गया है, ये पैक रहता है।
उसके बाद ये पेन ड्राइव है ये ये मेमोरी चिप है, ये जानते हैं पहले चलता था, जो चिप लगाकर गाना भरने के लिए देते थे निकाल करना, और ये अभी भी चलता है, हालाँकि प्रचलन कम हो गया है। कैश मेमोरी, हमने बताया था कि यहाँ पर प्रोसेसर होता है मदरबोर्ड पर, और मदरबोर्ड के बाद बाद में रैम लगा रहता है, और प्रोसेसर हर काम रैम से कम्युनिकेट करके करता है, और बीच में लगी रहती है ये वाली कैश मेमोरी। यह भी एक प्राथमिक मेमोरी है, अभी मैंने बताया। यह एक विशेष प्रकार की एस रैम है। एस रैम है नहीं, लेकिन एस रैम का कार्य जैसे एस रैम का कार्य उसी प्रकार का काम करता है, तो इसलिए इसे एक विशेष प्रकार की एस रैम बोलते हैं। यह सीपीयू और रैम के बीच स्थापित होती है। सीपीयू के बीच और रैम के बीच स्थापित होती है कैश मेमोरी। जो भी डाटा बार बार आने वाले होते हैं उन्हें कैश में स्टोर कर दिया जाता है, जिससे सीपीयू तेजी से प्रयोग कर सके। जैसे फॉर एग्जाम्पल के लिए मैंने मोबाइल का स्क्रीनशॉट लेकर यहाँ भेजा है, क्योंकि मोबाइल भी एक computer है ना। तो जैसे मान लीजिए एप्लीकेशन खोला, कैमरा खोला, बंद कर दिया आपने, बीच वाले से काट दिया, नहीं भी काटा तो बैक भी कर दिया तो भी कोई दिक्कत। व्हाट्सअप खोला, उसको बैक कर दिया, फ़ोन खोला, कॉल वाला, मैसेज खोला, उसके बाद आप देखेंगे इसको जब टच करेंगे तो ये सब आ जाएगा। जब इसको टच करेंगे इस वाले को, को ये सब आपको दिखाएगा। तो ये सब दिखाएगा कि आपने ये ये चीज़ खोला है, तो उसको थोड़ा सा खोल के रखेगा, पूरा खुला नहीं रहेगा, लेकिन आप बैक करे रहेंगे, अगर इससे खोल काटे रहेंगे तब तो पूरा खुला रहेगा, लेकिन इससे भी काटे रहेंगे तो थोड़ा सा वो स्टोर किया रहेगा, खुला रहेगा, ताकि उसे लगेगा कि जल्दी में आप खोल इसको इसको आपने खोला था तो अगर ज़रूरत पड़ेगी तो तुरंत खोल दिया जाएगा। इसीलिए इसको यहाँ क्या स्टोर कर दिया जाता है कैश मेमोरी में। ये सब कैश मेमोरी में ही खोल के रखे जाते हैं ताकि अगर जरूरत पड़े तुरंत खोल दिया जाए, क्योंकि कैश मेमोरी नज़दीक पड़ती है, फास्ट काम करती है, कम्युनिकेट करती है फास्ट जल्दी से। तो ये सब कैश मेमोरी, इसीलिए यहाँ पर यहाँ पर इसको दबाते हैं हम ताकि ये सब खत्म हो जाए। ये जब खत्म हो जाएगा तो कैश मेमोरी क्लियर हो जाएगी, खाली हो जाएगी। CPU cache sorry CPU cache memory से 45 नैनो सेकंड में डाटा पढ़ लेता है। 45 नैनो सेकंड, एक नैनो सेकंड का मतलब कि ten to the power minus nine second. RAM से 180 नैनो सेकंड लगता है। सीपीयू को रैम से डाटा पढ़ने में 180 नैनो सेकंड लगता है और कैश मेमोरी से पढ़ने में 45 नैनो सेकंड ही केवल लगता है। तो इसलिए कुछ चीज़ें कैश में जो बार बार आने वाली है, जो बार बार प्रयुक्त कर रहे हैं, जिसका उपयोग आप बार बार कर रहे हैं, उसको कैश मेमोरी में स्टोर कर लेगी ताकि उसको तुरंत खोल दे। और यहाँ से क्लियर कर देंगे अगर तो कैश मेमोरी क्लियर हो जाएगी। ये है मेमोरी यूनिट। सबसे रजिस्टर प्राइस अपर है, ये प्राइस का है ग्राफ, ये स्पीड ग्राफ है। यानी कि जैसे ये रजिस्टर सबसे ज़्यादा स्पीड रजिस्टर की होती है, जो सीपीयू में इनबिल्ट होता है, अलग से नहीं होता है। सीपीयू का, सीपीयू के तीन भाग थे ना, सीयू कंट्रोल यूनिट।
रजिस्टर और अर्थमेटिक एंड लॉजिक यूनिट। तो रजिस्टर सीपीयू का भाग होता है तो ये सबसे तेज होता है, स्पीड सबसे तेज होती है, इसलिए सबसे महँगा भी होता है। और जब से समा इसकी स्टोरेज क्षमता बहुत कम होती है, एक्सेस टाइम बहुत कम टाइम में ये काम कर लेता है। उसके बाद आता है कैश मेमोरी। अभी देखे हम लोग कैश मेमोरी, रैम सीपीयू जो है बार बार खुलने वाली चीज़ों को कैश में, कैश से कम्युनिकेट करता है ना। तो कैश मेमोरी ये भी रजिस्टर से थोड़ी सस्ती है, क्यों? क्योंकि थोड़ी सी कम स्पीड है रजिस्टर से, लेकिन बाकी इन सबसे अधिक है, इसलिए रजिस्टर से थोड़ा सा स्टोरेज भी ज़्यादा होगा रजिस्टर के अपेक्षा थोड़ा सा ज़्यादा, और टाइम एक्सेस भी थोड़ा सा ज़्यादा होगा रजिस्टर की अपेक्षा। इसी प्रकार इसके बाद रैम और रोम आती है। रैम रोम जो है क्या होगा, इसके अपेक्षा कम स्पीड से काम करेंगे, इस इसके अपेक्षा सस्ते होंगे ये, और स्टोरेज क्षमता इसकी अपेक्षा ज़्यादा होगा इन लोगों की, और टाइम भी ज़्यादा लेंगे। उसके बाद होगा मैग्नेटिक डिस्क, इसमें आएगा magnetic tape, floppy disk, H D D इत्यादि, जो डिस्क डिस्क पर काम करेंगे। और ऑप्टिकल डिस्क, C D D, D V D और ब्लू रे, जो ऑप्टिक्स के आधार पर काम करते। सॉलिड स्टेट स्टोरेज, इसमें आता है मैग्नेटिक मेमोरी कार्ड और पेन ड्राइव। अभी हमने देखा सबसे बड़ा मेमोरी कार्ड और पेन ड्राइव होता है, इसमें सबसे ज़्यादा उसकी कम प्राइस होती है, स्पीड भी कम होती है। इस प्रकार से ये होते हैं। यूनिट ऑफ मेमोरीज, न्यूनतम इकाई बाइट है, बाइट, जबकि एक बाइट में एक बाइट में चार बिट होते हैं। जीरो को अथवा वन को बिट बोलते हैं, लेकिन न्यूनतम इकाई अगर पूछे मेमोरी की तो बाइट कहलाता है, बिट नहीं होता है। चार बिट में एक निब्बल होते हैं और आठ बिट में एक बाइट होता है। आठ बिट ए, आ, एक बाइट में आठ बिट होते हैं, चार निब्बल होते हैं। सारे मैंने शायद गलती बोल दिया था अभी। दस सौ चौबीस बाइट में एक किलो बाइट होगा, दस से चौबीस किलो बाइट में एक मेगा बाइट होगा एम बी, दस से चौबीस मेगा बाइट में एक गीगा गीगा बाइट होगा जी बी। तो इस प्रकार से दस चौबीस ही होता है, इसे याद कर लें, K B, M B, G B, T B, P B, इतना तो याद ही होगा। K B, M B, G B, T B तक तो सामान्य चलता ही है computer में, तो ये तब इतना याद ही होगा। उसके बाद P B, E B, Z B, Y B, B B, G O B. G O B का मतलब था ग्रो जियो बाइट, इसको आपको याद करना होगा। कौन किसके बाद आएगा, टी बी के बाद पी बी आएगा, पी ई जेड, पी इसे याद कर सकते हैं, P E Z, Y B, Jio, last में जियो पता है तो इसको लास्ट वाला याद करने की ज़रूरत भी नहीं है, आप चाहें तो लास्ट वाले को छोड़ सकते हैं। तो पी ई जेड P E Z Y B. Next है input output port. Input output port यानी कि जिससे computer को इनपुट अथवा इनपुट दिया जाता है अथवा जिससे आउटपुट लिया जाता है, वो इनपुट आउटपुट पोर्ट किस कौन कौन से होते हैं? पैरेलल पोर्ट होता है, सीरियल पोर्ट होता है, यूएसबी पोर्ट होता है, फायर वायर पोर्ट होता है, डिस्प्ले पोर्ट होता है, HDMI port, VGA port, PS2 port, ethernet port, sound port इत्यादि। नेक्स्ट देखते हैं, ये सब पोर्ट एक ही बार में दिखाया गया यहाँ पे। इसके बाद अलग अलग पोर्ट्स को हम जूम करके देखते हैं। ये होता है वीजीए पोर्ट, ये मॉनिटर में प्रयुक्त होता है। ये वीजीए पोर्ट, ये वाला आकर इसमें लग जाएगा इसमें, और ये दोनों यहाँ दोनों कस जाएंगे। ये वीजीए पोर्ट है। यहाँ पर साउंड पोर्ट है, ये साउंड पोर्ट जिसे यहाँ इस वाले में ये माइक कनेक्ट होता है, ये माइक इसमें कनेक्ट होता है। तो ये तीनों मिलकर जो है ये तीनों साउंड पोर्ट कहलाते हैं। साउंड को इनपुट आउटपुट देने के लिए होते हैं। स्पीकर स्पीकर जोड़ना है तो इसमें जोड़ेंगे। डिस्प्ले पोर्ट, ये डिस्प्ले पोर्ट है और ये एचडीएमआई पोर्ट, ये एचडीएमआई पोर्ट है। डिस्प्ले पोर्ट और एचडीएमआई पोर्ट में अंतर ये है कि डिस्प्ले पोर्ट एक साइड से कटा होता है, आप देख सकते हैं यहाँ पे एक साइड से कटा है, एचडीएमआई पोर्ट दोनों साइड से कटा है बराबर। तो यही अंतर रहता है बस, बाकी कोई अंतर नहीं है, विशेष अंतर नहीं होता है। तो ये डिस्प्ले पोर्ट है, ये वाला इसमें जाकर लग जाएगा और ये वाला एचडीएमआई पोर्ट है, इसमें जाकर लग जाएगा। तो डिस्प्ले पोर्ट और एचडीएमआई पोर्ट। ये यूएसबी पोर्ट है, इसे तो खूब अच्छी तरह जानते होंगे। यूएसबी तो चार्जर के अडेप्टर में भी खोसने वाला होता है। ये वाला इसमें जाकर लग जाएगा। ये पी एस टू पोर्ट होता है, जो पहले कीबोर्ड और माउस होते थे तो वो कीबोर्ड और माउस इसी प्रकार के होते थे। Computer में पीछे ऐसा होता था, कैबिनेट में लगा रहता था, जो मदरबोर्ड पर लगा रहता है और ये जाकर इसमें कनेक्ट हो जाता है। इसे पी एस टू बोलते हैं। ये है फायर वायर, फायर वायर चार सौ, फायर वायर आठ दो, दो प्रकार का फायर वायर होता है। ये फायर वायर पोर्ट है, ये पोर्ट इसमें जाकर लगता है फायर वायर पोर्ट। ये पैरेलल पोर्ट और सीरियल पोर्ट, ये पैरेलल पोर्ट है और ये सीरियल पोर्ट है। सीरियल पोर्ट छोटा होता है, पैरेलल पोर्ट बड़ा होता है। ये ईथरनेट पोर्ट है, इंटरनेट इत्यादि कनेक्ट करने के लिए। ये इसमें जाकर ये वाला लग जाएगा, इसे आप देखे होंगे, ईथरनेट पोर्ट कहलाता है ये। ये माइक्रो यूएसबी है, ये मिनी यूएसबी। माइक्रो यूएसबी जो मोबाइल होते हैं उसमें वो चार्ज करने के लिए उन्हें माइक्रो यूएसबी बोलते हैं। अभी भी होते हैं ये, अभी भी पिन लगते हैं। और उससे पहले, इनके से पहले ऐसा पिन आता था, यानी कि दोनों तरफ से इस प्रकार से दबा हुआ होता था ये पिन चार्ज, मोबाइल चार्ज करने के लिए। इसे मिनी यूएसबी बोलते हैं और दोनों को मिलाकर टाइप बी बोलते हैं, टाइप बी, दोनों को मिलाकर टाइप बी बोलते हैं। और ये यूएसबी होता है, इसे तो आप जानते हैं अच्छी तरह से, जो अडेप्टर में होता है यूएसबी, इसे टाइप ए बोलते हैं यूएसबी को। और ये टाइप सी, ये टाइप सी आजकल के जो मोबाइल आते हैं उसमें टाइप सी, अधिकांश में टाइप सी होता है। टाइप सी चार्जर देखे होंगे।
नेटवर्क नेक्स्ट है नेटवर्क और इंटरनेट। नेटवर्क एंड इंटरनेट, क्योंकि इंटरनेट और नेटवर्क के बिना आपका काम चलेगा नहीं, बिना हल्ले आय करे तो काम होगा नहीं। सिग्नल, सबसे पहले जितने देखते हैं सिग्नल क्या होता है। सिग्नल जो है तीन प्रकार का होता है, डिजिटल सिग्नल, एनालॉग सिग्नल और हाइब्रिड सिग्नल। डिजिटल सिग्नल ये वन और जीरो के रूप में प्रदर्शित किया जाता है। देखिए ये डिजिटल सिग्नल है, ये एनालॉग सिग्नल है और ये हाइब्रिड दोनों का मिला जुला रूप होता है हाइब्रिड सिग्नल। कम्युनिकेशन चैनल तीन प्रकार के होते हैं, simplex channel, half duplex channel और full duplex channel. Simplex channel में क्या होता है, ये यूनिडायरेक्शनल होता है। यूनिडायरेक्शनल जैसे रेडियो, टेलीविजन, कीबोर्ड। जैसे रेडियो, रेडियो में जो प्रसारित होता है हमें सुनाई देता है, लेकिन हम बोलते हैं तो वहाँ तो सुनाई नहीं देता है ना। उसी प्रकार से टेलीविज़न में जो प्रसारित होता है हम देख पाते हैं, हम सुन पाते हैं, लेकिन जो हम बोलते हैं वो वहाँ नहीं जाता है। तो इसी प्रकार से कीबोर्ड में जो हम टाइप करते हैं computer के पास जाता है, लेकिन computer जो आउटपुट देता है वो कीबोर्ड के माध्यम से नहीं आता है, अन्य माध्यम से आता है लेकिन कीबोर्ड के माध्यम से तो नहीं आता है। तो इसलिए ये सिंप्लेक्स चैनल का के उदाहरण है सब। माउस उस सब के सिंप्लेक्स चैनल के उदाहरण हो गए। हाफ डुप्लेक्स चैनल में क्या होता है, हाफ डुप्लेक्स और फुल डुप्लेक्स में अंतर यह है कि दोनों बाई डायरेक्शनल होते हैं। ये यूनिडायरेक्शनल था और ये दोनों बाई डायरेक्शनल होते हैं, लेकिन हाफ फुल डुप्लेक्स जो है एक ही समय में बाई डायरेक्शनल होता है और हाफ डी हाफ डुप्लेक्स जो होता है अलग अलग समय में बाई डायरेक्शनल होता है। जैसे वाकी टाकी, वाकी टाकी देखे होंगे, वो दोनों तरफ से आवाज़ भेजता है, उधर से भी आवाज़ भेजेगा इधर से भी भेजेगा, लेकिन जब इधर से भेजेगा तो उधर से आवाज़ नहीं आएगी, वो केवल सुनेगा, और जब वो बोलेगा तो ये केवल सुनेगा, ये बोलेगा नहीं। तो एक बार में एक टाइम में एक ही साइड से आवाज़ भेजता है, इसलिए हाफ डुप्लेक्स कहलाता है। फुल डुप्लेक्स चैनल जैसे मोबाइल सबसे अच्छा उदाहरण है, एक ही बार में दोनों तरफ चिल्लाते रहिए, वो भी चिल्लाते रहे उधर से, आप भी चिल्लाते रहे इधर से, तो दोनों लोग सुनते रहेंगे। तो फुल डुप्लेक्स है, एक ही बार में काम करता है दोनों साइड से। मीडिया, मीडियम जो है दो प्रकार का होता है, एक गाइडेड मीडियम, एक unguided media. Guided media wireful होता है और अनगाइडेड मीडिया वायरलेस होता है। जो वायरलेस होता है उसे अनगाइडेड मीडिया सीधा सब बोलेंगे, और जो वायरफुल होता है, वायर वाला होता है, उसे गाइडेड मीडिया बोलेंगे। जैसे ethernet cable, twisted pair, coaxial cable, fibre optics cable इत्यादि जो होते हैं गाइडेड मीडिया हैं। Unguided media radio wave transmission, microwave transmission, infrared transmission, satellite communication, ये सब अनगाइडेड मीडिया क्योंकि इसमें वायर की जरूरत नहीं पड़ती है। Red for radio wave transmission जैसे पर टीवी के लिए, computer के लिए, रेडियो के लिए, ये सब रेडियो वेव ट्रांसमिशन काम करता है। माइक्रोवेव ट्रांसमिशन ये टीवी ब्रॉडकास्टिंग, सेलुलर नेटवर्क इत्यादि के लिए माइक्रोवेव ट्रांसमिशन काम करता है। Infrared wave transmission TV remote, जैसे टीवी में का रिमोट होता है और रिमोट से हम चैनल इत्यादि कुछ चेंज करते हैं तो इसमें इंफ्रारेड निकलती है जो, और हम जानते हैं कि इंफ्रारेड आंखों से दिखाई नहीं देती है, इसलिए वो हमें दिखाई भी नहीं देती। हमें लगता है कि उसका जलता नहीं। जैसे ये है, ये रिमोट है तो यहाँ पर एक एक बल्ब लगा है जिसमें से इंफ्रारेड निकलता है। इंफ्रारेड आंखों को देख नहीं सक, आंखों को, आंखें हमारी इंफ्रारेड को देख नहीं सकती, वो दिखाई नहीं, इसलिए नहीं देता है, लेकिन निकलता है, तो इंफ्रारेड के आधार पर काम करता है। टीवी रिमोट, वायरलेस स्पीकर इत्यादि। Satellite communication for ships, vehicles, planets इत्यादि के लिए सैटेलाइट छोड़े जाते हैं और सैटेलाइट के आधार पर कम्युनिकेट किया जाता है। एक कोएक्सियल केबल है जो टीवी में लगता है, काट के इसे देखेंगे तो ऐसा दिखाई देगा। ये कोई <clears throat> ये फाइबर ऑप्टिक्स केबल है, ये वाला इधर गया, ये फाइबर फाइबर ऑप्टिक्स केबल है। नेटवर्क टोपोलॉजी, नेटवर्क टोपोलॉजी पांच प्रकार का होता है, bus topology, tree topology, ring topology, mesh topology और tree topology. Bus topology, star topology, ring topology, mesh topology और ट्री टोपोलॉजी। बस टोपोलॉजी में क्या होता है, एक वायर, एक बस सीधी लाइन पर जा रही है, सीधी रोड पर जा रही है, यानी कि एक वायर सीधा जा रहा है, इस उसी वायर से सभी computer जुड़े रहते हैं। जैसे एक वायर जा रहा है, इसी से ये computer यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से, ये यहाँ से जुड़ा हुआ है, तो इसे बस टोपोलॉजी कहते हैं। स्टार टोपोलॉजी में एक ये ऑपरेटस होता है, इसी ऑपरेटस से ये सब जुड़े रहते हैं। जैसे स्टार ऐसे बनता है ना, स्टार ऐसे स्टार बनता है, तो यहाँ से सभी computer यहाँ यहाँ जो बैठे रहते हैं computer सभी जुड़े रहते हैं, इसलिए इससे सभी computer जुड़े हुए हैं, तो इसलिए इन्हें स्टार टोपोलॉजी बोलते हैं। मेश टोप, रिंग टोपोलॉजी, ये रिंग की भांति एक दूसरे से जुड़े रहते हैं, ये इससे जुड़ा है, ये फिर इससे जुड़ा है, इससे इससे, यानी कि ये सब एक दूसरे से रिंग की भांति, एक वायर है रिंग की भांति उससे इससे जुड़े हुए हैं। तो बस टोपोलॉजी में क्या होता है, बस टोपोलॉजी सीधा जाता है, आगे इसका अंतिम सिरा प्रारंभिक सिरा जुड़ा नहीं रहता है, जबकि रिंग पर यहीं जब जुड़ जाएगा ऐसे आकर तो रिंग टोपोलॉजी बन जाएगा, बस टोपोलॉजी जब जुड़ जाएगा तो रिंग टोपोलॉजी बन जाएगा। मेश टोपोलॉजी में क्या होता है, सभी computer अन्य सभी computer से जुड़े रहते हैं। जैसे ये computer है, इससे भी जुड़ा है, इससे भी जुड़ा है, इससे भी जुड़ा है, इससे भी, इससे भी। ये computer को देख लीजिए, ये भी इससे भी जुड़ा है, इससे भी जुड़ा है, इससे भी जुड़ा है, इससे भी, इससे भी। इसको देखेंगे तो ये भी इससे जुड़ा है, पहले से है, इससे पहले से जुड़ा है, इससे भी जुड़ेगा, इससे भी जुड़ेगा, इससे भी। इसी प्रकार से सभी computer जो है अन्य सभी computer से जुड़ते हैं, तो उसे मेश टोपोलॉजी बोलते हैं। यानी कि सीधा से बोलेंगे कि सभी डायगोनल्स जुड़ा रहना चाहिए। ट्री टोपोलॉजी में क्या होता है, एक मुख्य शाखा निकलेगी, तना निकलेगा, उसमें से अलग अलग शाखाएं निकलेगी, यानी कि एक ये मुख्य केबल जा रही है, उसमें से यहाँ से एक, यहाँ से, यहाँ से, तो इस प्रकार से अलग से यहाँ से एक हब निकला हुआ है और इसी हब से अलग अलग computer जुड़े हुए हैं, यहाँ भी हब से अलग अलग computer जुड़ते हैं। तो ये क्या हुआ, ये एक प्रकार से बस टोपोलॉजी और ये सब ट्री टोपोलॉजी। तो बस टोपोलॉजी और ट्री टोपो सॉरी स्टार टोपोलॉजी, तो बस टोपोलॉजी और स्टार टोपोलॉजी का मिला जुला रूप ही ट्री टोपोलॉजी कहलाता है।
Types of computers, computers network, sorry, types of computer network तीन प्रकार का मुख्य रूप से होता है, लान, मान और वान, या लैन मैन वैन बोल सकते हैं, जो कुछ भी आप बोलते हैं। लो लान मतलब local area network, MAN metropolitan area network और वान मतलब wide area network. Local area मतलब कि लोकल दूरी पर काम करेगा, यानी कि अधिकतम दूरी इसकी ढाई किलोमीटर तक काम करता है, हंड्रेड एम बी पी की स्पीड से काम करता है, एम बी पी एस सबका सेम होता है, हंड्रेड एम बी पी एस। दूरी मान की 200 किलोमीटर तक होती है। मेट्रोपॉलिटन यानी कि एक शहर के लिए काम करता है ना, तो इसकी दूरी लगभग 200 किलोमीटर तक होती है। वान की दूरी अनलिमिटेड होती है, वान मतलब वाइड एरिया नेटवर्क पूरे विश्व भर में काम करता है, तो इसलिए अनलिमिटेड दूरी होती है। हंड्रेड एम बी पी एस, सॉरी एक थाउजेंड एम बी पी एस, इसकी भी थाउजेंड एम बी पी एस स्पीड होती है। एक प्रकार का पान होता है, पान जो पर्सनल एरिया नेटवर्क पान को बोलते हैं, पान या पैन जो भी बोले, पर्सनल एरिया नेटवर्क। जैसे अपना मोबाइल का हॉट स्पॉट ऑन करके एक नेटवर्क बना दें तो पर्सनल एरिया नेटवर्क कहलाएगा, पान कहलाएगा। नेट सॉरी नेटवर्किंग के लाभ, नेटवर्किंग के क्या लाभ है? संसाधनों का साझा उपयोग कर सकते हैं। जैसे जैसे एक ही प्रिंटर है और एक ही प्रिंटर है, काला काम करने वाले आठ दस लोग हैं, तो क्या करेंगे, नेटवर्किंग में जोड़ दीजिए तो एक ही प्रिंटर सबके लिए काम कर जाएगा। इस प्रकार से संसाधनों का साझा उपयोग कर जा, किया जा सकता है। डाटा का तीव्र संप्रेषण किया जाता है। किसी से डाटा लेना है तो अब पेन ड्राइव लगा के निकाल के फिर ऐसे नहीं लेना पड़ेगा, वो उसको भेज देगा, उसको भेज देगा, सब जुड़े रहेंगे तो, तो जिससे जरूरत पड़ेगी ले लेगा। विश्वसनीयता, रिलेटिविटी, इस प्रकार से विश्वसनीय होता है क्योंकि संसाधनों का साझा उपयोग भी होता है, डाटा का तीव्र संप्रेषण भी होता है, तो विश्वसनीयता भी बढ़ती है। नेटवर्क क्या वो क्या है? Server, client, network cable, network operating system, network system, network interface card, protocols, resource इत्यादि नेटवर्क के अवयव हैं। नेटवर्क डिवाइसेस क्या क्या हैं? Repeater, hub, gateway, switch, router, bridge, modem, server, सबको बारी बारी से देखते हैं क्या क्या है। रिपीटर, ये है repeater. It boost the signal back to its correct level, ये अपने करेक्ट लेवल तक सिग्नल को बूस्ट कर देता है। ये आप रिपीटर देख सकते हैं, इसे आप देखे होंगे, ये रिपीटर है। Hub, it acts as a centralize connection to server to computers. ये सभी कंप्यूटर्स को नेटवर्क टोपो, नेटवर्क टोपोलॉजी में जोड़ने के लिए ये काम करता है। सभी कंप्यूटर्स आकर यहाँ पर जुड़ते हैं। गेटवे, ये गेटवे है, ये गेटवे है। It is a interconnecting device which joins two different network protocols together. Two different network पर जैसे ये एक टोपोलॉजी है अलग, ये एक अलग टोपोलॉजी है, और इन दोनों टोपोलॉजी का अगर जोड़ना होगा तो गेटवे की जरूरत पड़ती है। तो दो टोपोलॉजी नेटवर्क को जोड़ने के लिए गेटवे की जरूरत पड़ती है, आवश्यकता होती है। स्विच, स्विच क्या है? ये स्विच है।
It joins multiple computers together within one LAN. एक ही लान से बहुत सारे कंप्यूटर्स को ये जोड़ देता है, इसे स्विच कहते हैं। ऐसा ही एक ये भी था, ये हब। हब क्या करता है, बहुत सारे जो कंप्यूटरों को जोड़कर एक नेटवर्क बनाता है। और ये स्विच क्या करता है, सभी कंप्यूटरों को एक ही नेटवर्क से जोड़ता है। इसमें एक नेटवर्क एक ही होता है, उसमें नेटवर्क अलग अलग होता है, बस अंतर इतना है। Router, it takes incoming packets and analysis packets moving and converting the packets to another networks. ये राउटर होता है, ये पैकेट्स के फॉर्म में इसे तोड़ता है एनालॉग्स को और उसे अनदर नेटवर्क तक पहुंचाता है, दूसरे नेटवर्क तक। Bridge, it filters data traffic at network boundary. ये ब्रिज है, ये डाटा का फिल्टर करता है, एक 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 नेटवर्किंग सिस्टम से दूसरे नेटवर्क सिस्टम जाने पर डाटा का फिल्टर करता है। मॉडेम, मॉडेम को आप देखे होंगे, ये it converts digital signal to analog signal. ये डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल बदलता है और एनालॉग को पुनः डिजिटल में बदलता है, क्योंकि computer के लिए हर computer हर प्रकार के सिग्नल तो समझ ही नहीं पाता है, इसलिए उसके लिए ये काम करता है। क्योंकि जो जो सिग्नल हम समझते हैं वो computer नहीं समझता है, जो computer समझता है वैसे हम नहीं समझते हैं, तो हमारे लिए भी आसान करता है ये और computer के लिए भी। हमारे सिग्नल को computer के रूप में बदलता है, computer के हमारे रूप में, यानी कि डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में, एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल बदलने का कार्य करता है मॉडेम। सर्वर क्या करता है, it can be run on a dedicated computer, it is a one of the most powerful and typical computers. ये पावरफुल और computer होता है सर्वर। बहुत सारे कंप्यूटरों को ये कंट्रोल करने का कार्य करता है। एक बड़ा सा computer होता है सर्वर, जो मेन फ्रेम computer जब बताए थे तो वहाँ बताए थे सर्वर का क्या काम है, तो मेन फ्रेम computer की तरह होता है, मेन फ्रेम computer होता है। कंप्यूटर्स को, कंप्यूटर्स केवल डिजिटल सिग्नल को ही समझता है, एनालॉग को नहीं समझता है। और डिजिटल को हम नहीं समझते हैं, हम एनालॉग को समझते हैं, हम एनालॉग को समझते हैं, computer एनालॉग को नहीं समझता, डिजिटल को समझता है। इसीलिए मॉडेम की जरूरत पड़ती है कि डिजिटल से एनालॉग में, एनालॉग से डिजिटल में बदलता रहे। डिजिटल सिग्नल तरंगों के रूप में एक स्थान से दूसरे स्थान तक नहीं जा सकता है, जबकि एनालॉग सिग्नल तरंगों के रूप में एक स्थान से दूसरे स्थान तक जा सकता है। अभी हमने डिजिटल सिग्नल और एनालॉग सिग्नल दिखाया था। डिजिटल सिग्नल इस प्रकार से होता है और एनालॉग सिग्नल इस प्रकार से होता है। तो एनालॉग सिग्नल तरंगों के रूप में होता है, इसलिए एक स्थान से दूसरे स्थान पहुंच जाता है, जबकि डिजिटल सिग्नल नहीं पहुंच पाता है। इसीलिए मॉडेम की जरूरत पड़ती है डिजिटल से एनालॉग में, एनालॉग से डिजिटल में बदलने के लिए। मॉडेम का अर्थ होता है मॉड्यूलेशन एंड डीमॉड्यूलेशन, इसका फुल फॉर्म है। विश्व का पहला नेटवर्क अमेरिका ने उन्नीस सौ उनहत्तर में बनाया था, जिसका नाम था अर्पानेट। अर्पानेट उन्नीस सौ उनहत्तर में अमेरिका ने बनाया था और अर्पानेट का फुल फॉर्म है American research project agency for network.
Father of internet Vint Cerf, Vint Cerf को फादर ऑफ नेटवर्क कहा जाता है। इंटरनेट का फुल फॉर्म है international network. Internet is a network of networks that consist million of private and public networks of local global scope. TCP ICP protocol, इसे देखे होंगे कई बार। टीसीपी आईपी प्रोटोकॉल्स के तहत फाइल्स को पैकेट्स नामक फाइल सर्वर द्वारा भाग में तोड़ा जाता है। हमने बताया था ना पैकेट्स के रूप में, जैसे इस प्रकार से पैकेट्स के रूप में पीछे भी बता चुका हूं मैं। यहाँ वन होता है, यहाँ जीरो होता है, यहाँ वन होता है, यहाँ जीरो होता है, इस प्रकार से। तो टीसीपी आईपी क्या होता है, ये क्या करता है, फाइल को पैकेट्स के रूप में तोड़ता है ताकि एक स्थान से दूसरे स्थान भेजा जाए। तो टीसीपी का फुल फॉर्म होता है transmission convert control protocol, transmission control protocol. और आईपी का फुल फॉर्म होता है इंटरनेट प्रोटोकॉल। इंटरनेट कनेक्शन तीन प्रकार से कनेक्शन होता है, ये broadband internet connection, dial up connection और wireless internet connection. Broadband internet connection, dial up connection और वायरलेस कनेक्शन। ब्रॉडबैंड में आता है digital subscriber line DSL, cable modem, fibre optics इत्यादि ब्रॉडबैंड इंटरनेट कनेक्शन में आते हैं। डायल अप इंटरनेट में आता है, डायल अप इंटरनेट कनेक्शन में आता है dial up connecting is a modem method of connecting to the internet using existing telephone. अलग से एक बाहरी टेलीफोन के माध्यम से जोड़ देना, नेटवर्क इंटरनेट से के द्वारा जोड़ देना, वही डायल अप इंटरनेट कनेक्शन कहलाता है। वायरलेस इंटरनेट कनेक्शन, वायर की जरूरत नहीं पड़ती है, जैसे वाईफाई, वाईफाई मैक्स, ये वायरलेस इंटरनेट कनेक्शन के उदाहरण हैं। Internet protocols, transmission control protocol TCP, it ensures that message sent from sender to receiver are properly routed. It converts message into packets. Transmission protocol control TCP क्या करता है, मैसेज को पैकेट्स के रूप में तोड़ता है। अभी पीछे देखे थे, पैकेट के रूप में तोड़ता है। इंटरनेट प्रोटोकॉल आईपी क्या करता है, इट मेंशन द, जब ये पैकेट में तोड़ पे तोड़ता है तो उसके एड्रेस को packet with in multiple standards, उसके एड्रेस को मेंटेन करने का कार्य करता है IP. Each IP packets must contain source and destination address. Source और डेस्टिनेशन एड्रेस को तक ये पहुंचाता भी है। File transfer protocol FTP, it can transfer file between any computers that have an internet connection. For example FileZilla, ये फाइल ट्रांसफर नाम में ही फाइल ट्रांसफर, यानी कि फाइल ट्रांसफर का कार्य करेगा और नेटवर्क संबंधित है तो नेटवर्क के रहने पर फाइल ट्रांसफर काम करेगा, इसे एफटीसी बोलते हैं, एफटीपी।
Hypertext transfer protocol HTTP कई बार देखने को मिलता है। Hypertext transfer protocol HTTP it defines how message are formed and transmitted and what action should be taken by the web server in response to various command. क्योंकि बहुत सारे कमांड में एक मैसेज को किस प्रकार से फॉर्मेट किया जाएगा और किस प्रकार से ट्रांसमिट किया जाएगा उसको, इस ये कौन देखता है? एच टी टी पी, इसका कार्य है। Hypertext markup language H T M L, आपको सिर्फ ज़्यादा उस, उसकी फुल फॉर्म ही पूछी जाती है तो फुल फॉर्म पर ध्यान देंगे। It is used for designing the web, web का पेज या वेब डिजाइनिंग करने के लिए एच टी एम एल का प्रयोग किया जाता है। Telnet protocol, it is a program that run on the computer and connectors PC to a server on the network. ये नेटवर्क पर, किसी नेटवर्क पर, computer और इंटरनेट के किसी भी नेटवर्क पर प्रोग्राम्स को रन करने के लिए जरूरत पड़ती है इसकी टेलनेट प्रोटोकॉल की। User net protocol, it allows a group of internet users to exchange their views, ideas and information. सभी के अलग-अलग कंप्यूटर्स के जो ये टेलनेट प्रोग्राम करता है, यानी कि प्रोग्राम्स को रन करता है, उनको प्रोग्रामों को इंटरचेंज करने में यूजर नेट प्रोटोकॉल का प्रयोग होता है। Points to point program, triple P, triple P सबका फुल फॉर्म जरूर याद रखना है, फुल फॉर्म ही पूछा जाता है अधिकांश। It is a dial up accounts with put your computer directly on the internet. Wireless application protocols, WAP, it is a web browser which is commonly used in small mobile device as cell phones. Cell phone जैसे छोटे-छोटे कंप्यूटर्स में, मोबाइल्स में इत्यादि में, इत्यादि में एक ब्राउजर, वेब ब्राउजर के रूप में प्रयुक्त होता है ये WAP. Voice over internet protocol, it allows deliveries of voice communication over IP network. IP network पर वॉइस की डिलीवरी को ये प्रोटोकॉल करता है, क्योंकि इसके नाम में भी है voice over internet protocol. World wide web, W W W, एक नया फार्मा है ट्रिपल चार गो W, W W W W, जिसमें एक डब्ल्यू का तीन डब्ल्यू होता है। डब्ल्यू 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 मतलब वर्ल्ड वाइड वेब, और डब्ल्यू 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 का मतलब world wide wireless web. It is a way of exchanging information between computers on the net, internet. Internet पर विभिन्न प्रकार कंप्यूटरों के बीच एक्सचेंज का इंफॉर्मेशन का ये रास्ता एक है। Web page, it is a backbone of W W W, it created using H T M L. H T M L के माध्यम से ये एक पेज एक स्थान का निर्धारण करता है इंटरनेट पर। इन सब के बारे में पढ़ने के लिए बहुत ज़्यादा डिटेल्स में जाना पड़ेगा, तब समझ में आते हैं, इसलिए मैं जा नहीं रहा हूँ, सिर्फ आप इसका फुल फॉर्म आपको याद करना, एक एक लाइन में मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ।
वेबसाइट क्या है? It is a group of web pages. बहुत सारे वेब पेजेस होते हैं, उनका ग्रुप होता है website. It follows at the same themes and are connected together with hyperlinks. और सभी वेब पेज एक दूसरे के साथ हाइपरलिंक से कनेक्टेड होते हैं, एक वेबसाइट से कनेक्टेड होते हैं सभी पेज। वेब ब्राउजर, जहां पर वेब को ब्राउज किया जाता है वेब ब्राउजर कहलाता है। जैसे Internet Explorer, Firefox, Safari, Google Chrome, Opera, Netscape, ये सब आपको पता होगा। Web address and URL, it identifies the location of a specific web web on the internet. Internet पर किसी वेब को एड्रेस करने के लिए, किसी वेब का अंक की पहचान करने के लिए वेब एड्रेस का उपयोग किया जाता है। यूआरएल का मतलब यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, जैसे H T T P W W W dot सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम इस प्रकार से है। तो ये क्या है? ये एक वेब एड्रेस है, उसका एड्रेस है कि वो कहाँ जाकर खुलेगा। Domain name, it is a way to identify and locate computers connected to the internet. ये इंटरनेट से कनेक्शन को आइडेंटिफाई करता है, जैसे dot com, dot info, dot G O V, dot in, इस प्रकार का। Blogs, it is a website और web pages that provides the equipment data on specific topic. किसी भी टॉपिक पर डाटा प्रोवाइड करना ब्लॉग कहलाता है। आजकल बहुत सारे ब्लॉग के चैनल होते हैं, देखे होंगे आप, किसी भी सब्जेक्ट पर डाटा प्रोवाइड करते हैं, सूचनाएं देते हैं। Information of some domain names, जैसे डॉट कॉम लगा है तो कमर्शियल होगा, डॉट इन्फो लगा है तो इंफॉर्मेटिक ऑर्गेनाइजेशन होगा, डॉट जी ओ वी मतलब गवर्नमेंट, डॉट ई डी यू मतलब एजुकेशन, डॉट एम आई एल मतलब मिलिट्री, डॉट नेट मतलब network resources, dot O R G मतलब ऑर्गेनाइजेशन या नॉन प्रॉफिट वाला, डॉट इन इंडिया के लिए, डॉट ए यू ऑस्ट्रेलिया के लिए, डॉट एफ आर फ्रांस के लिए, डॉट एन जेड न्यूजीलैंड के लिए, डॉट यू के यूनाइटेड किंगडम के लिए इसका प्रयोग होता है। तो अगर किसी देश के लिए है तो दो अक्षरों में आता है, जैसे dot in, dot A U, dot F R, dot N Z इस प्रकार से। और किसी संस्था के लिए तीन तीन अक्षरों में आता है, जैसे dot M I L, dot E D U, dot com इस प्रकार से। Some most popular search engine जैसे Google, AltaVista, Yahoo, Hotbot, Lycos, Excite, web crawler, ये सब सर्च इंजन है। यहाँ से कुछ भी सर्च कर सकते हैं और सबसे महत्वपूर्ण सर्च इंजन गूगल ही होता है। Make my trip dot com, इसमें ये मेक माई ट्रिप, जैसे मान लीजिए कि एक वेबसाइट है make my trip dot com, तो ये मेक माई ट्रिप जो है ये यूजर नेम कहलाता है, नेम कहलाता है, और डॉट कॉम एक्सटेंशन कहलाता है। डॉट कॉम एक्सटेंशन का मतलब अभी भी देखें, डॉट कॉम का मतलब कमर्शियल, और ये दोनों मिलकर डोमेन नेम कहलाएंगे।
विश्व की प्रथम ईमेल सर्विस साबिर भाटिया ने इंडिया के थे, के द्वारा भेज, भेजी गई थी ईमेल सर्विस। ईएमआई का मतलब होता है जो मोबाइल में ईएमआई होता है, ईएमआई का मतलब होता है इंटरनेशनल मोबाइल इक्विपमेंट आइडेंटिफिकेशन। आप मोबाइल में star hash zero six hash dial करेंगे, आपका ईएमआई जो कुछ भी होगा वो खोल कर दे देगा कि आपका ये मोबाइल का ईएमआई क्या है। साइबर सिक्योरिटी, नेक्स्ट है cyber security. Cyber security, components of cyber security. Confidentiality, it ensures that data is not accessed by any authorized person. ये इंश्योर करता है, कॉन्फिडेंटली इंश्योर करता है कि डाटा किसी अदर पर्सन के, किसी अदर व्यक्ति के द्वारा न यूज होता हो। Integrity, it ensures that information is not altered by any unauthorized person in such a way that it is not detectable by authorized users. Integrity यही इसका भी काम है कि कोई भी डाटा हो अनऑथराइज्ड पर्सन के द्वारा जो उसका नहीं है उसके द्वारा यूज ना किया जाए। Authentication, it ensures that users are the person claim to be. Non repudiation, availability, privacy और क्रिप्टोग्राफी, ये सब आपको पता होगा। नॉन रिपुटेशन, अवेलेबिलिटी, अवेलेबिलिटी से पहुँच, प्राइवेसी, प्राइवेसी बनाने के लिए, और क्रिप्टो करेंसी यानी कि it is the science of writing information in hidden और सीक्रेट फॉर्म्स। ऐसे फॉर्म में लिख देना। क्रिप्टोग्राफी, क्रिप्टोग्राफी ये है कि ऐसे फॉर्म में लिख देना जैसे ये, ये क्या लिखे मुझे पता है क्या लिखे और आपको नहीं पता क्या लिखे हैं। जैसे ये क्या लिखे हैं, ऐसा लिखे हैं, ऐसा करता है कि ये अपने रूप में लिखे हैं, इसे मैं ही पढ़ पाऊंगा जो लिखा हूँ, या जो जानता है वो पढ़ेगा। इसे, इसी को एक क्रिप्टोग्राफी कहा जाता है। ये गलत लिखा है, प्राफी लिखा है, क्रिप्टोग्राफी है, तो इसी को ही क्रिप्टोग्राफी कहा जाता है। अब प्राइवेसी का मतलब समझते हैं, अवेलेबिलिटी का मतलब भी समझते हैं। Source of cyber attack, cyber attack के सोर्स क्या है, कहाँ कहाँ सोर्स है। जैसे डाउनलोडेबल प्रोग्राम्स में कोई प्रोग्राम आप डाउनलोड कर रहे हैं, वहीं पे कोई साइबर अटैक हो सकता है। क्रैक्ड सॉफ्टवेयर में आपको कोई क्रैक्ड सॉफ्टवेयर मिला, वहाँ से हो सकता है। आप उसको इंस्टॉल किए क्रैक सॉफ्टवेयर को, आपका पूरा सिस्टम उसके पास चला गया, इन्फॉर्मेशन उसके पास चली गई। ईमेल अटैचमेंट के द्वारा कोई ईमेल आपको आया अननोन नंबर से, उसमें कोई अटैचमेंट लगा लिखा है, अटैचमेंट लगा है, उसको आपने डाउनलोड करा और डाउनलोड करा तो आपके पास वायरस हो गया और सारा सो, सोर्स उसके पास चला गया। इंटरनेट, इंटरनेट के द्वारा प्रचार के माध्यम से भी आते हैं। बूस्टिंग, आपको लगेगा कि प्रचार है, उसको टच करेंगे वो वायरस होगा। बूटिंग फ्रॉम अननोन सीडी, किसी अन पहले अब सीडी की जरूरत उतना होती नहीं है, लेकिन अगर होती कभी कभी तो किसी अननोन सीडी से अथवा किसी अननोन यूएसबी से भी अगर आप अपने मोबाइल में डाटा ट्रांसफ़र करते हैं तो उसमें भी वायरस हो सकता है और वायरस के द्वारा साइबर अटैक हो सकता है।
मालवेयर क्या होता है? एक वायरस जैसा सॉफ्टवेयर होता है जो दुर्भावनापूर्ण सॉफ्टवेयर है। जैसे एक वायरस होता है वैसा ही मालवेयर होता है। वायरस का बड़ा भाई मालवेयर है, मालवेयर का बाद छोटा भाई वायरस है। It is an small software that can negatively affect the computers. एक छोटा सा सॉफ्टवेयर हो जो ऑटोमेटिक इंस्टॉल हो जाता है, computer में इंस्टॉल नहीं करना पड़ता है और computer को प्रभावित कर देता है निगेटिव रूप से। इसी को हम वायरस बोलते हैं। Types of virus: resident virus, boot sector virus, macros virus. Resident virus क्या होता है? It fixes the themselves into the system's memory and get activated whenever OS runs. ये सिस्टम की मेमोरी में जाकर स्टोर हो जाता है और जहां पर ओएस रन करता है वहीं पर जाकर अटैक करता है। जैसे फॉर एग्जांपल रैंडेक्स, मेवे, ये रेसिडेंट वायरस है। Boot sector virus, it affects the boot sector of hard disk. ये हार्ड डिस्क के बूट सेक्टर को ये प्रभावित करता है, अटैक करता है। जैसे बॉलीवुड बी, एन टी एक्स सी, ये सब इसके उदाहरण हैं। Macros virus, it affects the file that are created using certain applications programs which contain macros. किसी भी एप्लीकेशन प्रोग्राम से जाकर जिसके पास मैक्रोस हो उस पर जाकर ये अटैक कर देता है मैक्रोस वायरस। इसके जैसे D O C, dot Excel, dot P P T, इस प्रकार के फाइल में जाता है ये। फाइल सिस्टम वायरस या क्लस्टर वायरस या directory virus, it affects the directly of your computers by changing the path indicates the location. किसी भी लोकेशन के पाथ चेंज करते समय ये आपके फाइल के, आपके सिस्टम को नुकसान पहुंचाता है। जैसे dirty virus. Fat virus, it is use to store all the information about the location of file unusable space. किसी भी अनयूजेबल स्पेस पर फाइल को लोकेट करते समय ये वायरस अटैक करता है। फैट लिंक वायरस का एक उदाहरण है। Web scripting virus, many mainly website execute complex code in order to provide interesting content. These sites are something created with purpose, purposely affected codes. बहुत सारे वेबसाइट्स होते हैं जो इंटरेस्टिंग प्रकार के कंटेंट देते हैं, लेकिन वो वायरस से प्रभावित होता है। वो कंटेंट पहले से वायरस से प्रभावित करके रखते हैं, जैसे JS, Fortnite. Some other threats to computer security. Computer security में अदर थ्रेट्स क्या होता है? स्पूफिंग। स्पूफिंग क्या है? आईपी एड्रेस के माध्यम से किसी के computer में प्रवेश करना स्पूफिंग कहलाता है। आईपी एड्रेस के माध्यम से किसी computer में प्रवेश करना। हैकिंग क्या है?
किसी computer नेटवर्क को अपने नियंत्रण में कर लेना हैकिंग कहलाता है। फिशिंग, फिशिंग क्या है? हैकिंग और फिशिंग में थोड़ा सा अंतर है। हैकिंग क्या है? किसी computer नेटवर्क को अपने नियंत्रण में कर लेना सीधा सा हैकिंग है। और फिशिंग में क्या होता है? यह भरोसेमंद व्यक्ति के रूप में संवेदनशील तरीके से पासवर्ड, क्रेडिट कार्ड विवरण इत्यादि की जानकारी हासिल करता है। भरोसेमंद व्यक्ति की तरफ से वो बोलेगा कि हम बैंक के बैंक के मैनेजर हैं, आपके क्रेडिट की वैलिडिटी बढ़ाने वाली है, आपके क्रेडिट के ख़त्म होने वाली है, बढ़ाने के लिए आप हमें अपना कार्ड नंबर बताएं, सी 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 वी कोड बताएं इत्यादि। तो भरोसेमंद व्यक्ति बैंक, विशेष रूप से बैंक का व्यक्ति बताता है या कोई भी ऐसा व्यक्ति बता सकता है, आपका रिश्तेदार भी बता सकता है कि इसमें कौन सी। तो ये फिशिंग क्या है? विश्वसनीय आदमी बनकर लूटता है तो वो फिशिंग कहलाता है। स्पैम, फिशिंग क्या होता है? फिशिंग जब मछली फंसाते हैं तो मछली फंसाते हैं तो उसको चारा डालते हैं, और जब चारा खाने मछली आती है तो फंस जाती है, उसके बाद खींच लेते हैं। तो मछली आती है तो क्या करती है, वो सोचती है कि चारा है, यानी कि विश्वास करके आती है कि चारा है, उसके साथ विश्वासघात हो जाता है। उसी प्रकार से फिशिंग है। <clears throat> फिशिंग है यानी कि वो कोई भरोसेमंद व्यक्ति बनकर बोलता है कि हम बैंक के कर्मचारी हैं, बैंक के मैनेजर हैं या जो कुछ भी है, आप समझते हैं कि सच में बैंक के मैनेजर, उसको विवरण सब सारे बता देते हैं, वो आपको लूट लेता है। ईमेल के रूप में अनचाहे थोक संदेश भेजने के लिए मैसेजिंग सिस्टम का दुरुपयोग करना स्पैम कहलाता है। रूट किट क्या है? यह एक प्रकार का मालवेयर है जिसका पता लगाए बिना ही computer सिस्टम पर प्रशासनिक स्तर पर नियंत्रण पाने के लिए डिजाइन किया गया है, जिसे रूट वुट कहते हैं। Root kit. Solution to computer security threats, antivirus software, digital certificate, digital signature, firewall, password. Antivirus जैसे वायरस या मालवेयर इत्यादि को हटाने के लिए बहुत सारे एंटीवायरस सॉफ्टवेयर आते हैं। डिजिटल सर्टिफिकेट, इलेक्ट्रॉनिक लेन देन में पहचान साबित करने के लिए डिजिटल सर्टिफिकेट का उपयोग किया जाता है। <clears throat> कि अगर आप बता रहे हो अपने आप को बैंक का मैनेजर तो अपना आईडी कार्ड भेजो। देखें हम इस प्रकार से। डिजिटल सिग्नेचर किसी संदेशवाहक के प्रेषक या दस्तावेज के हस्ताक्षरकर्ता की पहचान करने के लिए, या जैसे कोई बैंक का मैनेजर बता रहा है कि हम बड़ बैंक ऑफ बड़ौदा के मैनेजर हैं, तो भेजो उसे साइन करके भेजो दोस्त, अभी साइन करके भेजो कि अगर बैंक ऑफ बड़ौदा के दोस्त मैनेजर हो तो साइन करके भेजो। उसने साइन करके भेजा, आपके पास साइन होगा उसका, आपके पासबुक पर होगा या कई जगह होगा, आप मिला मिलान कर लीजिए। फायरवॉल, नेटवर्क को सुरक्षित रखने में मदद के लिए। पासवर्ड, गुप्त कोड उपयोगकर्ता के प्रमाणीकरण के लिए। Terms related security, security related terms क्या है? ईव्सड्रॉपिंग, हमलावर संदेश सामग्री के लिए प्रसारण की निगरानी करता है ये। मस्क्यूरेडाइजिंग, संदेशवाहक हमलावर का अधिकृत उपयोगकर्ता से कुछ अनधिकृत विशेषाधिकार प्राप्त करता है। पैचेस, यह सॉफ्टवेयर का एक टुकड़ा है जिसे computer प्रोग्राम या इसके सहायक डेटा के साथ सम संस्थानों को ठीक करने हेतु डिजाइन किया जाता है।
लॉजिक बम, यह जानबूझकर computer की मेमोरी में डाला गया कोड है जो निर्दिष्ट शर्तों को पूरा होने पर दुर्भावनापूर्ण फंक्शन को बंद कर देता है, इसे लॉजिक बम कहते हैं। टाइम बम, यह सॉफ्टवेयर का एक टुकड़ा है जिसका उपयोग किसी विशेष समय में विस्फोट करने के लिए किया जाता है। टाइम यानी कि टाइम फिक्स कर दिया जाता है इसमें। प्राइवेसी प्रॉक्सी सर्वर, यह सच्चे नेटवर्क के पते को छुपाता है और नेटवर्क में प्रवेश कर छेड़ने को, छोड़ने को सभी संदेशों को रोकता है। ये नेटवर्क को प्रवेश के एड्रेस को छुपाकर सिक्योरिटी कायम करता है। फर्स्ट computer वायरस क्रीपर उन्नीस सौ इकहत्तर में बना था क्रीपर नामक वायरस, जो फर्स्ट computer वायरस था। First PC boost section virus brain उन्नीस सौ छियासी में। एंटीवायरस सॉफ्टवेयर अवास्ट के सेवन, ये सब एंटीवायरस है, एंटीवाइन लिखा है, antivirus, antivirus software Avast K seven, Trend Micro, M M F M C F, A V G, Kaspersky, Quick Heal या नॉर्टन, ये सब अलग अलग प्रकार के एंटीवायरस के उदाहरण हैं। वायरस को ख़त्म करने वाले सॉफ्टवेयर हैं जिन्हें एंटीवायरस बोलते हैं। कुछ शॉर्टकट कीज देखते हैं। शॉर्टकट कीज, शॉर्टकट कीज में जैसे कंट्रोल ए ऑल सेलेक्ट करने के लिए, कंट्रोल बी बोल्ड करने के लिए, बोल्ड मतलब गाढ़ा करने के लिए, कंट्रोल सी कॉपी करने के लिए, कंट्रोल ई सेंटर एलिगेशन के लिए, किस चीज़ को यहाँ से वहाँ तक है तो बीच में यानी कि लाइन के बीच में करने के लिए उसे सेंटर एलिगेशन बोलते हैं। Centre alligation control E. Control A find के बॉक्स खोलने के लिए, किसी चीज़ को सर्च करने के लिए, कंट्रोल जी गो टू कहीं जाने, कंट्रोल एच रिप्लेस के लिए, control J I italic font के लिए, control J justifies paragraph aligns के लिए, control shift J force justice के लिए, कंट्रोल के हाइपरलिंक के लिए, उसका हाइपरलिंक क्या है उसको जानने के लिए कंट्रोल की, कंट्रोल एल लेफ्ट एलिगेशन के लिए, कंट्रोल एल से स्क्रीन भी लॉक होता है, लॉक स्क्रीन भी काम करता है यहाँ, कंट्रोल आर राइट एलिगेशन के लिए, कंट्रोल पी से प्रिंट होता है, कंट्रोल शिफ्ट एफ बारह इससे भी प्रिंट होता है, control F two print preview के लिए, control alt I print preview के लिए, control O open, control F बारह open, control N new slide, control S save, control T heading identification, control U underlines, control V paste, shift insert page paste, control W close file.
कंट्रोल एक्स कट करने के लिए कट और पेस्ट करने वाला। कंट्रोल जेड अंडू करने के लिए कोई सी चीज़ को आप गलती से काट दिए और सोच रहे हैं कि नहीं कटना चाहिए था तो कंट्रोल जेड दबा सकते हैं। कंट्रोल वाई रीडू के लिए अंडू का उल्टा रीडू होता है। Control bracket increase font size by one point, लिख रहे हैं उसको बड़ा करना है तो कंट्रोल ब्रैकेट दबा सकते हैं। आगे वाला ब्रैकेट तो बड़ा होगा, पीछे वाला ब्रैकेट तो छोटा होता जाएगा उसी अनुसार एक एक पॉइंट करके। ई एस सी किसी चीज़, किसी कमांड को कैंसिल करने कमांड दे दिए हैं और सोचना है कि नहीं यार गलती दे दी, नहीं देना चाहिए था, तो ई एस सी दबा सकते हैं। ई एस सी एक की होती है। Shift arrow to select letters to letters, letter to letters का सेलेक्ट करने के लिए शिफ्ट दबाएंगे, उसके बाद एरो दबाएंगे। ये एरो ये जो होती है ना, ये एरो इस प्रकार से होती है, इन एरो को अल्ट शिफ्ट दोनों दबाकर तब एरो दबाएंगे तो वर्ड बाय वर्ड सेलेक्ट होता है, और बिना शिफ्ट दबाए सिर्फ शिफ्ट से करेंगे, बिना अल्ट दबाए तो केवल अक्षर सेलेक्ट होता है। कंट्रोल इक्वल टू दबाएंगे, अगर कंट्रोल के बाद इक्वल टू दबाएंगे तो सब स्क्रिप्ट लिखता है। सब स्क्रिप्ट मतलब जैसे एच टू ओ लिखना है तो टू नीचे लिखना पड़ेगा ना, तो इसे टू को सब स्क्रिप्ट बोलेंगे। कंट्रोल शिफ्ट प्लस दबाएंगे तो सुपर स्क्रिप्ट लिखेगा। सुपर स्क्रिप्ट का मतलब कि दस, जैसे दस के पावर टू लिखना है तो टू को ऊपर लिखना पड़ेगा, तो टू को सुपर स्क्रिप्ट बोलेंगे। Tab jump for jump the next box, अलग अलग बॉक्स है तो टैब का प्रयोग करके अलग अलग बॉक्स में जा सकते हैं। अगर रिवर्स जाना है तो शिफ्ट टैब दबाएंगे। Control arrow move to one to word to left right इत्यादि के लिए। Home move cursor to the beginning of line, home button दबाएंगे, अगर कर्सर यहाँ है तो लाइन के प्रारंभ में आ जाएगा। एंड बटन दबाएंगे, कर्सर बीच में है तो लाइन के अंत, लाइन के अंत में चला जाएगा। कंट्रोल होम दबाएंगे तो पूरे पेज के प्रारंभ में जाएगा। कंट्रोल एंड दबाएंगे तो पूरे पेज के अंत में जाएगा। बैक स्पेस दबाएंगे तो जहाँ ये, जैसे यहाँ पर ये कर्सर चल रहा है तो इसके आगे वाला बाएं वाला कटेगा। डिलीट बटन दबाएंगे तो इधर दाएं इस कर्सर के दाहिने वाला कटेगा। कंट्रोल बैक स्पेस दबाएंगे, कंट्रोल के साथ बैक स्पेस दबाएंगे तो एक अक्षर नहीं कटेगा, एक शब्द पूरा कटेगा। और कंट्रोल के साथ डिलीट दबाएंगे तो इधर से एक अक्षर नहीं, एक शब्द पूरा कटेगा। पेज अप पेज डाउन का मतलब पेज को डाउन और अप करने के लिए। Alt shift D insert correct current date डालने के लिए, करेंट डेट डालना चाहता है तो अल्ट शिफ्ट डी दबाएंगे तो डेट निकल कर आ जाएगा, किस फॉर्म में डालते हैं, डालना चाहते हैं इत्यादि। Alt shift T insert current time के लिए टी से टाइम, डी से डेट, अल्ट शिफ्ट के साथ। अब फंक्शन की होती है एफ वन हेल्प, हेल्प के लिए एफ वन, एक बोलता है ना कि एक बार हेल्प कर दो, तो एफ वन क्या होता है हेल्प के लिए। एफ टू रीनेम के लिए होता है।
रीनेम मतलब दोबारा नाम लिखना, दोबारा से दो आया तो एफ टू रीनेम के लिए होता है। एफ थ्री ब्राउजर्स या सर्च ऑप्शन के लिए, ब्राउजर्स के लिए सर्च ऑप्शन के लिए तो एफ थ्री आएगा। ब्राउजर्स में डब्लू आया, डब्लू थ्री जैसा है तो सर्च ऑप्शन यहाँ से सेलेक्ट होगा। अल्ट एफ फोर से, एफ फोर जो अल्ट के साथ काम करता है, अकेले नहीं काम करता है, तो अल्ट एफ फोर से क्लोज एक्टिवेट विंडो या शट डाउन रीस्टार्ट इत्यादि के लिए अल्ट एफ फोर का प्रयोग होता है। एफ फाइव रिफ्रेश करता है अथवा रीलोड करता है। F six take cursor in address bar, ऊपर वाला जो बार है जहाँ पर एड्रेस लिखा रहता है उसमें अगर कर्सर ले जाना है उसको संशोधित करने के लिए तो डायरेक्ट एफ सिक्स एफ सिक्स दबा दीजिए, चला जाएगा। एफ सेवन स्पेलिंग और ग्रामर चेकिंग के लिए होता है। कोई वर्ड लिखेंगे उसके बाद सेलेक्ट करके एफ सेवन दबाएंगे तो बता देगा इसमें क्या गलती है और क्या होना चाहिए। F eight start safe mode. F nine send and receive email in Outlook, Outlook में काम करता है। F ten highlights menu bars. Shift F ten है जो है open right click menu bar, shift के साथ एफ टेन दबाएंगे तो राइट क्लिक मेनू बार आ जाएगा, जिसमें बहुत सारे ऑप्शन खुल कर निकलेंगे। एफ ग्यारह open a close full screen, full screen करना है एफ ग्यारह दबा देंगे फुल स्क्रीन हो जाएगा, फिर एफ ग्यारह दबा देंगे फुल स्क्रीन हट जाएगा। एफ बारह सेव एज काम करता है, कंट्रोल एस से सेव होता है और एफ बारह सेव एज होता है। सेव का मतलब होता है जिस फॉर्म में आपने उसे सेव कर दिया है पहले से उसी फॉर्म में वो सेव हो जाएगा। और सेव एज का मतलब कि वो फॉर्म अलग अलग है, किस एज किस फॉर्म में आप सेव करना चाहते हैं, pdf में या टीएक्सटी में या पीपीटीएक्स में या किस में करना चाहते हैं। Web browser shortcut, control N new browser Windows के लिए, control shift N new browsers in incognito mode के लिए, control T new tab, control shift T reopen the last tab you closed. आपने किसी टैब को बंद कर दिया और चाहते हैं यार यार बंद नहीं करना चाहिए था, तो कंट्रोल शिफ्ट के साथ टी दबा दीजिए, आ जाएगा पुनः। Control tab to jump right side tab, control shift tab to jump left side tab, control page up to join left side, control page down to jump right side tab, control D bookmark के लिए, कंट्रोल एच history के लिए, कंट्रोल जे डाउनलोड्स के लिए, control nine switch to the last tab के लिए। लास्ट टैब के जाने के लिए कई टैब खुले हैं, एक यहाँ एक यहाँ एक यहाँ, तो लास्ट वाले पर जाने के लिए कंट्रोल नाइन दबाएंगे और फर्स्ट वाले के लिए जब पर जाने के लिए sorry to set the page to default zoom के लिए कंट्रोल जेड दबाएंगे। बहुत सारा आपने जूम कर दिया है, या तो धीरे धीरे उसे अनजूम करें यानी कि जूम आउट करें, या तो जीरो दबा दें, कंट्रोल जीरो अपने आप पर डिफॉल्ट पर आ जाएगा। एफ फाइव रिलोड के लिए, ई एस सी स्टॉप लोडिंग के लिए, alt D to zoom the address bar के लिए और control L to zoom the address bar के लिए अथवा control M स्क्रीन लॉक के लिए भी यूज होता है, ब्राउजर से बाहर और ब्राउजर के अंदर इसके लिए होता है। अब कुछ विंडोज शॉर्टकट कीज देखते हैं। विंडोज ई एक्सप्लोरर फाइल, यानी कि दिस पीसी जो खुलता है, एक्सप्लोरर फाइल खुलता है इसके लिए। विंडोज डी दबाएंगे तो डेस्कटॉप गोइंग, यानी कि डेस्कटॉप पर आ जाएंगे। विंडोज वी दबाएंगे तो क्लिपबोर्ड ओपन खुलेगा, यानी कि कोई भी कॉपी खोलते हैं तो कॉपी करते हैं तो वो कहाँ जाके कॉपी रहता है, क्लिपबोर्ड में कॉपी रहता है, तो वो पूरा खुल जाएगा क्या क्या आपने कब कॉपी किया है। <clears throat> कंट्रोल एल लॉक स्क्रीन के लिए, विंडोज एल लॉक स्क्रीन के लिए, विंडोज डॉट इमोजी के लिए, Windows arrow multi apps in one screen के लिए, एक ही स्क्रीन पर कई एप्लीकेशन खोलने के लिए विंडोज एरो का प्रयोग कर सकते हैं। वो दिखाएगा किसको खोलना किसको नहीं, उस जिस पर इंटर करेंगे वो खुल जाएगा। Windows tab create new desktop के लिए विंडोज टैब का प्रयोग करते हैं। Control window F four close desktop के लिए, डेस्कटॉप कई कई डेस्कटॉप खोल लिए हैं उसको बंद करने के लिए। Control Windows arrow jump to other desktop के लिए। Windows one two three, Windows one दबाएं, विंडोज टू दबाएं, विंडोज थ्री दबाएं तो यहाँ नीचे जो डेस्क जो नीचे बार में जो जितने नंबर पर एप्लीकेशन आप रखे होंगे वो खुल जाएगा। अल्ट टैब में स्विच विंडोज के लिए, control alt delete close the hanged window, Windows कोई हंग हैंग कर गई तो उसको डिलीट करने के लिए कंट्रोल अल्ट डिलीट दबाते हैं। विंडोज प्लस मैग्नीफाई ओपन के लिए यानी कि जूम के लिए, विंडोज माइनस मैग्नीफाई क्लोज यानी कि जूम आउट के लिए, कंट्रोल एन नोटिफिकेशन के लिए, control T text bar left में, control B text bar right में, यानी कि टेक्स्ट बार नीचे होता है अगर दाहिने में बी से, बाएं में टी से। कंट्रोल क्यू क्विक स्क्रीन के लिए यानी कि छोड़ दें स्क्रीन यानी कि डेस्कटॉप पर चला जाए सीधा। Windows X menu management option open हो जाएगा इससे। विंडोज ए वाईफाई ब्लूटूथ इत्यादि के लिए, Windows R run for, Windows K cast screening यानी कि मिररिंग के लिए अपना स्क्रीन किसी को देना है। विंडोज पी प्रोजेक्ट स्क्रीन के लिए, विंडोज डब्ल्यू विजगेट और विंडो आई सेटिंग के लिए। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पांच पैकेज हैं माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के, एम एस ऑफिस के। ms word है, एम एस एक्सेल है, एम एस पावर पॉइंट है, एम एस एक्सेस है और एम एस आउटलुक है। M S Word word processing software होता है, M S Excel tabular data informatics software होता है, M S power point presentation software होता है, M S Excel database management software D B M S होता है और M S Outlook email client होता है। इसके बारे में हम लोग इस इस वीडियो में नहीं देखेंगे। इसके बारे इसके लिए इन पांचों के लिए माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस नाम से एक अलग वीडियो आएगी computer की। तो अभी के लिए इतना ही। अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।